One dimensional quantum-mechanical oscillator कैसा होता है, इसकी एनर्जीज क्या होती है और ये कैसे अलग होता है एक Classical Oscillator से। नमस्ते, मेरा नाम Mandeep Dalal है और इस लेक्चर में हम इन्हीं प्रश्नों के उत्तर खोजने की कोशिश करेंगे। तो भाई अब हम क्या पढ़ते हैं, आज हमने क्या पढ़ना है, Simple Harmonic Oscillator। ठीक है, तो भाई इस लेक्चर को हमने टोटल पाँच सेक्शंस में डिवाइड किया है। पहला क्या होएगा आपका, derivation and solution of Schrodinger wave equation for a linear harmonic oscillator. सबसे पहले आपने भाई जो Simple Harmonic Oscillator होता है, Linear Harmonic Oscillator, उसके लिए आपने श्रोडिंजर इक्वेशन सेटअप करनी है और उसको सॉल्व करना है। ओके, बताओ भाई। सेकंड फिर आपका, आपका बताओ क्या रहेगा, comparison of Classical and quantum-mechanical oscillator. Third part क्या रहेगा आपका, Energy Level Diagram for harmonic oscillator. समझ गए बात। चौथा क्या होगा आपका बताओ भाई, Viral Theorem for Simple Harmonic Oscillator. और पांचवा क्या होगा आपका बताओ भाई, One-Dimensional Harmonic Oscillator and Uncertainty Principle. Okay, तो भाई सबसे पहले हम पढ़ते हैं derivation and solution of Schrodinger wave equation for Simple Harmonic Oscillator. ठीक है, तो भाई एक बात और, अब पहले मैं आपको ना जो इसका जो पूरा प्रोसेस होएगा आपको दोबारा से भाई एक बार वो रिकॉल कराता हूँ। हमने आज हमने किसकी प्रॉपर्टी स्टडी करनी है, Simple Harmonic Oscillator की। ओके, और इसके लिए आप ये बताएँ भाई मुझे आप कि आपने वही रूल आपने लगाने जो आपने कहाँ लगाए थे। आप बताओ Classical सिस्टम्स की प्रॉपर्टीज कैसे निकलती हैं, फॉर्मूलों से। Classical सिस्टम्स की प्रॉपर्टीज कैसे निकलती हैं भाई, फॉर्मूलों से। अगर आपने निकालने हैं मोमेंटम तो क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। आपने निकालनी है काइनेटिक एनर्जी, क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। आपने निकालना है क्या बोलते हैं भाई, rotational energy, half I omega square. Simple फॉर्मूले होते हैं ना। क्वांटम वर्ल्ड में मैंने आपको बताया था भाई फॉर्मूले नहीं होते क्वांटम वर्ल्ड में, फॉर्मूले काम के नहीं होते, फॉर्मूले काम नहीं करते। क्वांटम वर्ल्ड में हर प्रॉपर्टी किससे आती है, ऑपरेटर से। क्वांटम वर्ल्ड में हर प्रॉपर्टी क्या होता है, एक ऑपरेटर। लेकिन ऑपरेटर अपने आप में किसी काम के नहीं होते, ऑपरेटर को ऑपरेट करना पड़ता है किसके ऊपर, क्वांटम सिस्टम की स्टेट को बताने वाले मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के ऊपर, इजंट it. और एक्सप्रेशन हमको मालूम नहीं, तो कौन सा ऑपरेटर है जो सिंबल पे लग जाता है, कौन सा, हैमिल्टोनियन। तो क्वांटम वर्ल्ड में काम कैसे होता है कि पहले हम क्या मान लेते हैं कि भाई क्वांटम सिस्टम की जो स्टेट होती है बहुत सारी, मान लिया उनको दिखाने वाला वो फंक्शन क्या है, साई।
भाई क्वांटम सिस्टम में मैंने आपको बताया था कि जो क्वांटम सिस्टम होता है उसकी जो स्टेट्स होती हैं उनको मैथमेटिकली दिखाया जा सकता है। उन मैथमेटिकल डिस्क्रिप्शंस को हम क्या बोलते हैं? वेव फंक्शंस। क्या बोलते हैं? Wave functions. उस वेव फंक्शन के ऊपर क्या लगता है कोई ऑपरेटर, तब क्या मिलती है हमको? उस उस, वो ऑपरेटर जिस प्रॉपर्टी का है उस प्रॉपर्टी की वैल्यू। तो हमने भाई वही रूट यहाँ पर फॉलो करना है। हम क्या मानेंगे? बोलो भाई, आज आपके सामने प्रॉब्लम क्या है, आपने क्या सॉल्व करना है? आपने किसकी प्रॉपर्टी निकालनी है? Simple harmonic oscillator, quantum mechanical oscillator, जैसे कि डायटोमिक मॉलिक्यूल होता है। क्या क्या डायटोमिक मॉलिक्यूल ऑसिलेट नहीं करता क्या? तो डायटोमिक मॉलिक्यूल क्या एक Simple Harmonic Oscillator है? अच्छा, ऑसिलेटर क्या होता है? अरे भाई जब इसमें कंप्रेशन और क्या हो, एक्सपेंशन, और एन हार्मोनिक कौन सा होता है? जब एक्सपेंशन ज्यादा हो, कंप्रेशन क्या हो, कम, तो एन हार्मोनिक। और अगर एक्सपेंशन कंप्रेशन क्या बराबर है, उसे हम क्या बोलते हैं? हार्मोनिक ऑसिलेशन, इजंट it? तो Simple Harmonic Oscillator का क्वांटम मैकेनिकल एग्जांपल कौन होगा बताओ? डायटोमिक मॉलिक्यूल होएगा ना भाई। अगर उसको मान लें कि भाई वो सिंपल हार्मोनिक वे में क्या करता है, ऑसिलेट करता है, तो आपने उसकी प्रॉपर्टी निकालनी है, तो आप क्या बोलोगे? तो आपने भैया आज एक डायटोमिक मॉलिक्यूल की फिजिकल प्रॉपर्टीज निकालनी है, तो क्या करोगे आप? आप क्या बोलोगे कि डायटोमिक मॉलिक्यूल की ऑसिलेट करने के तरीकों को बताने वाला मेरे पास क्या आ जाए पहले, अगर मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, उस पर मैं क्या लगा दूंगा? अलग अलग ऑपरेटर्स, मेरे पास क्या जाएंगे उनकी वैल्यूज। लेकिन मुझे वो एक्सप्रेशन नहीं पता ना, मुझे डायटोमिक मॉलिक्यूल के ऑसिलेट करने के तरीकों को बताने वाला एक्सप्रेशन नहीं पता ना। मान तो सकते हो, जैसे माना राम क्या you x, last में राम क्या यू निकल आती है, तो सिंपली पहले क्या मान लो कि डायटोमिक मॉलिक्यूल जो कि एक Simple Harmonic Oscillator की तरह हम उसको कंसीडर कर रहे हैं, एक डायटोमिक मॉलिक्यूल या एक Quantum-Mechanical Oscillator जैसे भी ऑसिलेट करता है हमको नहीं मालूम, लेकिन पहला पोस्टुलेट क्या बोलता है, वो जैसे भी ऑसिलेट करता है हमको नहीं मालूम, लेकिन उसके ऑसिलेट करने के तरीकों को कोई ना कोई मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जरूर बताएगा, वो एक्सप्रेशन भी हमको नहीं मालूम, लेकिन मान लिया वो एक्सप्रेशन क्या है, साई। डायटोमिक मॉलिक्यूल जैसे भी ऑसिलेट करता है, Quantum-Mechanical Oscillator जैसे भी ऑसिलेट करता है हमको नहीं मालूम, लेकिन उसके ऑसिलेट करने के तरीकों को कोई ना कोई मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जरूर बताएगा, वो एक्सप्रेशन भी मुझे नहीं मालूम, लेकिन मान लिया एक्सप्रेशन क्या है, साई। अब साई पे हम क्या लगा देंगे, हैमिल्टोनियन, क्योंकि हैमिल्टोनियन साई पे लग जाएगा, तो क्या बनेगी, H psi is equal to E psi, isn't it. और जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, एनर्जी भी आएगी और साथ में क्या आएगा? वेव फंक्शन का पूरा एक्सप्रेशन। और एक बार आपको वेव फंक्शन का एक्सप्रेशन मिल गया, उसके ऊपर आप दूसरे ऑपरेटर लगा लगा के, क्योंकि सिर्फ आपको पता है हैमिल्टोनियन को ही ये सिंबल से काम चलता है सिर्फ, बाकी सभी को क्या चाहिए? साई का पूरा एक्सप्रेशन। तो भाई वही आपने पोस्टुलेट्स ऑफ Quantum-Mechanics आपने यहाँ पर इस्तेमाल करने हैं। आप क्या बोलोगे कि क्वांटम ऑसिलेटर जैसे भी ऑसिलेट करता है, मुझे नहीं, आज मुझे प्रॉपर्टीज निकालनी है क्वांटम ऑसिलेटर की, तो मुझे क्या मालूम होना चाहिए? क्वांटम ऑसिलेटर की स्टेट्स को बताने वाला मैथमेटिकल एक्सप्रेशन मुझे नहीं मालूम ना, मान लो। तो Quantum-Mechanical Oscillator या डायटोमिक मॉलिक्यूल जैसे भी ऑसिलेट करता मुझे नहीं मालूम, लेकिन वो उसके ऑसिलेट करने के तरीकों को कोई ना कोई मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जरूर बताएगा। वो एक्सप्रेशन भी मुझे नहीं मालूम, लेकिन मान लिया वो एक्सप्रेशन क्या है, साई। अब मैं साई पे क्या लगाऊंगा? हैमिल्टोनियन। इसको मैं सॉल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आएगी? वेव फंक्शन भी और एनर्जी भी। Energy as it is use कर लेंगे, और जो वेव फंक्शन आएगा, जो वेव फंक्शन का एक्सप्रेशन आएगा, उसके ऊपर पोजीशन का ऑपरेटर लगाया, पोजीशन आ गई, मोमेंटम का ऑपरेटर लगाया, मोमेंटम आ गया, काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर लगाया, काइनेटिक एनर्जी आ गई। सेम तो तरीका भाई, तो सॉल्व करो इसको भाई। तो बताओ क्या हो गया? तो H psi is equal to E psi. क्या आपको ई पता अभी? नहीं। क्या आपको साई पता है? साई मान रखा है, और आने वाली एनर्जी क्या मान रखी है? अरे भाई क्वांटम ऑसिलेटर की स्टेट्स को बताना फंक्शन तो मैंने क्या मान रखा है? साई। और एनर्जी क्या मान रखी है आने वाली जो आएगी? ई। मुझे ना ई पता ना मुझे साई पता, लेकिन क्या मुझे एच पता है? क्या, क्या मुझे एच पता है हैमिल्टोनियन? भाई पहले आप ये बताएं यहां पर हैमिल्टोनियन कौन सा पुट होएगा, वन डायमेंशनल, टू डायमेंशनल कि थ्री डायमेंशनल? Three dimensional. अब बेटा ये बताओ इसमें कितनी चीज वेरी करती है। मान लिया हमारे पास एक ऑसिलेटर है, एक स्प्रिंग है, उसमें दो वेट है, उसको मैं कंप्रेस करता हूं, एक्सपेंड करता हूं, कंप्रेस करता हूं, एक्सपेंड करता हूं, तो क्या इसके अंदर सिर्फ बॉन्ड लेंथ चेंज नहीं हो रही क्या? सिर्फ एक पैरामीटर बदलता है, डिस्प्लेसमेंट, कौन सा? एक्स के अलोंग। तो जब एक ही पैरामीटर बदल रहा है तो आपको यहां पर क्या चाहिएगा भाई? क्या One-Dimensional Harmonic Oscillator ही आपको चाहिएगा भाई, sorry one dimensional Hamiltonian. Put करो इसकी वैल्यू, बताओ क्या जाएगा मेरे पास, बोलो भाई हम क्या रखेंगे? Minus h square by eight pi square m, curly square by curly x square. अरे भाई अरे, और प्लस में क्या हो गया? We, isn't it? और इनटू क्या आ गया? साई इज इक्वल टू क्या आ गया? ई साई। पुट कर दिया आपने ये।
मैंने यहाँ पर क्या यूज किया है, वन डायमेंशनल हैमिल्टोनियन। अब इसको आप रीअरेंज कर सकते हो ना, अरे भाई इस साई को दोनों से मल्टीप्लाई कर लो, ई साई को इस साइड ले आओ और फिर किससे मल्टीप्लाई कर दो, eight pi square m by h square से मल्टीप्लाई कर दो इसको, तो ये क्या बन जाएगी हमारी टिपिकल Schrodinger Wave Equation. बताओ क्या होती है वो हमारी, curly square psi by curly x square plus eight pi square m by h square और E minus V into psi is equal to zero. क्या आपके पास, क्या आपने भाई श्रोडिंजर इक्वेशन सेटअप कर ली क्या? अभी सेटअप हुई नहीं पूरी तरह से, क्योंकि आपको क्या नहीं पता पोटेंशियल एनर्जी, अभी तक आपको क्या नहीं मालूम भाई। पहले तो आपने श्रोडिंजर इक्वेशन सेटअप करनी पड़ेगी ना भाई, किसके लिए, Simple Harmonic Oscillator के लिए। फिर क्या करना उसको सॉल्व करना है, तो पहले इसको सेटअप करो। आपको भाई पार्शियली सेटअप होगी, आपने मान लिया कि Harmonic Oscillator जैसे भी ऑसिलेट करता है मुझे नहीं पता, लेकिन उसके ऑसिलेट करने के तरीकों को कोई ना कोई एक्सप्रेशन बताएगा, वो भी मुझे नहीं पता, लेकिन मान लिया एक्सप्रेशन क्या है, साई। साई पे क्या लगाया, Hamiltonian, H psi E psi, Hamiltonian put कर दिया, रीअरेंज किया, क्या बन गई Schrodinger Wave Equation. इस इक्वेशन में क्या चीज अननोन है बताओ, पोटेंशियल एनर्जी। तो आपको आप, आपने यहाँ पर क्या पुट करनी पड़ेगी, किसी Harmonic Oscillator की पोटेंशियल एनर्जी आपने पुट करनी पड़ेगी ना, तो Harmonic Oscillator की पोटेंशियल एनर्जी आप निकालो। और जरूरी नहीं कि आपने भाई क्वांटम ऑसिलेटर की, आप किसी भी ऑसिलेटर की क्या निकाल दो यहाँ पर, Classical Oscillator की आप यहाँ पर क्या पुट कर दो। देखो श्रोडिंजर इक्वेशन यही तो काम करती है, नहीं बात आपको पहले पड़ी। तो आप किसी ऑसिलेटर की पोटेंशियल एनर्जी निकालो, कैसे निकलती है बताओ भाई। तो किसी ऑसिलेटर की पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए आप बताओ क्या करो भाई, बताओ, किसी ऑसिलेटर की पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए पहले आप कोई ऑसिलेटर मानो भाई, क्योंकि अभी तक पूरी तरह सेटअप हुई नहीं है, यहाँ पर वी क्या है अभी तक अननोन, तो अपने यहाँ पर we put करना पड़ेगा। तो आप कोई ऑसिलेटर मानो पहले, तो मैंने मान लिया भाई कि ये ऑसिलेटर मान लिया, अरे बोलो भाई, और ये मैंने क्या मान ली इसकी आर क्या है इसकी लेंथ, और आर ई का मतलब क्या है इक्विलिब्रियम लेंथ। अरे भाई आर ई का मतलब क्या है इसकी, जो नॉर्मल इसकी लेंथ है ना स्प्रिंग की, इस स्प्रिंग के जो नॉर्मल लेंथ है मैं क्या बोल रहा हूं, आर इक्विलिब्रियम। ओके ठीक है। अब, अब एक काम करो आप, अब आप इसे कंप्रेस करो या एक्सपेंड करो, आप क्या करो उसको भाई, कंप्रेस या एक्सपेंड। तो ये अभी इसके अंदर क्या नहीं है ऑसिलेशन, क्योंकि हमने यहाँ पर पुट क्या करनी है, श्रोडिंजर इक्वेशन सेटअप करने के लिए आपने यहाँ पर भाई पोटेंशियल एनर्जी पुट करनी पड़ेगी। तो पहले आप इस आपने एक ऑसिलेटर मान तो लिया, अब उसके अंदर आप थोड़ी ऑसिलेशन क्रिएट करो ताकि भाई हम फिर क्या ढूंढ सकें इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी। और फिर वो कहां पुट कर सकें? यहां पर हम भाई पोटेंशियल एनर्जी समझना चाहते हैं किसके लिए? ऑसिलेटर के लिए। ऑसिलेटर मान लिया, ठीक है, इसकी आर इक्विलिब्रियम, वेरी गुड। अब आप मुझे बताओ, अच्छा ये मैंने यहां से चिपका रखा इसको, अरे भाई यहां पर मैं इसको कहीं बांध दिया इसको, ठीक है ना बात, एक साइड से। अब अगर मैं इसको अपनी तरफ खींच लूं, अब ड्यूरिंग ऑसिलेशन या तो क्या हुआ है कंप्रेस, या क्या हुआ ये एक्सपेंड। मान लिया हमने इसको एक्सपेंड कर दिया, ठीक है, इसकी लेंथ टेन मान लो आप, क्या मान लो इसकी लेंथ भाई आप टेन, मैंने इसको खींच के बारह कर दिया, तो दो क्या है इसके अंदर डिस्प्लेसमेंट, दो क्या इसके अंदर भाई, इसकी जो लेंथ है वो दस से क्या हो जाएगी बारह हो गई ना भाई। मैंने इसको खींच के, हमने इसको भी खींच के ऐसे कर दिया, बात आपको पहले पड़ गई। अब बताओ इसकी लेंथ क्या होगी, इतनी तो क्या थी इसकी, ये तो क्या थी इसकी आर, और ये क्या है इसके अंदर एक्स, तो टोटल लेंथ क्या होगी आपके पास आर ई प्लस एक्स, यानी एक्स इसके अंदर क्या है डिस्प्लेसमेंट, एक्स इसके अंदर क्या है भाई डिस्प्लेसमेंट है। नहीं बात आपको पहले पड़ी, अरे बोलो भाई, ठीक है। तो आर ई प्लस, तो एक्स इसके अंदर क्या है डिस्प्लेसमेंट, तो जो डिस्प्लेसमेंट है this can be negative as well as positive. अगर आपने एक्सपेंड किया है ना तो डिस्प्लेसमेंट आप लियो पॉजिटिव, क्या लियो भाई, आपने कंप्रेस किया है यानी अगर दस से आठ हो जाए तो डिस्प्लेसमेंट क्या है माइनस टू, दस से बारह हो जाए तो डिस्प्लेसमेंट क्या है प्लस टू। ओके, तो अब, अब इसको समझने के दौरान आपको बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज के बारे में आपको मालूम पड़ेगा, ठीक है। तो आपने इसको खींच दिया ना भाई, आपने इसको दस से क्या बारह कर दिया, तो लेंथ क्या होगी आर ई प्लस एक्स। तो आप ये बताएं क्या इस स्प्रिंग को खींचने पर क्या इसके, तो हमने भी चेक करना है इसके अंदर कितनी एनर्जी है, आपको पता होगा ना, अरे भाई जो भाई हिंदी मीडियम से हैं उनको पता होगा स्थितिज ऊर्जा, अरे जो खिलौने में है ना, खिलौने में जो खिलौने में क्या होता है स्प्रिंग, अरे सिर्फ वो वाला स्प्रिंग नहीं, इस स्प्रिंग में भी क्या होती है पोटेंशियल एनर्जी, नहीं होती क्या? नहीं पता आपको बस बात का। अरे भाई क्या स्प्रिंग के अंदर एनर्जी नहीं होती क्या? जो खिलौने होते हैं उसमें चाबी भरते हो आप, तो स्प्रिंग के अंदर तो क्या होती है एनर्जी स्टोर होती है पोटेंशियल एनर्जी फॉर्म में, वो, वो वापस फिर किसमें कन्वर्ट होती है काइनेटिक एनर्जी के अंदर। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपने इसे खींच दिया तो मुझे चेक करना है क्या अब इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी आई कि नहीं आई, मुझे भाई यही तो चेक करना है, इजंट it. तो बताओ भाई खिलौने में जो पोटेंशियल एनर्जी आती है वो कब आती है?
चाबी घुमाने में जो आप वर्क करते हो वो वर्क ही क्या बन जाता है खिलौने की पोटेंशियल एनर्जी। भाई चाबी घुमाने में वर्क जो होता है वही तो उस खिलौने में जो स्प्रिंग है उसकी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट होता है। तो सिमिलरली अगर मुझे अभी तो इसके अंदर कोई एनर्जी है नहीं पोटेंशियल, इसे खींचने के बाद इसके अंदर क्या आएगी, पोटेंशियल एनर्जी आएगी ना। तो मुझे पता करना कि स्प्रिंग के अंदर अब कितनी पोटेंशियल एनर्जी, क्योंकि वो एनर्जी कहाँ पुट करनी है अच्छे, क्योंकि एक ऑसिलेटर है, इजंट it? नहीं बेटा आपको तो वो पोटेंशियल एनर्जी बताओ किसके बराबर होएगी, जितना इसको मैंने खींचने में वर्क किया है, जितना मैंने इसे खींच-, इसे, इसे खींचने में वर्क किया है वो वर्क ही क्या बन गया होगा इसकी। तो मुझे क्या, मुझे सिर्फ क्या पता करना है कि स्प्रिंग को यहां से यहां खींचने में मैंने कितना वर्क किया। अगर मैं वर्क निकाल लूंगा वो तो मेरे पास क्या आएगी, पोटेंशियल एनर्जी, और मैं कहां पुट कर सकता हूं, यहां पर, और भाई सॉल्यूशन स्टार्ट कर सकते हैं इजीली, इजंट इट? तो आपने वर्क निकालना है। अब बताओ वर्क क्या होता है, वर्क क्या होता है बताओ भाई। वर्क होता है force into, force into displacement, force into displacement. यहां पर हम लिखते हैं x, force into x, okay, ये होता है work, force into displacement, F x. क्या भाई, एफ एक्स से वर्क होता है। तो मैं तो आपको पहले, पहले हमको क्या पता होना चाहिए, फोर्स। पहले में क्या मालूम होना चाहिए भाई, फोर्स। अच्छा एक्स आपको पता है यहां पर, मैं आपको हो गए, मैं आप ये तो कह रहे हो कि आपने इस इक्वेशन में क्या पुट करनी है, किसी ऑसिलेटर की पोटेंशियल एनर्जी। तो मैंने एक ऑसिलेटर ले लिया, उसे खींच दिया, इसमें क्या आ गई, पोटेंशियल एनर्जी। मैं अब उस पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू पता करना चाह रहा हूं, तो मेरे दिमाग में आया कि जो मैंने वर्क किया खींचने में वही क्या है इसकी पोटेंशियल एनर्जी। तो इसके लिए चाहिए मुझे पोटेंशियल एनर्जी, और पोटेंशियल एनर्जी के लिए मुझे क्या चाहिए, वर्क डन। और वर्क डन के लिए, के लिए, के लिए मुझे क्या रिक्वायर्ड है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट मेरे पास ऑलरेडी है, है ना? अरे बोलो भाई, तो मुझे क्या चाहिए, फोर्स। तो फोर्स कौन सी होएगी, आप उस फोर्स के बारे में बात करो भाई, ठीक है। तो जब आप इस स्प्रिंग को खींचते हो तो उसके अंदर एक, एक फोर्स अपने आप जनरेट हो जाती है भाई, इजंट it? उसको हम बोलते हैं रिस्टोरिंग फोर्स। और उसकी डायरेक्शन हमेशा डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट होती है, इजंट it? कैसे आप ही बताओ, इसको खींचने पर भाई क्या जब आप स्प्रिंग को खींचते हो तो क्या स्प्रिंग आपको अपनी तरफ नहीं खींचता क्या? स्प्रिंग को आप एक काम करो, मान लीजिए यहाँ पर एक स्प्रिंग है, उसको हम पुश करूंगा ना तो वो ऊपर तरफ फोर्स लगाएगा। डिस्प्लेसमेंट कहाँ आया बताओ, डाउनवर्ड, तो फोर्स कहाँ लगती है? अपवर्ड। और तो जिम के अंदर भाई, अरे भाई वो ऐसे पता होगा ना, ठीक है, अरे भाई जिम के अंदर जो भाई, ठीक है, कई होते हैं जिम में जाने का मजा तभी है जब जिम के जाए जाए, है ना, पता ना, मतलब जिम में कैसे गए हो, जिमने के बाद जिम ना पता ना क्या होता है, अरे भंडारा में धर्म में जीवना। ओके तो बताओ भाई, तो, तो अगर मैं मान लिया भाई स्प्रिंग को मैं खींचता हूं तो इसके अंदर क्या जनरेट होता है? एक रिस्टोरिंग फोर्स। लेकिन वो कहाँ लगती है? डिस्प्लेसमेंट अब ऊपर लेके आओ, मान लिया एक, एक स्प्रिंग यहां पर है, ऊपर लेके आओ डिस्प्लेसमेंट, फोर्स कहाँ बनेगी? नीचे। स्प्रिंग को दबाओ, फोर्स कहाँ बनेगी? अपवर्ड। तो हमने एक बात देखी भाई कि जो फोर्स इसमें पैदा होती है, पहली बात तो वो उसकी डायरेक्शन क्या होती है, नहीं पहली बात तो वो फोर्स क्या होती है भाई, पहले तो आप चेक करो इस फोर्स का मैग्नीट्यूड कैसे बिहेव करता है, आपने यहां पर पुट करना है ना भाई आपने। तो पहले तो आप देखो भाई इसमें जो इसको इसीलिए इसको, इसको रिस्टोरिंग फोर्स क्यों बोलते हैं, स्प्रिंग में डिस्प्लेसमेंट इंड्यूस करने पर जो फोर्स जनरेट होती है उसको रिस्टोरिंग फोर्स ही क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो स्प्रिंग को वापस अपनी नॉर्मल शेप में लेके आना चाहती है, इसको क्या बोलते हैं? रिस्टोरिंग फोर्स। समझ गए बात? तो पहले बताओ इसका मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड कैसे बिहेव करेगा। अगर मैं स्प्रिंग को, अच्छा तो दो स्प्रिंग है, एक स्प्रिंग को मैंने कम खींचा है और एक को मैंने ज्यादा खींच दिया, तो अगर मैं स्प्रिंग को डबल खींचता हूं तो क्या भाई जो वापस जो खिंचाव है वो डबल नहीं हो जाता क्या? वो भी तो बढ़ता है, नहीं समझे बात? तो हमने, हमने देखा भाई अगर आप, अरे भाई जिम के अंदर भी अगर मान लिया हम कोई स्प्रिंग है उसको कम खींचते हैं ना तो हमारा एफर्ट भी कम लगता है, जो बैकवर्ड पुल है वो कम लगता है भाई, ज्यादा खींच लिया तो ज्यादा क्या लगता है backward pull, downward pull, isn't it? तो हमको पता है कि पहली बात तो रिस्टोरिंग फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होता है क्या, it is proportional to x, कि डिस्प्लेसमेंट के साथ क्या होता है, जितना ज्यादा डिस्प्लेसमेंट उतनी ज्यादा रिस्टोरिंग फोर्स, जितना कम डिस्प्लेसमेंट उतनी ही कम रिस्टोरिंग फोर्स, इजंट it? जितना ज्यादा डिस्प्लेसमेंट उतनी ज्यादा रिस्टोरिंग फोर्स, जितना कम डिस्प्लेसमेंट उतनी ही। अब हमको नहीं पता एक्स की पावर क्या है। अब अगर मान लिया एक स्प्रिंग में, एक स्प्रिंग को 10 से 12 कर रखा है, क्या भाई, अरे भाई अगर एक, एक स्प्रिंग को मैंने 10 से 12 कर रखा है तो उसमें उसमें भाई डिस्प्लेसमेंट कितना है, दो का भाई, उसको मैं दस से भाई चौदह कर दूं तो चार का हो गया, यानी डिस्प्लेसमेंट दो से क्या हो गया चार। बोलो भाई, तो अगर मान लिया दस से बारह करने पर जो फोर्स लगती है वो मान लिया क्या बताओ भाई, मान लिया वो फोर्स है पांच यूनिट, क्या है? अरे भाई दस से बारह करने पर जो फोर्स है वो कितनी है, पांच यूनिट। तो अब देखो आपने चेक करना पड़ेगा किसकी पावर है कि भाई किसके ऊपर डिपेंड करेगी। अरे भाई दस से बारह करने पर डिस्प्लेसमेंट, दस से बारह करने पर मान लिया फोर्स कितनी बनी, पांच। अब दस से चौदह करने पर अगर मान लिया फोर्स बन जाती पच्चीस, बात आपको पहले पड़ी, दस से बारह करने पर अगर फोर्स कितनी है पांच, और दस से चौदह करने पर अगर फोर्स क्या बन जाती पच्चीस, तो आपने देखिए भाई डिस्प्लेसमेंट दो से चार डबल किया तो फोर्स क्या हो रही है, स्क्वायर में बढ़ रही है, तो यहां पर क्या आता एक्स स्क्वायर। समझे बात? अगर दो डिस्प्लेसमेंट फोर्स क्या है पांच और चार पे कितनी है पच्चीस, तो हम यहां पर क्या लिखते हैं एक्स स्क्वायर। तो हम क्या बोलते हैं भाई कि फोर्स एक्स स्क्वायर के ऊपर डिपेंड करती है, प्रोपोर्शनल तो है, लेकिन भैया आपको ये भी तो मालूम होना चाहिए कि प्रोपोर्शनल एक पावर के है, दो पावर के है, तीन पावर के क्या है, इजंट it. ये तो पता लग गया कि ज्यादा डिस्प्लेसमेंट ज्यादा फोर्स, कम डिस्प्लेसमेंट कम फोर्स, कितनी ज्यादा और कितनी कम। डिस्प्लेसमेंट डबल करने पर फोर्स क्या हो रही है, चार गुना होती। अरे बोलो भाई, अरे सॉरी मैंने पच्चीस क्यों लिख दिया भाई, डबल हुआ था ये तो भाई बीस, सॉरी क्या होता भाई ये, अरे भाई बीस, ये बात आपको पहले पड़ी, अरे भाई बीस होनी चाहिए थी, नहीं बेटा आपको, आप एक काम करो, डिस्प्लेसमेंट यहां पर क्या लिखो आप, दो और चार हो गए ना, दो और चार, अगर दो पे फोर्स कितनी है पांच और चार पे फोर्स क्या हो जाए बीस, चार फोर्स क्या है भाई ये बेस नहीं, तो इनिशियल फोर्स के, तो इनिशियल क्या डिस्प्लेसमेंट बताओ, इनिशियल, इनिशियल यहां पर क्या होगा, ये बात आपको पहले पड़ी, ये डबल कर दिया ना मैंने भाई, इनिशियल क्या था ये एक्स, अरे पहले क्या था ये टू एक्स था ना, फिर क्या हो गया ये फोर एक्स, तो नया फैक्टर क्या आ गया, नया फैक्टर क्या आ गया टू आ गया, तो टू की पावर क्या होती है, अरे भाई आप काम करो, आप इनिशियल आप एक्स मान लो, इसको क्या मान लो फिर टू एक्स, ठीक है, तो एक्स पे कितनी बताओ भाई पांच, तो टू एक्स पे क्या आएगी बताइए भाई दस आएगी ना, और अगर यहां पर स्क्वायर होता तो हाँ बीस नहीं थी, बीस, बीस वही। अरे भाई आप समझे नहीं, एफ प्रोपोर्शनल क्या है, एक्स होता, साइलेंस। एफ क्या होता भाई, वो चार गुना नहीं होती, चार गुना। मैं दो बात मान रहा हूं, एक तो F is equal to X, एक F proportional to X square, ठीक है, इजंट it. तो आप एक आप बाकायदा चलो आप वैल्यू पुट कर लो। चलो फिलहाल आप बताएं, अगर मैं डिस्प्लेसमेंट डबल करता हूं यहां से तो फोर्स कितने गुना बढ़ेगी बताओ। अगर मैं एक्स डबल कर दूं, अगर मैं इसमें एक्स डबल करता हूं, इसमें एक्स आप डबल करो तो क्या हो जाएगा, F is equal to two X होएगा भाई। तो नया फैक्टर क्या है यहां पर, टू आ गया ना। लेकिन भाई यहां पर अगर मैं डबल करता हूं तो F proportional to two X का होल स्क्वायर होएगा, होल स्क्वायर तो क्या हो जाएगा ये फोर एक्स स्क्वायर। तो नया फैक्टर क्या है मेरे पास, चार। तो स्क्वायर हो तो स्क्वायर हो तो, तो क्या होता है, चार गुना नहीं होएगा क्या? नहीं बात आपको पल्ले पड़ी, स्क्वायर होएगा भाई तो, तो क्या होगा, चार गुना हो जाएगा ना। अरे मैंने वो, मैंने वो भाई पच्चीस वैसे लिख दिया, मैंने पांच का स्क्वायर कर दिया, जो फैक्टर वो, वो तो स्क्वायर उसका होएगा ना। नहीं बात आपको पल्ले पड़ी। तो आप ये बताओ, अब अगर मान लिया भाई पांच फोर्स, अगर मान लिया यहाँ पर मैं कहूँ एक्स की वैल्यू क्या है, पांच है, तो यहां बताओ क्या है मेरे पास, दस आ जाएगा ना भाई। लेकिन यहां पर एक्स की वैल्यू क्या है, पांच, तो इनिशियल फोर्स ही क्या है, अरे एक्स की वैल्यू क्या है, नहीं सॉरी डिस्प्लेसमेंट क्या था हमारे पास, अरे डिस्प्लेसमेंट आप एक काम करो, दो और चार था ना, यहाँ पर आपने दो पुट किया तो, तो फोर्स क्या है मेरे पास, अरे भाई चार आ गई, दो में आपने पुट कर दिया तो फोर्स क्या आ गई, चार आ गई। आपने एक्स दो पुट कर दिया तो फोर्स क्या आ गई मेरे पास, मतलब चार के प्रोपोर्शनल आ गई, और मैंने यहां पर क्या पुट कर दिया, ओके इसको एक बार मिटा के और आपको भैया अच्छे से बताना पड़ेगा। ओके रुको, साइलेंस भाई, मैं एक बार ये जो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इसको हटा देता हूं, ठीक है बात। एफ प्रोपोर्शनल टू क्या है, एक्स है, F is equal to K X मान लो आप, के क्या कोई कांस्टेंट, ठीक है बात, और के की वैल्यू फिलहाल मैं एक मान लेता हूं, क्या चलो के की वैल्यू मैंने के की वैल्यू वैल्यू मैंने के की वैल्यू मैंने भाई वन मान ली है, चलो दो मान ले के की वैल्यू क्या मान लेते हैं, दो, चलो इसको भाई दस मान लेते हैं के की वैल्यू, ओके ठीक है। अब बताओ, अब अगर ऐसी डिपेंडेंस होगी तो एक्स की वैल्यू आप अगर एक्स डबल करोगे तो एफ क्या हो जाएगा, डबल, एक्स ट्रिपल करोगे एक्स क्या हो जाएगा, एफ क्या हो जाएगा, ट्रिपल। एक्स की वैल्यू आप यहां पर क्या करो, डिस्प्लेसमेंट क्या है, दस से बारह किया था, बोलो भाई, तो पहले, पहले डिस्प्लेसमेंट क्या है, दो, तो देखो दो डिस्प्लेसमेंट पे क्या फोर्स आएगी बताओ, दो डिस्प्लेसमेंट यहाँ पुट करो, एफ वन क्या आएगी, तो के कितना है? दो। डिस्प्लेसमेंट कितना है? सॉरी, एक्स के कितना है? दस। डिस्प्लेसमेंट कितना है? दो। कितना है मेरे पास? बीस। अब एक्स क्या कर दो आप? डबल कर दो, तो एफ टू क्या आएगी यहां बताओ भाई? दस इंटू चार कितना बताओ मेरे पास? चालीस। तो एक्स डबल करने पर इस फॉर्मूले में फोर्स क्या होगी है? बीस से चालीस। एक्स डबल किया, फोर्स भी क्या होगी? डबल नहीं हुई क्या? इजंट it? अगर एक्स डबल करें तो फोर्स डबल होएगी। एक्स अगर ये वाला फॉर्मूला होएगा तो, इजंट it? यानी कि अगर दो डिस्प्लेसमेंट पे फोर्स क्या है बीस और चार पे क्या है चालीस, तो हम समझ गए भाई ये एक्स की एक पावर के क्या है प्रोपोर्शनल, इजंट it? लेकिन अब अगर मैं कहता नहीं भाई ये हमारे पास तो बताओ एफ एक्स स्क्वायर है, F is equal to K X square है। अब बताओ यहां पर इनिशियल फोर्स क्या होगी? एक्स यहां पर क्या पुट करो, अरे भाई ये कितना हमारे पास दस ही है, बताओ तो एफ वन क्या आएगी यहां पर? एक्स क्या पुट करियो यहां पर? दो पुट करियो, वो तो क्या दो दूनी चार, चालीस तो क्या है इनिशियल फोर्स, और एफ टू बताओ क्या है मेरे पास, यहां पर अब क्या पुट करो चार, चार चौक सोलह, एक सौ साठ। बोलो भाई बताइए यहां पर कितने गुना बढ़ गई है? चार गुना। यानी स्क्वायर होता तो क्या होता भाई, चार गुना नहीं बढ़ती क्या? नहीं बात आपको पहले पड़ी भाई, स्क्वायर होता क्या हो गया, चार गुना फोर्स नहीं होगी। तो मुझे पता है अगर एक्स डबल होने पर, एक्स डबल होने पर फोर्स डबल हो रही हो, ट्रिपल होने पर ट्रिपल हो रही हो, तो यहां पर एक्स की पावर एक आएगी, और डबल होने पर क्या हो रही हो चार गुना, ट्रिपल होने पर यहां पर क्या हो रही हो नौ गुना, तो क्या होगा स्क्वायर आएगा। अरे जैसे आप ऑर्डर ऑफ डायरेक्शन पढ़ते हो, नहीं बात आपको पहले पढ़ी ना, अरे बोलो भाई, तो हमने ये पाया, तो ये भी पाया कि एक्स की वैल्यू डबल करने पर फोर्स डबल हो रही है। क्या समझे बात? हमने, हमने बात देखी कि जब हम डिस्प्लेसमेंट डबल कर देते हैं तो फोर्स डबल होती है ना कि चार गुना। अगर चार गुना होती तो किसके ऊपर डिपेंड करता? एक्स स्क्वायर के ऊपर। अगर डिस्प्लेसमेंट डबल करने पर फोर्स आठ गुना होती तो बताओ, तो एक्स क्यूब के ऊपर डिपेंड करती। नहीं बात आपको पहले पड़ी? लेकिन हमने क्या पाया कि एक्स डबल करने पर फोर्स क्या होती है? डबल ही होती है। ट्रिपल करने, देखो अगर डबल करने पर नहीं आया ना आपको समझिए, अरे बोलो भाई, अगर डबल करने पर डबल हो जाए, ट्रिपल करने पर ट्रिपल, चार गुना चार, पांच गुना करने पांच गुना हो जाए, तो पक्की बात क्या है, एफ क्या है, प्रोपोर्शनल टू एक्स की एक पावर है। अगर डबल करने पर चार गुना हो जाए, ट्रिपल करने पर नौ गुना हो जाए, क्वाड्रुपल करने पर सोलह गुना हो जाए, बोलो भाई क्विंटुपल करने पर पच्चीस गुना हो जाए, तो क्या है ये बताओ, एफ एक्स की स्क्वायर के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अगर डबल करने पर आठ गुना हो जाए, ट्रिपल करने पर सत्ताईस गुना हो जाए, एंड सो ऑन, तो बताओ क्या है ये, एक्स की पावर तीन पे डिपेंड कर रहा है। नहीं बात आपको पहले पड़ी? तो ये तो हमने देख लिया था कि भाई फोर्स डबल डिस्प्लेसमेंट डबल करने पर, डिस्प्लेसमेंट बढ़ाने पर, डिस्प्लेसमेंट पर बढ़ाने पर फोर्स बढ़ती है, लेकिन ये भी पाया कि डबल करने पर डबल होती है, ट्रिपल पर ट्रिपल पे ट्रिपल और क्वाड्रुपल पे क्वाड्रुपल। तो इसीलिए भाई हमको यहां पर लिखना क्या पड़ेगा, बोलो भाई, तो हमको यहां पर लिखना क्या पड़ेगा बताओ। अरे बोलो भाई, F is equal to F proportional to X की पावर एक, इजंट it. और जब मैं इसको हटाऊंगा तो क्या आएगा मेरे पास, कांस्टेंट आएगा। अभी मुझे इसको, अभी मुझे भाई इस कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी का सिग्निफिकेंस नहीं पता, इसको हटाओ भाई, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड राइट के बराबर नहीं है अभी तक। कोरिलेशन तो है कि ये बढ़ता है तो ये बढ़ता है, ये घटता है तो ये घटता है एक पावर के साथ, लेकिन हमको ये नहीं पता कि बराबर तो करने पड़ेंगे ये, तो बराबर कैसे होंगे। F is equal to K X, ये के सिंपली यहां पर क्या है, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी। समझे बात? मान लिया दो डिस्प्लेसमेंट पे फोर्स कितनी है, अरे भाई दो डिस्प्लेसमेंट पे फोर्स कितनी मान लिया बीस, कितनी है, और चार पे कितनी है मान लिया चालीस। बोलो भाई दो पे बीस, चार पे चालीस, डबल किया डबल हुई, अरे भाई डबल किया डबल हुई क्या, लेकिन दोनों साइड बराबर तो नहीं है ना। तो यहां पर अगर मैं हर बार किससे मल्टीप्लाई कर दूं तो दोनों साइड क्या रहे, तो वो बात भी रहेगी कि डबल किया डबल हुई, अरे भाई डबल किया तो डबल हुई, लेकिन दोनों साइड आपस में क्या रहेंगी, इक्वल। तो यहां पर इस कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी की वैल्यू क्या है मेरे पास, टेन I, isn't it. कुछ बात आपको पहले पड़ रही है? तो हमको मालूम, हमारे, हमारे पास भाई किसका एक्सप्रेशन आ गया, फोर्स का। हमने यहाँ पुट क्या करनी थी, पोटेंशियल एनर्जी। हमने भाई श्रोडिंगर इक्वेशन सेटअप तो कर ली, लेकिन उसमें एक चीज अननोन है, potential energy of oscillator, isn't it. Potential energy हमको पुट करनी थी, तो हमने सोचा क्यों ना एक ऑसिलेटर लेके उसी हम क्या निकालें, पोटेंशियल एनर्जी। तो हमने क्या पाया कि ऑसिलेटर में पोटेंशियल एनर्जी तब आती है जब उस पर हम क्या करते हैं, वर्क डन करते हैं। तो वर्क डन क्या, पोटेंशियल एनर्जी। तो हमने वी निक-, वी यहां पुट करने के लिए क्या निकालनी पड़ेगी, पोटेंशियल एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, अरे बोलो भाई, नहीं बात आपको पहले पड़ी, वर्क डन होएगा। अरे बोलो भाई, और वर्क डन बताओ क्या होगा, फोर्स के ऊपर डिपेंड करा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट हमको मालूम, हमको मालूम है, लेकिन फोर्स हमको मालूम नहीं थी। हमने देखा फोर्स भी कैसे आ गई, ये आ गई, इजंट, इसको बोलते हैं रिस्टोरिंग फोर्स। नहीं बात आपको पहले पड़ी ना। अच्छा ये तो आ गया भाई मैग्नीट्यूड की बात होगी। अब देखो डायरेक्शन, क्योंकि ये भी वेक्टर है, ये भी वेक्टर और ये भी क्या है, vector. Displacement and force both are vector quantities, isn't it. तो एक वेक्टर इस साइड हो और दूसरा वेक्टर इस साइड हो तो आप उनको इक्वल नहीं कर सकते भाई। दूसरा वेक्टर अगर आपने इक्वल करना है पहले वेक्टर के, तो क्या करोगे आप, अरे भाई मैं दूं, एक वेक्टर ए है इस साइड, एक वेक्टर है बी इस साइड, इनका मैग्नीट्यूड क्या है, सेम। तो मैं क्या बोलूंगा, मैं क्या बोलूंगा, क्या ए बी के बराबर है? नहीं, ए बी के नेगेटिव के बराबर है। नेगेटिव मतलब क्या है, अगर मैं बी वेक्टर को उल्टा कर देता हूं तो अपने आप क्या बन जाता है, ए वेक्टर। मैग्नीट्यूड दोनों बराबर है। तो इसलिए हम क्या बोले बताओ भाई, अगर फोर्स, अगर हम पुश करते हैं, डिस्प्लेसमेंट क्या आता है, नेगेटिव, तो फोर्स क्या आती है, अपवर्ड। तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का साइन क्या है यहां पर, उल्टा। तो यहां पर क्या लिखो भाई, F is equal to minus K X लिखना यहां पर क्या है, जरूरी। तो बेटा क्या हो गया, क्या, हाँ अनिवार्य है, समझ गए बात भाई, अति आवश्यक है, ओके, लाजमी है, नेसेसरी है, ओके। तो बताओ भाई, तो F is equal to minus K X, आपको फोर्स तो आ गई, अब तो इसको फटाफट नहीं है किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, डिस्प्लेसमेंट से। भाई फोर्स तो आई गई, लेकिन भाई ये कहानी इतनी आसान नहीं है। क्या ये कहानी इतनी आसान नहीं है बेटा? अरे thank you, thank you, okay okay okay, बालक ले आए थे पहले, बालक गद्दी ले आए थे ना, good good good, thank you भाई, अरे वाह, ठीक है भाई, बात आपको पहले पड़ी। तो F W is equal to, तो आपको, आपको क्या हमने तो यहाँ पर फोर्स और क्या पुट करना है आपको, हमारे लिए भी बहुत ईजी हो गया ना ये। अरे बोलो भाई, इजंट it. लेकिन तो बताओ, आप बताओ वर्क कैसे आएगा, क्योंकि वर्क ही क्या है, पोटेंशियल एनर्जी, मैंने वर्क यहां रखना है तो, तो वर्क कैसे है, फोर्स आ गई माइनस के एक्स, डिस्प्लेसमेंट क्या है एक्स, तो क्या मैं simply minus K X into X कर दूं क्या?
हम्म, नहीं कर सकते। क्यों? देखो पहली बात तो वर्क हमेशा क्या होता है? एरिया। वर्क हमेशा क्या होता है भाई? याद करो, अभी तो थर्मोनी है, याद रखो। प्रेशर वॉल्यूम, अच्छा इस साइड क्या हो प्रेशर, और इस साइड क्या होती है वॉल्यूम, समझे बात? अच्छा P इंटू we क्या होता है? वर्क होता है ना, P into V, P भी हमको पता वर्क होता है भाई, प्रेशर वॉल्यूम वर्क होता है, इजंट it? तो प्रेशर वॉल्यूम कर्व से आप एरिया कैसे निकालते हो? ध्यान से देखो भाई, अगर मैं ये कहूँ, ये बताओ क्या मान लिया, इनिशियल प्रेशर वॉल्यूम। अरे भाई अगर ये प्रेशर यहां पर क्या है P1, और यहां पर क्या बताओ भाई V1। अब मान लिया मैंने सिस्टम को एक्सपेंड कर दिया, तो वॉल्यूम क्या रही उसकी भाई? Pressure volume, pressure versus volume का जो प्लॉट होता है ना, उसमें एरिया अंडर the curve क्या होता है? आपने कई बार देखा होगा, कई बार तो सिंपली पीवी से एरिया निक-, वर्क निकाल लेते हैं, कई बार तो सिंपली क्या करते हैं, प्रेशर को वॉल्यूम चेंज से सिंपली मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना। कई बार ये वर्क कैसे निकाल लेते हैं, बताओ, बताओ, बताओ भाई, पी डेल्टा वी क्या? अरे भाई कई, कई बार तो सिंपली क्या करते हैं, पी डेल्टा वी से क्या निकाल लेते हैं, वर्क निकाल लेते हैं ना, इजंट it? कई बार सिंपली क्या बोलते हैं, डेल्टा पीवी से वर्क निकाल लेते हैं, लेकिन कई बार इसको इंटीग्रेट करना पड़ता है, याद करो, इजंट it? कई बार इंटीग्रेट नहीं करना पड़ता हमको, ऐसा क्यों भाई? कई बार तो सिंपली क्या करते हैं, पी डेल्टा वी से वर्क आ जा-, आ जाता है, और कई बार आपने क्या करना पड़ता है, आप, आपने भाई आपने पी डी वी लिख के क्या और इंटीग्रेट वाई वाई वाई, वो इसलिए मैं आपको वही एक बात बता रहा हूं कि किन केसेस में आपने, किन केसेस में आप सिंपली पी डेल्टा वी से वर्क निकाल सकते हो। मान लीजिए ये प्रेशर और ये क्या है, वॉल्यूम है, ठीक है बात। अब ये मानो एक गैस एक्सपेंड हो रही है, एक गैस हमने एक चैम्बर में भर रखी है, ठीक है, वो गैस क्या हो रही है अब, एक्सपेंड हो रही है, लेकिन हमने उसके ऊपर प्रेशर जो लगा रखा है वो कांस्टेंट रखा है। गैस एक्सपेंड बेशक हो रही है, लेकिन हमने उसके ऊपर लगने वाला प्रेशर क्या रखा है, कांस्टेंट। तो उसकी वॉल्यूम तो बढ़ेगी, लेकिन प्रेशर क्या रहेगा उसका, सेम रहेगा। तो वो कहां पहुंच जाएगा पॉइंट, तो इनिशियल पॉइंट है, तो ये हम यहां नहीं जाएंगे ऐसे, अरे बोलो भाई, तो क्या होगा पी टू we to, तो पी वन we one क्या है, इनिशियल प्रेशर वॉल्यूम, एक्सपेंशन के बाद क्या है पी टू we to. अब पी वन है ये तो इनिशियल प्रेशर, लेकिन क्या पी वन पी टू बराबर नहीं है क्या? पी वन पी टू क्या है भाई, बराबर है ना, ठीक है। तो आप ये बताओ, तो इस स्टेट से एक्सपेंड होने में वर्क कौन सा आपको हो गया, ये वर्क होएगा भाई, क्या आएगा हमारे पास, ये एरिया ही तो वर्क है, ये एरिया तो क्या होगा, वर्क होएगा ना, ठीक है। तो इस एरिया में ये जो पहले बताओ इस पॉइंट की जो हाइट है वो क्या बता रही है, प्रेशर की मैग्नीट्यूड।
अरे बोलो भाई, तो इस रेक्टेंगल का एरिया कैसे आएगा? वर्क एरिया होता है। तो इस रेक्टेंगल का आप मुझे एरिया बताओ, this side multiplied by this side, तो दिस साइड क्या है? पी, ये तो कांस्टेंट रहा है। दिस साइड, इस साइड की हाइट कितनी है? पी, और इस साइड की हाइट, इस साइड की लेंथ क्या है? अब ये बताओ क्या है, ये क्या है we one, और ये क्या बताओ लेंथ we to, तो V two minus V one, ये लेंथ आ गई ना हमारे पास। अब समझे बात? तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करता हूँ, तो इस रेक्टेंगल का एरिया वर्क होएगा, प्रेशर वॉल्यूम कर्व में एरिया अंडर द कर्व क्या होता है, वर्क होता होगा। तो इस रेक्टेंगल एरिया कैसा आएगा बताओ भाई, अगर प्रेशर कांस्टेंट रहे ड्यूरिंग दिस एक्सपेंशन, समझ गए बात, तो वर्क कैसे आएगा? इस रेक्ट वर्क छोड़ो आप, अगर प्रेशर कांस्टेंट रहे ड्यूरिंग एक्सपेंशन तो इस रेक्टेंगल का मुझे आप एरिया बताओ। आप कहोगे ना this side multiplied by this side, इस साइड की वैल्यू क्या है बताओ? अरे भाई इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट क्या बता रहा है? प्रेशर पी वन का हो गया, अरे भाई पी वन बी और पी टू बराबर पी, पी, पी तो है, तो ये साइड क्या होगी पी, और ये साइड क्या होगी, ये लेंथ क्या होगी? अब समझ गए, क्योंकि एरिया किससे आता है, प्रेशर वॉल्यूम कर्व में एरिया किससे आ रहा है, पी इंटू डेल्टा, क्योंकि एक साइड पी दिखा रही है, एक साइड डेल्टा we दिखा रही है, परफेक्ट रेक्टेंगल बन रही है, इसीलिए एरिया क्या आता हमारा, इसीलिए एरिया किस वर्क किससे आता है, पी डेल्टा वी से। नहीं बात आपको पहले पड़ी, अरे बोलो भाई, बात बात आपको, बात आपको, आपको पहले पड़ रही है। लेकिन अगर मान लिया आप यहां से यहां जाओ, आप यहां से मान लिया भाई आप ऐसे जा रहे हो इस टाइप से, अब ये क्या नहीं है बताओ, एक परफेक्ट रेक्टेंगल। अब ये परफेक्ट रेक्टेंगल नहीं भाई, मान लिया आपने इसको ऐसे एक्सपेंड करवाया है, अब आप सिंपली इस साइड को साइड से मल्टीप्लाई करके एरिया नहीं निकाल सकते, यानी यहां पर आप सिंपली वर्क नहीं निकाल सकते दोनों साइड मल्टीप्लाई करके। तो यहां पर आपको क्या चाहिएगा बताओ, यहां पर आपको जो प्रेशर है ना, क्या है, आप एक, आप क्या करते हो, आप एक थोड़ी पट्टी का एरिया निकाल लेते हो, एक थोड़ी पट्टी का, क्योंकि थोड़ी पट्टी में ये बताओ क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा ना। तो पहले तो यहां पर प्रेशर बदल रहा है कि प्रेशर सेम रहता है? प्रेशर यहां पर क्या हो रहा है भाई, बदल रहा है ना, इजंट it. तो जब प्रेशर बदलेगा तो आपको क्या चाहिए, प्रेशर का फंक्शन बोलो भाई, और इससे मल्टीपल तो हम क्या बोलेंगे पी, और स्मॉल वॉल्यूम क्या होगी डीवी। तो इस छोटी से तो भाई, क्योंकि इस हालांकि प्रेशर बदल रहा है लेकिन थोड़ी दूरी में प्रेशर क्या रहेगा, ऑलमोस्ट कांस्टेंट। तो ये विड्थ क्या हो जाएगी, तो सॉरी ये हाइट क्या रह जाएगी पी, और ये विड्थ क्या हो जाएगी, पतली लंबी विड्थ डीवी। समझे बात? तो छोटी सी पट्टी का एरिया क्या जाएगा, पीडीवी। लेकिन हमने तो सारा निकालना है। अब हम क्या, अब हम इस पीडीवी का क्या करेंगे, इंटीग्रेट, यहाँ से लेके यहाँ तक, तब हमारे पास क्या है पूरा एरिया। तो जब ये परफेक्ट रेक्टेंगल ना बने ना, तब आप ऐसे नहीं कर सकते भाई, क्योंकि यहाँ पर प्रेशर क्या हो रहा है, प्रेशर कांस्टेंट था तो, तो सिंपली मल्टीप्लाई करने पर काम आ गया था भाई। प्रेशर कांस्टेंट ना हो तो हम ऐसा नहीं कर सकते भाई, समझ गए बात। अब शिवम ने बोला था, शिवम हाँ आपने बोला कि ये फोर्स आ गई, ये आ गया वर्क, सॉरी फोर्स को मैं सिंपली डिस्प्लेसमेंट से मल्टीप्लाई कर दूँ, भाई ये फोर्स क्या कांस्टेंट है? ये बारे आप, आप काम करो, बारे अपनी है फोर्स वर्सेस डिस्प्लेसमेंट। अब आप एक बार कर्व बना लो। अरे भाई आपको फोर्स का फंक्शन पता है, आप इसका ग्राफ प्लॉट करो, एफ इज इक्वल टू क्या है, माइनस के एक्स, ये स्ट्रेट लाइन इक्वेशन है ना, ग्राफ प्लॉट करो, क्योंकि जैसे प्रेशर वॉल्यूम कर्व में एरिया क्या बताता है वर्क, तो फोर्स वर्सेस डिस्प्लेसमेंट कर्व में भी क्या आएगा, प्रेशर वॉल्यूम कर्व में क्या आता है भाई, क्या आता है, area under the curve work होता है। तो pressure volume, area under the curve work, force displacement, area under the curve work होना चाहिए। तो ऊपर मैंने क्या ले लिया फोर्स, यहां मैंने क्या ले लिया डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, इस फंक्शन को प्लॉट करो आप, जैसे वहां पर आपने प्रेशर फंक्शन प्लॉट किया था वर्सेस वॉल्यूम, तो यहां पर आप फोर्स का फंक्शन प्लॉट करियो, बताओ एक्स बराबर जीरो फंक्शन क्या आया? अरे भाई एक्स बराबर जीरो पे फंक्शन बताओ क्या आएगा, जीरो आएगा, पक्की बात है, ठीक है। तो, तो एक्स बराबर जीरो, ओके। और ये बात तो भाई यहाँ पर ये जीरो और इसको मैं ऊपर बढ़ा रहा हूँ नेगेटिव, अरे आपको समझाने के लिए, ये बात आपको पहले पड़ रही है क्या, क्योंकि यहाँ पर जो साइन है ना, साइन है ये नेगेटिव साइन, यहाँ पर ये मटेरियल है, यहाँ पर नेगेटिव साइन सिर्फ किसको, किसको दिखाने के लिए है, डायरेक्शन को। तो मैं इसको यूज करूँ ना करूँ, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप कहोगे भाई तो मैं यहाँ पर जीरो लेके यहाँ पर क्या ले लूंगा, minus one, minus two, minus three, minus four, बात आपको पहले पड़ी, ताकि मेरे पास ऐसा कर्व आ जाए। अरे मैं जीरो यहाँ पर लूंगा, मैं तो नेगेटिव ऊपर लूंगा, पॉजिटिव कहाँ लूंगा, पीछे, नहीं सॉरी नीचे। बात आपको पहले पड़ गई भाई। तो बताओ एक्स बराबर जीरो बताओ क्या हमारे पास, बोलो भाई जीरो आ गया। अब एक्स बढ़ेगा तो फोर्स क्या होगी, लगातार बढ़ेगी। अब अगर, अगर क्या होता, सभी डिस्प्लेसमेंट फोर्स क्या होती बताओ, सेम, तो कैसा करवाता आपका भाई? मान लिया आपने भाई, आपने स्प्रिंग खींच रखा है क्या बोलते हैं, आपने स्प्रिंग खींच रखा है एक सेंटीमीटर, तब भी उतना ही बैकवर्ड पुल है, दो पे उतना ही, तीन पे उतना ही। अगर पूरे मान लिया आपने स्प्रिंग खींचा है जीरो से लेके दस सेंटीमीटर तक आपने स्प्रिंग खींच दिया, और ये मानो एक सेंटीमीटर खींचने पर भी उतना बैकवर्ड पुल है जितना दस पे है, तो ड्यूरिंग एक्सपेंशन की फोर्स क्या रही है, कांस्टेंट। तो आप ऐसे बोलते हैं ना भाई कि डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, जीरो से लेके टेन तक, और फोर्स क्या रही हमेशा कांस्टेंट। तब आप सिंपली बताओ क्या करते, आप फोर्स वाली लाइन को इससे मल्टीप्लाई करके एरिया निकाल लेते, वर्क आता भाई। लेकिन क्या फोर्स ऐसे भी कर रही है आपके सिस्टम में? अरे बोलो भाई, नहीं तो नहीं ना, बताओ फोर्स कैसे भी करती है यहाँ पर, यहाँ पर फोर्स कैसे भी करती है, डिस्प्लेसमेंट जीरो, फोर्स क्या है जीरो, फिर फोर्स बढ़ती बढ़ती मैक्सिमम भाई ऐसे बढ़ रही है विद जीरो, ऐसा ऐसा ग्राफ आएगा, इस फंक्शन का ग्राफ ऐसा आएगा, ये है क्या जीरो इंटरसेप्ट और के क्या इसका स्लोप। नहीं मैं तो आपको पहले पढ़ रही क्या, अरे माइनस मैंने, आप माइनस लिखो तो यहां पर ऊपर माइनस लिख लियो, नहीं मैं तो आपको पहले पढ़ रही, अरे बोलो भाई माइनस ना लिखो तो सिंपल ऐसे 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 चलने दो, क्योंकि यहां पर माइनस सिंपली भाई साइन दिखा रहा है, जस्ट डायरेक्शन दिखा रहा है, इसका और कोई मीनिंग नहीं है यहाँ पर, ये यहाँ पर इमेटीरियल है। ओके, तो यहां पर भाई अब मैं आपसे पूछूं, मैंने भाई एक पर्टिकुलर डिस्प्लेसमेंट लगा दिया शिवम, मैंने भाई हमने कितना कितना यहां पर हमने कितना लगाया ये डिस्प्लेसमेंट, मान लिया भाई दो यूनिट, तो मान लिया ये क्या है पॉइंट पांच एक पॉइंट एक वन पॉइंट फाइव ये है, आ गया मेरे पास भाई, अरे बोलो भाई, तो ये कितना है जीरो पॉइंट पांच एक, एक पॉइंट पांच और दो, तो दो डिस्प्लेसमेंट तक फोर्स बढ़ती नहीं गई क्या? तो मैंने फोर्स वर्सेस डिस्प्लेसमेंट का मैंने कर्व बना लिया। अब ये एरिया क्या है वर्क, और यही हमारी क्या पोटेंशियल एनर्जी, यही मैंने इसे पुट करनी है। क्या मैं इसको इस साइड से इस साइड को मल्टीप्लाई करके एरिया निकाल सकता हूं क्या? अब समझे बात, मैं क्योंकि यहां पर फोर्स कांस्टेंट नहीं रही है तो आप ऐसे एरिया नहीं निकाल सकते भाई। नहीं बेटा आपको समझे पहले पढ़ रहे हैं? ओके, तो बताओ मुझे क्या करना पड़ेगा क्या भाई? लेकिन अगर मैं क्या करूं, लेकिन अगर मैं क्या करूं, एक छोटे से फ्रेगमेंट का, बोलो भाई, क्योंकि एक छोटे फ्रेगमेंट में फोर्स ऑलमोस्ट क्या रहेगी, अगर मैं एक छोटे से फ्रेगमेंट का एरिया निकालूं पहले, तो ये बताओ ये डिस्टेंस क्या मान ली मैंने, डी एक्स, यहाँ से तो क्या है एक्स है भाई, ये मैंने क्या मान ली, तो इसका एरिया बताओ क्या आएगा मेरे पास, इसमें हाइट क्या रहेगी ऑलमोस्ट, अरे वो थोड़ी दूर तक हाइट क्या रहेगी, तो फोर्स ऑलमोस्ट क्या होती है वो थोड़ी दूर तक कांस्टेंट। बोलो भाई तुम क्या बोलोगे, फोर्स ऑलमोस्ट क्या रही है कांस्टेंट, इनटू क्या आ गया, तो ये तो क्या आएगी फोर्स, और ये क्या है D x, F D x. लेकिन भैया सिर्फ वो थोड़ा एरिया है ना हमारे पास, इसे क्या बोले डी डब्ल्यू, तो मेरे पास क्या आ गया डी डब्ल्यू, तो मेरे पास ये एरिया आ गया। अब लेकिन, लेकिन आपको भाई हमको तो पूरा एरिया निकालना है, है ना, तो पूरा एरिया आप बताओ कैसे निकालोगे, कैसे भाई, इंटीग्रेट करके। वेरी गुड, अब आप इसको करो इंटीग्रेट, तो मतलब क्या बोलेंगे, यानी कि अगर मैं फोर्स को, यानी कि मुझे डब्ल्यू सीधे नहीं निकालना है, एफ इंटू एक्स ना, अब अगर एफ क्या रहता कांस्टेंट, तो मैं एफ इंटू एक्स करता, एफ वेरी करता है ना, बोलो भाई, तो यहां पर एफ इंटू एक्स नहीं, थोड़ी पट्टी का एरिया निकाल के F dot D X D W निकालो, और क्या करो इसको, अरे बोलो भाई इंटीग्रेट, नहीं है ना आपको समझ में कि यहां पर आपको पूरा एरिया निकालने के लिए आपको इसको इंटीग्रेट करना क्या है, मस्ट है। अरे बोलो भाई बताओ क्या है मेरे पास, इंटीग्रेट उसको, D W is equal to, अरे भाई डी डब्ल्यू का क्या करो इसका इंटीग्रेशन कर दो, इसका क्या आ गया डी डब्ल्यू क्या आ गया डब्ल्यू फुल वर्क, ये क्या आ गया एफ, एफ की वैल्यू पुट करियो माइनस के x D x, isn't it. और बताओ माइनस के बाहर आ गया, अब एक्स का क्या करो आप इंटीग्रेट, क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, और लोअर लिमिट क्या है जीरो टू एक्स, अरे बोलो भाई जीरो टू एक्स, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास हाफ, बोलो भाई माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर, ये बताओ मेरे पास क्या आएगी वर्क। लेकिन भाई वर्क कभी नेगेटिव नहीं होता, वर्क कभी क्या नहीं होता, यानी यहां पर हमको, हमने मैं पहले बोला था यहां पर ये नेगेटिव साइन क्या है इमेटीरियल है ना, तो बोलो भाई तो वर्क क्या है, तो मुझे इसका मोड यूज, तो मुझे इसका मोड यूज करना चाहिए ना भाई, तो क्या हाफ के एक्स स्क्वायर, और यही क्या है पोटेंशियल एनर्जी, समझे बात। तो बताओ पोटेंशियल एनर्जी बताओ क्या है, ये नेगेटिव होती है आपको, ये वर्क नेगेटिव नहीं होता, लेकिन पोटेंशियल तो क्या होती है, वो नेगेटिव होती मान लिया, लेकिन वो नेगेटिव पॉजिटिव सिस्टम में होती है। यहां पर कोई नेगेटिव पॉजिटिव सिस्टम है क्या, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को यहां पर, यानी यहां पर नेगेटिव नहीं करना है। तो बताओ, बताओ मेरे पास क्या है potential energy, half K X square. अब मेरे पास भाई पोटेंशियल एनर्जी जिसको मैं यहां पर पुट कर सकता हूं, बताओ मेरे पास ये क्वेश्चन क्या बन जाएगी, अरे बोलो भाई, तो वी यहाँ पर क्या पुट कर दो अब, बताओ क्या गया, हाफ माइनस, अरे माइनस तो वैसे था, ई माइनस भी नहीं था, half k x square into psi is equal to zero. बताओ मेरे पास क्या सेटअप हो चुकी है अब, Schrodinger wave equation, isn't it. अब इसको हम सॉल्व भी करेंगे, इसको, इसको भाई मिटा दो क्या अब। अच्छा एक बात और देखो, अब यहां से हमको पता लग गया भाई, अब यहां से दो तीन इंपॉर्टेंट बातें और भी हैं। इस के के बारे में थोड़ा कमेंट करते हैं, क्या हम थोड़ा कमेंट भाई के के बारे में करते हैं कि के क्या, के फिलहाल आप क्या समझते हो के क्या है, के के भाई सिर्फ एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी, और तो कुछ नहीं है ना के। लेकिन इसका सिग्निफिकेंस क्या है, मैं आपसे एक बात पूछूं, आप कह रहे हो कि फोर्स क्या होती है, फोर्स क्या होती है, माइनस के एक्स, माइनस तो वैसे ही है, आपको पता है वैसे भी, सिर्फ साइन दिखाने के लिए माइनस तो वही, तो आपको पता है एफ प्रोपोर्शनल किसके, के एक्स के, नहीं बात आपको पहले पड़ी, यानी एक साथ डिस्प्लेसमेंट आपके अकॉर्डिंग फोर्स सिर्फ किस, किस पैरामीटर के ऊपर डिपेंड करती है, एक्स के ऊपर। अगर ये मैं के ना लिखता यहाँ पर, अगर मैं सिंपली के लिख, क्या लिखूं भाई, एफ प्रोपोर्शनल टू एक्स, तो, तो क्या होगा, फोर्स सिर्फ एक ही वेरिएबल के ऊपर डिपेंड करती है, किसके ऊपर, डिस्प्लेसमेंट के ऊपर भाई, इजंट it. तो इसके अकॉर्डिंग तो अगर मेरे पास मान लिया तीन स्पायरल है, हमारे पास क्या भाई, तीन अलग-अलग स्पायरल, इन सब की लेंथ क्या मानो आप, टेन, क्या मानो भाई, और इनमें एक सा, लेकिन ये बताओ मान लिया किसका है, स्टील का, सॉरी ये मान लिया प्लास्टिक का, ये मान लिया क्या भाई, स्टील का, सॉरी ये प्लास्टिक का है, ये मान लिया भाई कॉपर का है, और ये मान लिया बताओ किसका भाई, स्टील का है, ये प्लास्टिक का है, ये कॉपर का, और ये है स्टील का। तो तीनों क्या है, तीन अलग-अलग हमारे पास क्या स्पायरल है, ठीक है बात। तो आपके अकॉर्डिंग फोर्स सिर्फ किस वेरिएबल के ऊपर डिपेंड करती है, डिस्प्लेसमेंट के ऊपर। तो अगर वही मैं इनमें एक सा डिस्प्लेसमेंट इनकॉर्पोरेट करूं, क्या भाई हमने इसमें इनमें क्या किया, हमने एक सा डिस्प्लेसमेंट हमने इनके अंदर इनकॉर्पोरेट किया है, ठीक है, टू टू और टू।
लेकिन क्या ये एक सा रिस्टोरिंग फोर्स बनाएंगे? बताओ भाई, आपने जितना स्टील के स्प्रिंग को खींच दिया, नहीं, जितना आपने प्लास्टिक के स्प्रिंग को खींच दिया है, अगर आप उतना ही स्टील के स्प्रिंग को स्ट्रेच करोगे तो क्या एक सा, एक सा एफर्ट लगेगा? स्टील का स्प्रिंग कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्गर बैकवर्ड पुल क्रिएट करेगा, इजंट it? तुमको पता है भाई, यानी कि तो भैया ये, ये, ये बात तो ठीक है। हाँ, इनमें से किसी एक को भी लेके आप ज्यादा खींचोगे, आपने ये स्प्रिंग लिया, कम खींचा कम फोर्स, ज्यादा खींचा ज्यादा फोर्स, और ज्यादा, मतलब वो तो है ही है कि प्रोपोर्शनल टू एक्स। लेकिन अगर मैं तीन अलग अलग मटेरियल के स्प्रिंग ले लेता हूं और उनमें एक सा क्या लगाता हूं, डिस्प्लेसमेंट, तो उनमें भाई एक सा डिस्प्लेसमेंट पे एक सी रिस्टोरिंग फोर्स नहीं आई। मान लिया इसके अंदर डिस्प्लेसमेंट लगाया मैंने दो, यहां पर फोर्स आई दस, यहां पर मैंने डिस्प्लेसमेंट लगाया दो, यहां पर फोर्स आई पचास, यहां पर डिस्प्लेसमेंट लगाया दो और फोर्स यहां पर आई मान लिया भाई, बोलो भाई पांच सौ, कितनी भाई पांच सौ, फाइव हंड्रेड। ऐसे कैसे भाई, तीनों में एक सा क्या लगाया डिस्प्लेसमेंट? हमको पता भाई फोर्स डिस्प्लेसमेंट के ऊपर डिपेंड करती है। तो भाई अगर एक साथ डिस्प्लेसमेंट लगाने पर एक सी फोर्स नहीं आ रही, मतलब उनके लिए किसकी वैल्यू डिफरेंट है? इस यानी कि ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, कांस्टेंट होके भी कांस्टेंट नहीं होता। ये एक स्पाइरल के लिए क्या है कांस्टेंट, लेकिन स्पाइरल टू स्पाइरल क्या करता है ये वेरी। मतलब होना हो पहले सिस्टम में क्या की वैल्यू क्या है पांच, दूसरे में क्या है दस, तीसरे में क्या है, और सर दूसरे में क्या है पच्चीस, और तीसरे में कितनी है टू फिफ्टी। नहीं बात आपको पल्ले पड़ी क्या? अरे बोलो भाई, यानी तीसरे में पक्का क्या बताओ भाई टू फिफ्टी, इजंट it? तो जिसमें थोड़ा डिस्प्लेसमेंट लगाने पर बहुत ज्यादा फोर्स आ जाए, उसका मतलब वहां पर के की वैल्यू क्या बहुत, यहां यानी, यानी कि भाई उसके लिए प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट क्या है बड़ा, बोलो भाई। और जहां पर थोड़ा डिस्प्लेसमेंट लगाने पर थोड़ा ही क्या है फोर्स, यानी वहां पर के की वैल्यू क्या है कम है। नहीं बात आपको पहले पड़ी। तो आपने एक पैटर्न देखा, तो के की वैल्यू क्या सभी स्पायरल के लिए एक सी होएगी क्या अलग अलग स्पायरल्स के लिए के की वैल्यू अलग, के की वैल्यू क्या होगी भाई अलग अलग होएगी, अलग अलग होएगी ना, वेरी गुड। तो स्पायरल टू स्पायरल के की वैल्यू क्या करेगी वेरी करेगी। तो आपने एक ट्रेंड देखा, जो मजबूत स्प्रिंग था उसके लिए के क्या है ज्यादा, और कमजोर स्प्रिंग के लिए के क्या है कम। भाई प्लास्टिक के स्पायरल के लिए के क्या है कम वैल्यू रखता है। तो आपको ये पता, आपको ये ट्रेंड पता लग गया कि मजबूत स्प्रिंग के लिए, मजबूत स्प्रिंग में अगर बहुत थोड़ा डिस्प्लेसमेंट बहुत ज्यादा रिस्टोरिंग फोर्स क्रिएट करता है, तो होना उसका के क्या है? ज्यादा। बोलो भाई, तो ज्यादा तो मजबूत स्प्रिंग का क्या क्या आता है? ज्यादा। और कमजोर स्प्रिंग का क्या क्या आता है? कम आता है। नहीं बात आपको पहले पड़ी। अब इसका मीनिंग क्या हुआ, इसका, इसका फायदा क्या हुआ? यानी कि आप, यानी कि स्प्रिंग की मजबूती किससे कोरिलेटेड है? उसके के वैल्यू से, उसकी भाई। यानी अगर आपको किसी स्पायरल की के वैल्यू पता है, उसको बोलते हैं फोर्स कांस्टेंट, तो आप उसकी मजबूती पे कमेंट कर सकते हो भाई। नहीं बात आपको पहले पड़ी। यानी अगर मेरे सामने यहां पर एक टेबल है, उस टेबल पे मेरे पास दस स्प्रिंग रखे हैं भाई, दस क्या रखे हैं, वो दिखने में एग्जैक्टली सेम है, उनकी सेम लेंथ है क्या भाई? भाई मेरे सामने यहां पर दस स्प्रिंग रखे हैं, उनकी सेम क्या है लेंथ, और सेम क्या है, मतलब सॉरी सेम लेंथ है उन, उनका भाई, लेकिन वो अलग अलग क्या है मटेरियल के। कोई है, कोई है भाई क्या बोलते हैं तांबे का, कोई भाई स्टील का है, कोई लोहे का है, कोई चांदी का है, कोई सोने का है। बात आपको पहले पड़ गई? अरे बोलो भाई, बात आपको पहले पड़ गई? ठीक है। और उन पे एक पेंट कर रखा है ताकि मैं उनको पहचान ना सकूं कि भाई कौन कैसा है। नहीं बात आपको पहले पड़ी? अरे सब पे एक सा पेंट कर रखा है तो मैं उनको देख के डिस्टिंग्विश, लेकिन भाई वो जो जहां पर रखे हुए हैं ना, वो एक एक उसमें रखे हुए हैं, एक से भाई उस टेबल पे ऐसे बॉक्स बना के, अरे मार्क मार्किंग से निशान लगा के, जो इंसान निकलता है बिल्डिंग से तो नीचे, अरे वो बात आपको पहले पड़ गई भाई। तो वैसे क्या बना रखे हैं यहाँ पर, और हर एक स्पायरल के साथ में क्या लिखा हुआ है, जैसे कि जब आप कोई भाई घड़ी वगैरह परचेज करने जाते हो तो वहां पर नहीं है, अरे भाई प्राइस, प्राइस टैग लिखा होता है, तो हर एक पे एक के टैग लगा हुआ है हर एक स्प्रिंग के साथ में कि भाई के टैग इतना। तो मुझे उनको खींच के देखने की जरूरत नहीं है। कोई मुझे बोलेगा ना सबसे ज्यादा एफर्ट भाई किस स्प्रिंग को खींचने में लगेगा या कौन सा मजबूत है, मैं देखूं भाई सबसे ज्यादा के टैग किसके ऊपर है, मुझे पता है ये स्प्रिंग खींचने में सबसे ज्यादा मुश्किल होगा। बात आपको पहले पड़ गई? यानी अगर आपको के वैल्यू पता लग जाए, यानी अगर आपके सामने बीस स्प्रिंग है, एक से कलर कर रखे हैं, एक से दिख रहे हैं आइडेंटिकल, लेकिन वे बीस स्प्रिंग अलग अलग मटेरियल के हैं और आपको उनके वैल्यू पता, तो आप उनको बिना खींचे आप ये मालूम कर सकते हो भाई कि कौन सा मजबूत और कौन सा कमजोर होएगा। तो आप डिफरेंट स्पायरल्स को क्या उनकी के वैल्यूज पता होने के बाद उनकी मजबूती को कंपेयर कर सकते हो क्या? तो सिमिलरली अगर डायटोमिक मॉलिक्यूल्स हैं हमारे पास कई तरह के, उनको सॉल्व करते हैं, उनके, उनकी मेरे पास के वैल्यूज आ जाए। अगर मेरे पास H C L, H F, H I, H two, C L two, B R two, इन मॉलिक्यूल्स के, वो भी तो एक तरह क्या है, स्पायरल हैं, उनकी के वैल्यू आ जाए तो मैं उनकी बॉन्ड स्ट्रेंथ के ऊपर कमेंट कर सकता हूं भाई। नहीं बात आपको पहले पड़ी, जैसे डिफरेंट, नहीं बात आपको पहले पड़ी, जैसे बॉन्ड्स की, जैसे स्पायरल की मजबूती पे कमेंट कर सकते हो आप के वैल्यूज के जरिए। सिमिलरली आप भाई डायटोमिक मॉलिक्यूल का जो बॉन्ड है, अगर आप उनकी के वैल्यू निकाल लेते हो, वो भी तो क्या है यार, वो तो, वो भी तो क्या है ऑसिलेटर भाई, तो आप उनकी डिफरेंट बॉन्ड्स की स्ट्रेंथ कंपेयर कर सकते हो। स्पायरल की के वैल्यूज से स्पायरल्स की मजबूती कंपेयर होती है, तो डिफरेंट बॉन्ड्स की के वैल्यूज से डिफरेंट बॉन्ड्स की मजबूती, तो के का सिग्निफिकेंस क्या आ गया? आप समझो कितना इंपॉर्टेंट पैरामीटर क्यों होता है। ये कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी था, लेकिन हमको मालूम पड़ा भैया तो भाई इसकी तो भाई क्या बोलते हैं ना भाई, तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल चीज़ है, इजंट it. अगर हम किसी मान लिया हम एच स्टडी कर रहे हैं, तो एच के निकालना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि अगर आपको एच के पता लग गया तो आप उसकी मजबूती पे कमेंट कर सकते हो कि मजबूत है कि कमजोर बॉन्ड है। जैसे आप स्प्रिंग की मजबूती, किसी स्पायरल का के वैल्यू दो आ जाए तो एक आ जाए, हमको पता हो बहुत कमजोर स्पायरल है। तो सिमिलरली नहीं आ गया आपको नहीं पल्ले पड़ा क्या? तो क्या आपको भाई सिग्निफिकेंस आपको मालूम पड़ गया? ओके मिटा दे इसको भाई। तो आप ये बताओ हमारे पास इक्वेशन कौन सी बन चुकी है? ये वाली ना, हमारे पास इक्वेशन कौन सी बन चुकी है? पिस्तौल जेल में आ चुका है, इक्वेशन तैयार हो चुकी है क्या? बोलो ना। शोले में बड़ा यूनिक डायलॉग है, पिस्तौल जेल में आ चुका है, है ना। वो वो हरिराम था, बिल्कुल ऐसे कान लगा के सुन रहा, समझे बात। वो बहुत गजब का सीन है, उसका आप चेहरा देखो कि भाई जैसे यही क्या बोलते हैं केजीबी और मोसाद का एजेंट है, है ना, रॉ का एजेंट, वो इतना ध्यान से भाई, वो जेलर का भाई फेवरेट था वो, ठीक है। तो आप ये बताएं भाई, बात आपको पहले पड़ गई। तो ये हमारे पास, हमारे पास क्या सेटअप हो चुकी है, Schrodinger wave equation harmonic oscillator के लिए। लेकिन इसके अंदर अभी भी एक चीज क्या है, अब के की वैल्यू आपने पुट करनी है, क्या भाई? अब के की वैल्यू, अच्छा अब क्योंकि हमने माना क्या है कि ऑसिलेटर क्या कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है, तो किसी ऑसिलेटर की जो फ्रीक्वेंसी होती है, किसी ऑसिलेटर की क्या होती है फ्रीक्वेंसी, उसको हम बोलते हैं न्यू। क्या बोलते हैं? न्यू। ये पता है किसके बराबर होती है भाई nu bar? One by two pi C. क्या? One by two pi C. ये न्यू बार होती है वैसे तो आमतौर में आपको बताऊं, आप न्यू से क्या दिखाते हो फ्रीक्वेंसी, और न्यू बार से वेव नंबर। लेकिन आप आगे जाओगे ना भाई रिसर्च में, आप देखोगे न्यू से फ्रीक्वेंसी शो करते हैं, और कई बार न्यू बार से भी क्या, सॉरी न्यू से वेव नंबर शो कर देते हैं। तो बहुत कॉमन है वो तो, यूनिट चेक करके, यूनिट देख के हमको चेक करना पड़ता है कि भाई ये न्यू फ्रीक्वेंसी वाला है कि वेव नंबर वाला। मतलब लिखते हैं न्यू और उसका मीनिंग क्या होता है, न्यू बार। पता नहीं उनको भाई बार लगाने में थोड़ा भाई आलस से आता, ये नहीं पता हमको भाई, बात आपको पहले पड़ी। तो द न्यू बार पता क्या होती है, one by two pi C root, बोलो भाई के by mu, isn't के बाई एम कर लो इसको भाई, ठीक है। अरे बोलो भाई, नहीं आपको समझ में? ओके। अच्छा भाई, अगर मान लो इसको मैं सिंपली, अगर मैं इसको भाई एच सी से मल्टीप्लाई कर लूँ, क्या नहीं पता आपको, आपको पहले पड़ी क्या भाई? अरे भाई एक और भी होती है। अच्छा ये देख लेते हैं इन्होंने कौन सी फ्रीक्वेंसी यूज़ की है, एक सेकेंड। अब यहाँ पर देखो भाई, चलो भाई यहाँ पर इन्होंने सिंपल फ्रीक्वेंसी, इन्होंने यही फ्रीक्वेंसी यूज़ की है। अरे इन्होंने भाई यही फ्रीक्वेंसी यूज़ की है, one by two pi root के बाई, अरे क्योंकि हम वही यूज़ करेंगे ना जो भाई जो बुक में हमने इस्तेमाल कर रखी है ना, वही यूज़ करेंगे। ओके, ये सी हटा दो, बताओ क्या है हमारे पास। अरे भाई फ्रीक्वेंसी क्या होती है, one by two pi root के by M, isn't it, ठीक है। अच्छा देखो, अगर मान लिया आप इसको वेव नंबर में आप इसको कन्वर्ट करना चाहो, क्या ये, ये तो फ्रीक्वेंसी है, ये, ये तो प्रॉपर क्या है, फ्रीक्वेंसी है। और न्यू क्या होता है बताओ भाई, सी बाई लैम्डा। न्यू क्या आ गया, सी बाई लैम्डा होता है। वन बाई लैम्डा क्या होता है, न्यू बार, सी न्यू बार। यानी अगर आपने हर्ट्ज वाली फ्रीक्वेंसी को किसमें कन्वर्ट करना हो, वेव नंबर वाली में, तो क्या करना पड़ेगा आपको भाई, सी से मल्टीप्लाई। तो याद रखियो भाई, ये क्या होता है, वन बाई टू पाई होता है ना, one by two pi root के बाई म्यू। ये तो कौन सी है, हर्ट्ज वाली फ्रीक्वेंसी। अरे बोलो भाई, ये कौन सी है? अरे मूवी है इश्क वाला लव, अरे क्या हो, है ना, मतलब बोलने में थोड़ा अजीब सा लगता है कि भाई हर्ट्ज वाली फ्रीक्वेंसी, अरे भाई फ्रीक्वेंसी तो हर्ट्ज ही है, पता नहीं था एक ऐसा कुछ मूवी थी आई थिंक, पता नहीं मुझे याद नहीं भाई, ठीक है ओके। तो, तो भाई तो nu is equal to one by two pi root के बाई म्यू। तो, तो अगर मान लिया मुझे न्यू बार निकालना हो तो क्या होगा, तो two one by two pi, तो न्यू बार की टर्म में क्या जाएगा, वो मैंने लिखा था न्यू बार की टर्म में वन बाई टू पाई से रूट के बाई एम या म्यू, ठीक है ओके। तो, तो क्या करो भाई, म्यू यहां पर हमने एम के बजाय बेटर कौन रहता है बताओ, रिड्यूस्ड मास। रिड्यूस्ड मास क्या रहता है भाई, बेटर रहता है, लेकिन हम भाई सिंपल सिग्नल हम क्या यूज कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो न्यू मेरे पास क्या, तो के मेरे पास क्या आ गया, के मेरे पास क्या आ गया बताओ, के मेरे पास क्या आएगा भाई बताओ, के क्या आना चाहिए, टू पाई न्यू और अरे भाई के क्या आना चाहिए मेरे पास? टू पाई न्यू मल्टीप्लाई और क्या कर दिया, रूट क्या आ गया मेरे पास ये, और रूट एम आ गया, स्क्वेयरिंग बहुत साइड करियो, वो तो क्या आ गया, तो के मेरे पास क्या आ गया, four pi square nu square m, ये आ गया मेरे पास। ये के की वैल्यू है कि नहीं? के की वैल्यू यहाँ पुट करो, ये के की वैल्यू कहाँ पुट करो भाई, ऐसे पुट करो के की वैल्यू। बताओ क्या जाएगा मेरे पास, मिटाओ इसको भाई, के की वैल्यू क्या ही है बताइए ना, नहीं thank you भैया, तो कभी बहुत काम की है, ठीक है। तो बताओ भाई, तो यहाँ पर लिखो आप इसको, एक काम करो आप इसको अंदर मल्टीप्लाई भी कर दो भाई, एट पाई स्क्वायर में स्क्वायर नहीं है, इसको अंदर मल्टीप्लाई भी कर लो। मतलब क्या है मेरे पास, क्या है, curly square psi by curly x square plus में क्या आ गया बताओ, eight pi square m E by h square plus eight pi square m E by h square आ गया, इजंट it. और बताओ क्या है मेरे पास, अरे बोलो भाई, इसको मल्टीप्लाई करो और के के को मल्टीप्लाई करो। तो जब यहां पर ये आएगा, पहले ये लिखो eight pi square m h square लिखो, अरे माइनस में क्या आ गया, अरे भाई माइनस में क्या आ गया बताइए आप, बताओ क्या है माइनस में क्या आ गया,
Eight pi square m by h square.
Eight pi square
M by h.
m By h square, ठीक है। और भाई बाई टू भी तो आ गया, और इन टू क्या आ गया, वन बाई टू भी और क्या बताओ, बताओ के क्या है,
Four pi square.
Four pi square nu square m by
नहीं।
बस, और भाई एक्स स्क्वायर आ गया ना, और बाहर क्या आ गया साई। अब ये बताओ आप मुझे, ये तो क्या हो गया, कैंसिल हो गया ना दो भाई, और एम से एम क्या हो गया, नहीं एम क्या हो गया हमारे पास भाई, स्क्वायर हो गया, और ये क्या है, और पाई की पावर क्या है हमारे पास, फोर आ गई, तो क्या मेरे पास बताइए एट, अरे भाई हमने यहाँ पर के की वैल्यू पुट की ना हमने वन बाई टू पर देखो ये पुट कर दिया, ये पुट कर दिया, तो ये मेरे पास आ गया, बताओ क्या आ गया, eight pi square, eight pi की four
M
m square x square by h square, लिखो इसको, क्या है भाई, सिक्सटीन कहाँ से आएगा, हाँ सिक्सटीन आ गया भाई, आ गया ना मेरे पास, वो तो क्या सिक्सटीन M square X square
U square.
और न्यू स्क्वायर भी और क्या है, H square into psi is equal to zero.
H square.
मेरे पास ये आ गया ना भाई, कि नहीं आया? अब आप यहाँ पर देखो, आप मेरे पास यही ना भैया, ये आ गया ना, और चेक कर लो, और चेक करो, ये होंगे ना, ठीक है।
Yes sir.
अब इसको मान लो अल्फा, क्या मान लो इसको भाई, अल्फा, और इस, और बीटा आप क्या मान लो, ध्यान से देखो, आप बीटा क्या मान लो, four pi square M nu, four pi square M nu by H क्या मान लो, अरे भाई four pi nu square M nu क्या मान लो, अरे भाई जो ये पोर्शन था ना, नहीं बात आपको, अरे पहले तो यहां पर तो आपने क्या पुट कर देना है अल्फा, और यहां आपने इसमें से चार pi square M nu by H क्या मान लो बीटा, तो ये क्या हो जाएगा भाई बीटा स्क्वायर एक्स स्क्वायर। तो मेरे पास ये कौन सी क्वेश्चन बन गई भाई बताओ, मेरे पास ये क्वेश्चन यही क्या, बोलो भाई, तो बताओ मेरे पास ये क्वेश्चन ये सिंप्लीफाई होके किस फॉर्म में आ जाएगी बताइए भाई, बताइए क्या है मेरे पास ये curly square plus
Alpha minus
psi is equal to zero. अब इसको आप सॉल्व कर लो भाई, क्या इसको आपने क्या करना है, सॉल्व कर लेना है, ठीक है। तो आपको बताऊं भाई, अच्छा इसको भाई, और एक पैरामीटर है आप, आपने यहाँ पर डिफाइन करना आगे। अब भाई आपने फर्दर Derivation पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको बताऊं, ओके, क्योंकि भाई हमको पता होना चाहिए ना कि भाई हमने Derivation कहाँ तक पढ़ना है, कहाँ तक हमारे काम का है, क्या कि भाई हमको कंसेप्चुअल नॉलेज हो जाए। अब बाकी हालांकि मैंने सा-, सारा सॉल्व कर रखा, आप चेक कर सकते हो। अब यहां पर आगे आप एक पैरामीटर और मानोगे, पता क्या, वाई क्या मानोगे, रूट बीटा एक्स, क्या रूट बीटा एक्स। तो भाई मैं सारे के सारे जो वैल्यूज आई ना वो सारे पहले आप काउंट कर लो। अच्छा ये मैंने क्या मान लिया बताओ, पहले आप बताओ ये मैंने क्या मान लिया है, अल्फा, ये हो गया भाई अल्फा, ये क्या हो गया मेरे पास, अल्फा की वैल्यू है, बीटा क्या हो गया मेरे पास बताओ, बीटा क्या हो गया, बीटा क्या माना था मैंने, four pi square M Nu by h, ये था ना, ये बीटा माना हमने। ओके, और के मैंने के क्या था बताओ, सब कुछ लिख लो थी, बताओ के क्या था,
Four pi.
One by four pi,
One by
sorry अरे के, के की वैल्यू क्या थी,
Four pi.
Four pi Square nu square m.
Square.
भाई मेरे पास एल फाइव पता है मुझे, बीटा पता मुझे क्या पता है। और अब एक पैरामीटर और आपने डिफाइन कर दिया, तो कौन सा, y is equal to root beta x, आ गया ना वो ये, ठीक है। तो ये मैंने भाई पैरामीटर्स डिफाइन किए हैं अभी तक, इजंट it. अरे भाई फिर इसको हम जो सोल्व, तो आप जब ये क्वेश्चन होगी तो ये क्वेश्चन चलेगी किसमें, एक्स में, लेकिन इस पैरामीटर को यूज करने के बाद ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, वाई फंक्शन में। किसमें हो जाएगी भाई, वाई फंक्शन में कन्वर्ट हो जाएगी ना। तो इसको फर्दर सॉल्व करने पर आपके पास पता क्या आएगा, एक्सप्रेशन। अरे भाई इसको सॉल्व करने पर आपके पास क्या आएगा, वेव फंक्शन भी आएगा, साथ में क्या आएगी, एनर्जी। हमने वही मान लिया भाई, अरे भाई एक डायटोमिक ऑसिलेटर या Quantum-Mechanical Oscillator जैसे ऑसिलेट करता है हमें नहीं मालूम, लेकिन उसको ऑसिलेट करने के तरीकों को कोई ना कोई मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जरूर बताएगा। वो एक्सप्रेशन हमको नहीं मालूम, लेकिन मान लिया एक्सप्रेशन क्या है, साई। साई पे क्या लगा है, हैमिल्टोनियन। बोलो भाई हैमिल्टोनियन पुट कर दिया, क्या बन गया मेरे पास, Schrodinger Wave Equation. सॉल्व किया तो मेरे पास, सॉरी सिंप्लीफाई किया, मेरे पास ये बन गई। सेटअप कर लिया आपने। अब इसको सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करने के बाद आपके पास क्या आएगा पता है, वेव फंक्शन भी और एनर्जी भी, वेव फंक्शन भी और एनर्जी भी दोनों आएंगी। पहले देखिए वेव फंक्शन क्या आएगा। इसको सॉल्व करने पर भाई वेव फंक्शन आपके पास आएगा साई वाई डिपेंडेंट। क्या भाई आपको भाई पैरामीटर तो एक्स था, पैरामीटर तो एक्स था, वाई कहां से आ गया मालूम पड़ेगा आपको भाई, साई वाई डिपेंडेंट, ठीक है। और जब आप, जब आप इसको सॉल्व करोगे ना तो बाउंड्री कंडीशंस की वजह से एक डिस्क्रिएट वेरिएबल इसके अंदर अपने आप क्या हो जाएगा, अराइज। उसको मैं क्या बोल रहा हूं, एन। तो साई, अरे सिर्फ वन डी बॉक्स सॉल्व करते हुए एन एक्स नहीं आया था, क्या आया था, तो यहां भी क्या आएगा, डिस्क्रीट वेरिएबल क्या आएगा, तो साई एन वाई डिपेंडेंट, पता क्या आएगा, N N, N normalisation constant, N N क्या है यहां पर, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट, ओके। और क्या आएगा, H N Hermite polynomial Y dependent, और ई की power minus Y square by two. क्या E की power minus y square by two, isn't it. तो ये तो मेरे पास तो क्या आएगा, फंक्शन। अरे भाई इसको सॉल्व करते हुए, इसको सॉल्व करने पर ये तो मेरे पास क्या आएगा, फंक्शन, और साथ में मेरे पास क्या आएगी, एनर्जी। तो पहले मैं देखते हैं एनर्जी क्या आएगी, क्या भाई एनर्जी मेरे पास क्या आएगी। ओके, एक बार आप चेक कर लो यहाँ पर, आपको पता लग जाएगा। देखो चलो पहले मैं एक बारी भाई, तो पहले बारी हम फंक्शन की बात कर लेते हैं, किसकी भाई, पहले मैं एक बारी फंक्शन की बात कर लेते हैं। बताओ लास्ट में आपके पास भाई, बताओ फंक्शन क्या है आपके पास, ध्यान से देखो भाई। अरे भाई ये मेरे पास क्या है, फंक्शन आ गया ना। आपको क्या भाई हमें तो फंक्शन किसकी टर्म में चाहिए था, अरे भाई आप क्या कहोगे, हम, हमको तो फंक्शन किसकी टर्म्स में चाहिए था, एक्स की टर्म में। हमारे पास फंक्शन आया किसमें, वाई की टर्म में। तो हम क्या करें इस फंक्शन का, तो आप इसको भाई एक्स फंक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे, तरीका ये होता है कि पहले आप कोई वाई फंक्शन ड्राइव करोगे, क्या, फिर आपको पता वाई की वैल्यू क्या होती है, उसको फिर आप किसमें कन्वर्ट कर लो इजीली, एस फंक्शन में। पहले तो ये मेरे पास क्या आ गया, वेव फंक्शन आ गया भाई, मेरे पास वेव फंक्शन आया कि नहीं आया भाई। इस वेव फंक्शन से अब, अब आप इसमें एन की वैल्यू वन पुट करोगे, आपके पास क्या जाएगा, डायटोमिक ऑसिलेटर का। भाई यहाँ पर एन तो क्या बताएगा, कोई ऑसिलेटिंग स्टेट को डिफाइन करेगा, और वाई क्या करेगा उसको डिस्क्राइब, इजंट it. तो एन की वैल्यू वन पुट करो, क्या जाएगा आपके पास, बोलो भाई। और बाउंड्री कंडीशंस यहां भी एन की वैल्यू पता कहां से परमिट करती है, जीरो से, क्योंकि जीरो पुट करने पर ये फंक्शन कोलैप्स नहीं करता। तो एन की वैल्यू मिनिमम वैल्यू यहां पर कौन सी होती है पता है? अरे भाई फंक्शन मेरे पास ये आया, इसमें एक तो क्या था कॉन्टिन्यूस वेरिएबल वाई, और एक इसमें क्या है डिसकॉन्टिन्यूस वेरिएबल एन, जहां पर एन की वैल्यू क्या है zero one two three four five and so on. तो एन की वैल्यू पहले, पहले जीरो पुट करो और क्या पता कर लो पहली वाइब्रेशनल स्टेट। बताओ क्या आएगी मेरे पास, पहली वाइब्रेशनल स्टेट लिख के दिखाओ, साई जीरो वाई डिपेंडेंट ही बनाओ, बताओ क्या आएगी मेरे पास, एन जीरो, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट क्या होगा एन जीरो। एन कैसे निकालते हैं आपको बताएंगे। अच्छा मुझे काम करते हैं, एन का भी मैं आपको फॉर्मूला निकालना बताता हूं भाई कि एन का फॉर्मूला कैसे निकलेगा, ठीक है। अगर आप इस, क्योंकि भैया आप यहाँ पर एन अभी तक क्या अननोन है ना, आप ये फंक्शन क्या डायटोमिक ऑसिलेटर की ऑसिलेटिंग स्टेट्स को पूरी तरह बताता है ना, तो इसके स्क्वायर का integration over the whole configuration space क्या बताएगा, कंप्लीट प्रोबेबिलिटी, वो कितनी होती है वन। तो अगर मैं इस फंक्शन का स्क्वायर करके इंटीग्रेट कर दूं माइनस इनफाइनाइट टू plus infinite, isn't it. तो बताओ मेरे पास क्या आना चाहिए? वन आना चाहिए ना भाई। अरे बोलो, आप इसको यहाँ से चेक कर सकते हो। बताओ, देखो देखो, बताओ मैंने क्या किया। ये फंक्शन क्या बताएगा पूरी तरह से। पहली बात तो भाई ये क्या है, एन एन, ये क्या है, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट। यहाँ पर फंक्शन कौन सा दे रखा है, वाई डिपेंडेंट था ना भाई, ये इसको बोलते हैं हार्मिट पॉलिनोमियल। ये मैंने कौन सा लिख लिया बताओ, एक्स डिपेंडेंट में कन्वर्ट कर लिया। और भाई आप ये बताओ यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है, वाई स्क्वायर, तो वाई क्या होता है, रूट बीटा एक्स, तो रूट बीटा एक्स यहाँ पुट करिए क्या हो जाएगा, बीटा एक्स स्क्वायर, क्या हो जाएगा, बीटा एक्स स्क्वायर। तो क्या बन गया मेरे पास ये, ए की power minus beta x square by two बन गया ना। स्क्वायर करो, क्या करो, इक्वल्स टू वन, इंटीग्रेट कर लिया इसको, मेरे पास ये आ गया, आ गया ना मेरे पास ये। अरे बोलो भाई, अब इसमें एन एन के अलावा हर चीज क्या करो, दूसरी साइड फेंक दो, तो एन एन का एक्सप्रेशन बताओ मेरे पास क्या आ गया। तो मेरे पास भाई नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट की वैल्यू भी आ गई। बताओ क्या, याद कर लो इसको, रूट बीटा क्या है बताइए, मेरे पास ये क्या है बताओ। अरे भाई तो एन एन की वैल्यू क्या आई मेरे पास, रूट बीटा बाई टू की power n, n factorial root pi, और सारे की पावर एक बटा दो, यह है ना मेरे पास। यानी मैं किसी भी स्टेट का नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट इजीली कैलकुलेट कर सकता हूं, इजंट it. तो मेरे ख्याल से आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ओके, तो मैं आपको, आपको कह रहा हूं भाई, तो देखो हमारे पास हर चीज़ फिलहाल, फिलहाल हमारे पास क्या है भाई, सारी चीज़ें हैं। हमने बताओ जस्ट क्या करना है, पहले पे काम करो भाई। ये हमारे पास क्या है भाई, वेव फंक्शन आ गया ना हमारे पास। वेव फंक्शन में आपको हर चीज़ निकालनी आती है। एन एन इससे आएगा आपको, वेव फंक्शन में एन एन क्या होता है, ये रहा एन एन दिखाई देगा भाई। वेव फंक्शन में एच एन क्या होता है, वेव फंक्शन में एच एन क्या होता है, एच एन को बोलते हैं हार्मिट पॉलिनोमियल। और इसकी वैल्यू देखिए आप, बताओ क्या होती है। अरे बोलो भाई, हार्मिट पॉलिनोमियल कैसे निकलता है, एच एन वाई क्या होता है, माइनस वन की पावर एन क्या होता है बताओ। अरे एच एन वाई क्या होता है बताओ, माइनस वन की पावर एन है, और क्या बताओ, ई की पावर माइनस, ई की पावर क्या है, ई की पावर वाई स्क्वायर, ई की पावर है वाई स्क्वायर।
और ई की पावर क्या है, वाई स्क्वायर, और क्या है D N by D Y के, और ई की पावर क्या है, माइनस वाई स्क्वायर। तो ये बताओ मेरे पास किसकी वैल्यू है हार्मिट पॉलिनोमियल की। ये मेरे पास क्या है, देखो आपको इस फंक्शन में हर चीज मालूम है। इस, अरे भैया आपके पास क्या है, ये क्वांटम ऑसिलेटर की सभी स्टेट्स को बताने वाला क्या है, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन। इसमें आपके पास हर चीज फिलहाल बताओ कैसे, एन एन यहां से आ जाएगा, एच एन यहां से आ जाएगा वाई की टर्म में आ जाएगा ना, और भाई वाई आपको पता है, वाई फिर पुट कर दो क्या बना, क्या बन जाएगा। अब मैं आपको एक बारी पहला फंक्शन डिराइव करके बताता हूँ भाई, पहला फंक्शन कैसे आएगा। आपने बताओ, आपने बताओ क्या निकालना है, साई जीरो वाई निकालना है ना भाई। आपने ग्राउंड, अरे भैया आपने वी जीरो लेवल जो Harmonic Oscillator क्या होती है, अरे we zero state, we zero, उसको आमतौर पर क्या बोल देते हैं, we zero. बोलो भाई साई जीरो स्टेट आप ड्राइव करो, क्या होगा, यहां पर आप क्या पुट करो, हमें क्या चाहिए, जीरो ऑर्डर का नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट, यानी कि एन जीरो चाहिए मुझे। एन जीरो मैं कहां से निकाल लूंगा, यहां जीरो पुट करो आ जाएगा। अरे बोलो भाई एन जीरो आ जाएगा, मल्टीप्लाई किससे करना है, एच एन वाई से, लेकिन एच एन जीरो, एन की वैल्यू क्या पुट करो, तो एच जीरो निकालियो वाई डिपेंडेंट, बताओ क्या आएगा, माइनस वन की पावर क्या रखो, जीरो, ई की पावर वाई स्क्वायर, और डी एन कितना है, एन कितना है भाई, जीरो, तो डी की power zero by D Y की पावर जीरो, ई की पावर माइनस वाई स्क्वायर। अच्छा डी बाई डी वाई का मतलब क्या होगा, एक बार डेरिवेटिव, तो D zero by D Y zero क्या होगा, नो डेरिवेटिव। क्या कि भाई ई की पावर वाई स्क्वायर है तो नो डेरिवेटिव, इसका मतलब हमने इसको डेरिवेटिव करना ही नहीं। तो क्या है मेरे पास, ई की माइनस वाई स्क्वायर आ गया, और ये क्या है, ई की वाई स्क्वायर क्या आ गया मेरे पास, माइनस वन की पावर जीरो। अरे भाई यहाँ पर एन की वैल्यू एक पुट कर दो, जस्ट सोल्व कर लो इसको, क्या आ गया मेरे पास, माइनस वन की पावर जीरो, ये क्या आ गया, ई की पावर वाई स्क्वायर, और इनको मल्टीप्लाई करियो भाई, पावर जुड़ जाएंगी ना, माइनस वाई स्क्वायर क्या आ गया मेरे पास बताओ, माइनस वन की पावर जीरो क्या होता है, वन, ये y square minus y square क्या होता है, जीरो, ई की पावर जीरो क्या आ गया, वन, वन इंटू वन क्या आ गया, वन। तो मेरे पास जीरो ऑर्डर का हार्मिट पॉलिनोमियल वाई डिपेंडेंट क्या आ गया। अब इसमें वाई आए नहीं कहीं, तो वाई को इसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, तो क्या आ गया मेरे पास, तो एन जीरो इंटू एक, और प्रॉपर लिखो आप, तो यहां पर क्या लिखो, जीरो, जीरो फैक्टोरियल क्या होता है, अरे भाई जीरो फैक्टोरियल क्या होता है, टू की पावर जीरो क्या हो गया, वन, जीरो फैक्टोरियल वन हो गया, तो रूट बीटा बटे रूट पाई, ये क्या हो गया मेरे पास, ये मेरे पास क्या आ गया, अरे भाई मेरे पास ये क्या आ गया बताओ, रूट बीटा बाई पाई, तो मेरे पास क्या आ गया, अरे भाई रूट बीटा पाई तो मेरे पास क्या आ गया, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट, इंटू एक क्या आ गया, हर्मिट पॉलिनोमियल आ गया ना। और मैं वाई वाला फंक्शन निकाल रहा हूँ, वो क्या रहेगा, सामने क्या रहेगा, ई की power minus y square by two. अब वाई पुट करियो, इसको एक्स वाले फंक्शन में कन्वर्ट करो, एक्स वाला फंक्शन क्या हो जाएगा बताओ भाई, बताओ क्या हो जाएगा, बीटा बाई पाई की पावर एक बटा चार इंटू एक इंटू ई की power minus beta x square by two. ये मेरे पास क्या आ गया बताओ भाई, पहला मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, इजंट इट। ये भाई आपके पास क्या आ गया, ये नहीं आप जो पढ़ते हो स्पेक्ट्रो में वी जीरो लेवल, ये वी जीरो स्टेट को बताने वाला क्या मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, यानी कि इस, ये क्या है भाई, इसके वाइब्रेट करने के पहले तरीके को बताने वाला mathematical expression, ground vibration state का क्या है, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन। आसान है मुश्किल ये? सिमिलरली बताओ आप क्या कर सकते हो अब, अब सिमिलरली बताओ आप क्या निकालोगे, अरे बोलो भाई और बताओ। तो पहले क्या निकालना आपने, वाई वाला फंक्शन, इसके जरिए फिर से किसमें कन्वर्ट कर लो, एक्स वाले फंक्शन में, इजंट इट। अगला वाई, वाई वाला फंक्शन निकालो, बताओ क्या आएगा, साई वन निकालो, वी वन स्टेट निकालो, वी वन स्टेट निकालो फटाफट, बताओ क्या आएगा। अरे भाई वी वन स्टेट निकालो, बताओ, अरे भाई वी वन स्टेट निकालियो, बताओ क्या आएगा मेरे पास। अरे भाई यहां पर क्या पुट कर दो, एन वन, एन वन निकाल लोगे कहां से, यहां से एन वन आ जाएगा, यहां पुट कर देंगे, ओके इन टू करियो भाई। अच्छा हमने क्या करना फिर, हर्मिट पॉलिनोमियल कौन सा, एच वन वाई, यहां पर एन क्या पुट कर दो, एक। बताओ एच वन वाई क्या होगा, माइनस वन की पावर एक, ई की पावर वाई स्क्वायर, और एन कितना है एक, तो D Y by D Y D Y किसका, ई की वाई स्क्वायर का माइनस का, है ना। सॉल्व करो इसको, माइनस वन इंटू ई की वाई स्क्वायर और ई की यू मान लो इसको, क्या मान लो, तो ई की, तो पहले करो पावर करो पावर का, तो माइनस वाई स्क्वायर क्या होता है, माइनस टू वाई, अरे भाई माइनस टू वाई आ गया, और इसका एज इट इज ई की माइनस वाई स्क्वायर। सॉल्व करिए इसको, क्या है मेरे पास, प्लस का होगा ना। अच्छा ई की माइनस वाई स्क्वायर, ई की प्लस वाई स्क्वायर, ई की माइनस वाई स्क्वायर, जब मल्टीप्लाई होंगे पावर जुड़ेंगी, क्या आ जाएगा, ई की पावर जीरो हो जाएगा, वन, ये क्या आ गया, तो टू वाई आ गया मेरे पास, तो क्या आ गया, N one into two Y into E की power minus y square by two. नहीं आया ना आपको समझ? अरे बोलो भाई, जब आपके पास एक बार ही फंक्शन किसमें आ गया, Y की टर्म में आ गया। अब तो बेटा एक्स की टर्म इस फंक्शन में कैसे, कैसे लिखूं बताओ क्या, साई वन एक्स लिखो, बताओ क्या आ गया, N one into two into root beta x into e की power minus beta x square by two. Convert हो तो गया, हमको ये तो चाहिए था भाई। तो ये क्या है, उस Harmonic Oscillator के क्वांटम वर्ल्ड में ऑसिलेट करने का दूसरा तरीका, इजंट it? क्या आप ऐसे भाई सारे तरीके आप, आप निकाल सकते हो क्या, क्या नहीं आएँगे? तो बताओ, बस पाँच मिनट करेगा भाई। ये बताओ क्या अंदर है, ये बताओ क्या है, एच जीरो, ये कौन सा बताओ भाई? अरे भाई जीरो ऑर्डर का हर्मिट पॉलिनोमियल, ये कौन सा हमारा एच वन देखिए क्या है हमारे पास, टू वाई, एच टू मेरे पास क्या है, ध्यान से देखो, फोर वाई स्क्वायर बाई, नहीं है ना आपको में माइनस टू। अब ये टेबल देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बोलो भाई, यहां पर अल्फा बाई बीटा का रेशियो दे रखा है क्या, वन, तो एक क्वांटम नंबर जो है एन, वो बताओ कैसे आता भाई? अरे भाई आप अल्फा बाई बीटा का रेशियो क्या होगा, वन थ्री फाइव सेवन ये होना है उनके लिए। और एन क्या होगा बताओ भाई, जीरो वन, फिलहाल आप एन मान लो, एन बताओ क्या है, जीरो है, तो यहां मैंने क्या लिखा बताओ पहले, अरे भाई पहले बताओ हर्मिट पॉलिनोमियल क्या आएगा, वन। फंक्शन क्या बनेगा वाई की टर्म में, ये बनेगा, वाई को फिर किससे रिप्लेस कर दो, रूट बीटा एक्स से, ये बन जाएगा। अब इसकी टिपिकल फॉर्म देखो आप। अब टिपिकल फॉर्म का मतलब क्या होता है, अब मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं, जैसे आपने Hydrogen Atom के फंक्शन लिखे थे क्या, वैसे ही आप किसके फंक्शन लिख सकते हो पता है, बताओ, बोलो भाई, वैसे ही आप किसके फंक्शन लिख सकते हो पता है, बोलो भाई, Harmonic Oscillator के। इसको आप चेक करियो भाई, मैं भी लिखता हूं। आप, आप मुझे बताओ मैंने कौन सा फंक्शन लिखना है बताओ, साई जीरो लिखूं क्या, साई जीरो लिखूं क्या? मैं लिखूंगा अल्फा वन एक्स की पावर जीरो, मतलब जो यहां पर होगा ना, जो एन होगा, जो एन होगा एक्स की मिनिमम पावर वही इन्वॉल्व होगी। यहां पर, यहां पर एन क्या यूज किया आपने, तो अल्फा वन एक्स की पावर जीरो, नहीं है ना आपको समझ में, इन टू ई की power minus alpha two x, ऐसी फॉर्म आएगी, चेक करो। चलो मैं भैया, मैं एक दो और लिखता हूँ फंक्शन, ठीक, ठीक है ना, मैं एक दो फंक्शन और लिख देता हूँ और बताओ। अब बताओ साई टू लिखूं, साई टू, साई टू लिखता हूँ मैं, एल अल्फा वन एक्स की पावर वन, सॉरी नहीं अरे वन लिख रहा था, वन एक्स की पावर वन, लेकिन यहाँ पर आपने पावर बढ़ानी नहीं है। क्या भाई बढ़ानी तो है, लेकिन यहाँ पर जैसे Hydrogen Atom में क्या था, आप एक्स की मिनिमम पावर यूज कर लिया करते, आर की मिनिमम पावर, और उसको क्या किया करते, एक एक बढ़ाया करते ना भाई। यहाँ पर दो दो बढ़ानी है, ना बढ़े तो नहीं बढ़ानी, फिर नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? अरे बोलो भाई। तो यहाँ पर क्या एक्स की पावर वन आ गया ना, अरे बोलो भाई, ए की power minus alpha two x, ये आ गया मेरे पास। नहीं बात आपको पहले पड़ी? अरे बोलो भाई, साई जीरो में क्या आएँगी एक टर्म, साई में क्या है मेरे पास एक टर्म आ गई यहाँ पर, इजंट it. अब बताओ साई टू लिखो, साई टू, आप साई टू लिखो भाई, बताओ क्या हो जाएगा। मतलब मैं आपको बताऊँ होगा क्या कि आपने पावर यहाँ पर बल्कि बढ़ानी नहीं, आपने पावर क्या करनी है, घटानी है। आपने यहाँ पर पावर क्या करनी है भाई, घटानी है, और दो दो घटानी है। अब जीरो से दो घटेगा बताओ कहाँ जाएगी, कहीं पर भी नहीं। एक से दो घटेगा आप कहाँ पहुँच जाओगे, माइनस में, और दो से घट के भाई हम आ सकते हैं ना जीरो, तो बताओ क्या है, अल्फा वन एक्स की power two minus alpha two x की पावर जीरो, ई की power minus alpha three x, क्या
Exponential.
हाँ एक्स स्क्वायर। बात आपको पहले पड़ गई भाई। और मैं कहूँ भाई अब बताओ साई थ्री लिख के दिखाओ, साई थ्री बताओ क्या होगा, एक्स की पावर तीन से शुरू करो और दो दो घटा पावर, अल्फा वन एक्स की cube minus alpha two x की वन, और कम और कम क्या भाई तुम नेगेटिव में पहुँच जाएँगे, और पॉसिबल नहीं है। ई की power minus alpha three x square F F, नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? और चेक करिए हुए आप कि ऐसी फॉर्म आ रही इनकी, ध्यान से देखो आप, बताओ भाई, देखो एक्स की टू एक्स की जीरो, तो साई टू में कहाँ से शुरू होंगे बताओ? अरे भाई साई टू में क्या होगा, एक्स की पावर टू और एक्स की पावर जीरो, एक्स की पावर थ्री, और साई थ्री में क्या हो गया? नहीं बात आपको पहले पड़ी ना, नहीं आपको समझ आया? चलो मैं एक फंक्शन आपको भाई लिख के बताता हूँ, और फंक्शन एक बात नहीं, बात नहीं भाई। अच्छा काम करो आप, मैं कह रहा हूँ आप एक काम करो भाई, साई सिक्स लिख के दिखाओ क्या, तो बहुत सिंपल है। क्या करना है, एक्स की पावर छह से शुरू करना है, दो दो पावर कम करनी है, क्या हो जाएगा अल्फा वन एक्स की सिक्स माइनस और alternate sign alpha two x की four plus alpha three x की two minus alpha four x की जीरो, बन गया प्री एक्सपोनेंशियल पार्ट। और इनटू ई की पावर इनटू ये ई की power minus alpha five x square, बन तो गया। नहीं बात आपको पहले पड़ी भाई, मतलब यहां पर क्या करना है, यहां पर आपने x की मैक्सिमम पावर कौन वहां पर था ना, जिसे आप टिपिकल फंक्शन भाई रेडियल फंक्शन के लिए, के लिए आप लिखते थे कि जो L की वैल्यू होती थी वो R की मिनिमम पावर आप यूज किया करते प्री एक्सपोनेंशियल पार्ट में। यहाँ पर क्या होता है, जो n की वैल्यू होती है वो आपने maximum value maximum power use करनी है x की प्री एक्सपोनेंशियल पार्ट में, और दो दो वैल्यू घटानी है फिर। नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? तो सारे के सारे तो आप भाई, तो आप शक्ल देख के ये मालूम कर सकते हो भाई कि किसका ट्रायल फंक्शन है, सॉरी किसका फंक्शन है, वेव फंक्शन है, कौन से स्टेट का। नहीं आपको समझ में, आप चेक करो, ये बता कौन सा है, साई थ्री, वो तो साई थ्री कैसा आना चाहिए? अरे भाई साई थ्री का ये तो क्या आ गया हमारा हर्मिट पॉलिनोमियल। इसको फिर कहां पुट कर दो, यहां पुट कर दोगे तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा। अब इस एन थ्री को अंदर मल्टीप्लाई करियो, एन थ्री है क्या एक कांस्टेंट, ये कांस्टेंट अंदर मल्टीप्लाई हो गया, हो गया ना मल्टीप्लाई, तो क्या होगा अनदर कांस्टेंट अल्फा वन। और एन थ्री जब बारह रूट बीटा से मल्टीप्लाई होगा तो क्या बन गया हमारे पास, अरे जब भाई एन थ्री बारह रूट बीटा से मल्टीप्लाई होगा तो क्या बन जाएगा अल्फा टू, बन तो गया इसी फॉर्म में ये। भाई क्या आपको ये फंक्शन नहीं लिखने आए क्या? फिर खाना खा के नहीं आते? मैं इंटरमिटेंट फास्टिंग पे हूं तब भी इतना भाई लाउडली बोल रहा हूं, ठीक है ओके। अब भाई तो आपको फंक्शन आगे निकलना, और ये बताओ क्या यहां से आप क्या निकाल सकते हो, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट। अरे भाई ये वैल्यू ये रही। अच्छा आपने एक बात देखी, आपने एक बात गौर की कि जो, जो भाई नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट थे वन डी बॉक्स में वो सारे क्या थे, सेम सभी स्टेट के लिए, वन डी बॉक्स की सभी स्टेट्स के लिए नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट क्या होते थे, रूट टू बाई ए, है ना। लेकिन याद रखो भाई Harmonic Oscillator का नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट क्या होता है बताओ। देखो भाई स्टेट के ऊपर क्या करता है, डिपेंड करता है। ध्यान से देखो, एन जीरो कौन सा है, ये वाला, एन वन कौन सा है, ये वाला, बढ़ रहा है, सॉरी ये चेंज नहीं हो रहा क्या, क्या भाई इसकी वैल्यू चेंज नहीं हो रही क्या? इजंट it? तो आप इन्हें आपसे वही कंपेयर, आपसे वही ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताओ पांचवी, बताओ भाई पांचवी स्टेट का, पांचवी, पांचवी वाइब्रेशनल स्टेट का नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट और चौथी वाइब्रेशनल स्टेट का नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट, उनका रेशियो क्या होगा? या पांचवी का नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट तीसरी के नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट से कितने गुना ज्यादा या कम होएगा? तो एन फाइव एन थ्री निकाल के उनका क्या, उनका क्या कर लिया आपस में डिवाइड कर लियो, रेशियो निकाल लियो। बात आपको पहले पड़ रही है? ओके, अब आप देखो भाई, अब हम देखते हैं आइगन वैल्यूज। क्या आइगन वैल्यूज? अब आप ये बताएं, मैं आपको बताऊं भाई, जब आपने ये क्वेश्चन सॉल्व की थी ना, मिटा दे इसको, आपने कितने कांस्टेंट माने थे बताओ? अल्फा और बीटा आपने भाई दो कांस्टेंट नहीं माने थे क्या? और फिर आपने क्या सॉल्व की थी? Schrodinger wave equation. तो जब आप श्रोडिंजर इक्वेशन सॉल्व करते हो ना इसके लिए, तो बाउंड्री कंडीशन पता है कब सेटिस्फाई होती है? मतलब आगे आगे उसमें, उसमें शो कर रखा हमने, जब alpha by beta two n plus one के बराबर होगा। क्या? अरे भाई जो अल्फा था ना ये, और जो क्या था ये बीटा, ये जब क्या होगा बताओ भाई, टू एन प्लस वन के बराबर होता तभी क्या होती है बाउंड्री कंडीशन, क्या होती है, यानी फंक्शन क्या रहता है, जब इस अल्फा और बीटा की वैल्यू का ratio two n plus one होता है ना, तभी बताओ क्या होता है, फंक्शन क्या रहता है, सिंगल वैल्यूड, कॉन्टिन्यूस और फाइनाइट। और जहां पर एन क्या है, zero one two three four five and so on. तो अगर मैं अल्फा की वैल्यू यहां से उठा के यहां पुट कर दूं और बीटा की वैल्यू वहां से उठा के यहां पुट कर दूं, अरे बोलो भाई, तो मेरे पास क्या आ जाएगा बताओ? ऊपर तुम क्या, ऊपर तुम बताओ मैं क्या पुट कर दूंगा, eight pi square M E by H square, और ये क्या हो जाएगा, पलट जाएगा, तो क्या four pi square M nu by H is equal to two n plus one आ जाएगा। अब यहां ई के अलावा काट पीट के भाई उस साइड फेंक दोगे, अरे भाई क्या हो गया ये ना, अरे तो उल्टा होगा भाई, फ्लिप किया था मैंने, फ्लिप हुआ नहीं है, H upon four pi square M nu, ठीक है। तो भैया इसको काट पीट के जो भी बने आपका, ठीक है ना बात, अरे बोलो भाई, इसको आप उस साइड फेंक दोगे ना काट पीट के जो भी बनेगा आपका, क्या नहीं आएगा, सोल्व कर लोगे इसको भाई। तो पता है ये किसके बराबर आएगा आपका, आपका भाई बताओ। तो ई के अलावा हर चीज को उस साइड फेंक दियो तो पता क्या बनेगा आपके पास, ये बनेगा एन प्लस हाफ, क्या बनेगा H nu. इसको आप बेशक सोल्व कर लियो, क्या बनेगा आपके पास ये देखो। अरे भाई मैंने सारों साइड फेंक दिया, ये ये चार था, चार से भी आठ कटेगा, पता होगा ना आपको भाई। अरे भाई मैंने पुट कर दिया ई एन के अलावा हर चीज मैंने वहां फेंक दी, बताओ क्या बन गया। अब आप समझे जो आप पढ़ते हो अरे बीएससी में कि V plus half H nu क्या होती है एनर्जी, वो मालूम पड़ी कहाँ से मालूम, मालूम पड़ी हमको भाई, वो से यहाँ से आई थी, क्योंकि यूजुअली एन यहाँ पर जो सिंबल है इनको इस क्वांटम नंबर का, इसको एन की वजह कई बारी वी से भी रिप्रेजेंट कर देते हैं। स्पेक्ट्रो की बुक्स में मोस्टली इसको वी यूज करते हैं इस सिंबल को। अरे भाई जो ये डिस्क्रीट वेरिएबल है इसको स्पेक्ट्रो की बुक में क्या यूज कर लेते हैं, वी, और क्वांटम की बुक्स में क्या यूज कर लेते हैं इसको, चीज वही है एग्जैक्टली, एग्जैक्टली सेम चीज है। मतलब आपको पहले पड़ गई तो, तो क्या है मेरे पास एनर्जी क्या आई, मेरे पास एनर्जी क्या आई वही जाएगी फॉर्मूला। तो बताओ भाई आपके पास वेव फंक्शन तो आया ही आया, साथ में क्या है आपके पास एनर्जी। अब आप यहां पर एन की वैल्यू क्या अलाउड होती है, जीरो, बोलो भाई। तो एनर्जी आ गई फॉर्मूला, वेव, वेव फंक्शन आ गया, एनर्जी आ गई। अब एन की वैल्यू पुट करते जाओ, आपके पास क्या आती जाएंगी, तो बताओ, तो जीरो पॉइंट एनर्जी बताओ क्या आएगी हमारे पास, ई जीरो कौन सी आएगी मेरे पास, एच न्यू बाई टू आएगी ना, बताओ और बताओ और क्या आएगी बताओ, ई वन क्या आएगी, three by two H nu, लेकिन ये जूल में आएंगे क्या ये, ये ध्यान रखियो भाई किसमें आएगी मेरे पास, जूल में आएंगी, जूल में। ओके, तो क्या आएगी मेरे पास, H nu by two, zero put किया। अच्छा जीरो पुट करने पर क्या ग्राउंड स्टेट की एनर्जी जीरो होगी क्या, नहीं, नॉन जीरो आई ना। तो अगर ग्राउंड स्टेट के पास क्या हो, नॉन जीरो एनर्जी, क्या बोलते हैं उसको, तो हमने देखा कि vibrational energy can not be removed completely. नहीं बात आपको पहले पड़ गया भाई। तो जीरो पॉइंट एनर्जी क्या आएगी मेरे पास, एच न्यू बाई टू, अगली कौन सी आ गई थ्री बाई टू एच न्यू, अगली कौन सी आ गई फाइव बाई टू, अगली कौन सी आ गई, एक तो ये आ गया भाई एक्सप्रेशन, एनर्जी एक्सप्रेशन आ गया आपके पास। अच्छा कई बार भाई ये नहीं लिखा होता, कई बार यहाँ पर ओमेगा ही लिखा होता है ना, ओमेगा ही, वो क्यों लिखा होता है, क्योंकि ये एनर्जी किसमें आएगी आपकी, अरे भाई एच न्यू की मल्टीप्लाई क्या होती है, जूल होती होगी, तो ये एनर्जी जूल में है। अगर मैं इसे कन्वर्ट करना चाहूं किसमें बताओ, अच्छा E is equal to H nu होता है ना वैसे, अरे अब न्यू क्या होता है बताओ, सी बाई लैम्डा, तो वन बाई लैम्डा क्या होता है, न्यू बार। तो न्यू बार कैसे आती है बताओ, जूल की एनर्जी भाग में एच सी, यानी जूल की एनर्जी को एच सी से भाग कर दो, क्या बन जाएगी, सेंटीमीटर इनवर्स वाली एनर्जी। नहीं बेटा आपको सागरिका, तो बताओ, यानी कि अगर मेरे पास एनर्जी जूल में ही है तो अगर मुझे इसे किसी किसमें कन्वर्ट करना हो, सेंटीमीटर इनवर्स में, तो ई को आप कैसे रिप्लेस कर लो, अरे दोनों साइड किससे भाग कर दो, एच सी से, इजंट it. इसको किससे भाग करो, एच सी से, नहीं आना आपको समझ में। और ये बताओ क्या है, एक तो चलो ये हो गया, तो ई इज इक्वल टू, अरे भाई E by H C is equal to N plus half H nu था, इसको लिखो पहले एच सी बाई लैम्डा। अभी भी ये क्या है, एच न्यू ही है, अभी भी क्या है ये, और वन बाई लैम्डा को क्या लिखो, न्यू बार। अभी भी क्या है ये एनर्जी है, लेकिन अब इसे किससे भाग करो, एच सी से। तो एच सी से एच सी क्या हो गया, कैंसिल, और ई बाई एच सी क्या होता है, हमको पता न्यू बार होता है भाई। तो न्यू बार में एनर्जी बताओ किसमें आएगी, N plus half nu bar. लेकिन भाई ये इसको फिर ये दिखाने के लिए इसको ये वेव नंबर में है, इसको ऐसे जो रिप्रेजेंट कर देते हैं, पता हो ना आपने कई बारी। अरे बोलो भाई कि वेव नंबर की एनर्जी है, कौन सी एनर्जी है, वेव नंबर की। और इसको फिर भाई न्यू बार क्योंकि थोड़ा अजीब सा लगता है, इसको फिर क्या यूज कर लेते हैं सिंपली ओमेगा ई या ओमेगा ई बार। नहीं बात आपको पहले पड़ गया भाई। तो दोनों फॉर्मूले एक ही होते हैं। ये किसमें होता है, जूल में, ये किसमें होता है, सेंटीमीटर इनवर्स में, इजंट it. अब हम क्या पढ़ते हैं, Energy Level Diagram for linear harmonic oscillator. देखो आप ये बताओ कि आपके पास जो फंक्शन आया था साइलेंस भाई, देखो अब आपने ये देखना है कि भाई एक तरह से जो इसकी जो स्टेट्स होंगे ना वो आपको कैसे नजर आएंगी, ये भी आपके, आपके दिमाग में होना चाहिए। ओके, तो आप ये बताएं कि वेव फंक्शन हमारे पास बताओ कैसा आया था, बोलो भाई क्या था हमारे पास, साई, अरे भाई साई एन वाई डिपेंडेंट, ये बताओ हमारे पास क्या आया था, ये हमारे पास आया था, चलो इसको मैं एक्स डिपेंडेंट ही बोल देता हूं, क्या एक्स डिपेंडेंट, बताओ क्या आया था मेरे पास, ये, ये आ गया था एन एन यानी कि normalisation constant into H N Hermite polynomial आप एक्स वाला लिख लियो, ओके, और इनटू क्या था मेरे पास, ई power minus beta x square by two, ये हमारे पास आया था वेव फंक्शन। और हमारे पास एनर्जी फॉर्मूला क्या था, E N is equal to N plus half और एच न्यू, ये जूल में भाई है ना। तो वेव फंक्शन है हमारे साथ, हमारे पास साथ में क्या थी भाई एनर्जी। अब अगर मैं यहां पर भाई क्या बनाना चाहूं, Energy Level Diagram, तो मुझे क्या करना पड़ेगा बताओ भाई। बस सिंपल सी बात है, बाउंड्री कंडीशन ने एन की वैल्यू बताओ क्या परमिट कर रखी है, zero one two three four five and so on. तो आप इसके अंदर क्या करो बताओ भाई, एक बार एन की वैल्यू जीरो, आप वर्टिकली रखें इसको, बताओ भाई हम क्या करेंगे यहां पर, देखो आपने यहां पर एन की वैल्यू जीरो पुट की, हमारे पास क्या जाएगा बोलो भाई, Psi zero, isn't it. और ये बताओ हमारे पास क्या जाएगा, बताओ, बताओ भाई बताओ। और एन के लिए जीरो पुट की साई जीरो आ जाएगा यहाँ पर, और वहाँ पुट की तो भाई एच न्यू बाई टू। तो हम क्या बोलेंगे, मान लिया ये एनर्जी कौन सी है, एच न्यू बाई टू। फिर बताओ कौन सी आएगी हमारे पास, वन पुट करियो, बोलो भाई three by two H nu. Next बताओ हमारे पास क्या आएगी, five by two H nu. Similar next क्या आएगी, seven by two H nu. तो आपने एक बात देखी, तो कोई आपसे ये पूछ ले तो आपने बताओ आपको यहाँ पर वही इमीडिएट आप यहाँ पर क्या कंक्लूड कर पा रहे हो इसके Energy Level Diagram से, इसके Energy Level Diagram, डायग्राम से आप भाई इमीडिएटली क्या इंफॉर्मेशन आप कंक्लूड कर सकते हो, बताइए। पहली बात तो ये कि भाई energy levels of quantum oscillator are quantized. क्या है भाई क्वांटाइज्ड, इजंट इट। अरे भाई हर एक एनर्जी अलाउड नहीं है, कुछ खास एनर्जीज ही क्या है अलाउड है, इजंट इट। दूसरा बताओ भाई इमीडिएट ऑब्जर्वेशन हमारा क्या है, हमारा दूसरा इमीडिएट ऑब्जर्वेशन क्या है कि भाई इसके पास एक मिनिमम एनर्जी होती है, बताओ कौन सी, एच न्यू बाई टू। इसको हम क्या बोलेंगे, जीरो पॉइंट एनर्जी। देखो Classical Oscillator की एनर्जी बताओ क्या होती थी, बताओ भाई क्या होती थी, वन बाई टू के एक्स स्क्वायर थी ना हमारे पास। हमारे पास Classical Oscillator की एनर्जी क्या थी, वन बाई टू के एक्स स्क्वायर। यहां पर आपने एक्स जीरो पुट किया तो एनर्जी क्या हो जाएगी इसकी, जीरो। यानी Classical Oscillator की एनर्जी जीरो भी हो सकती थी, लेकिन क्वांटम ऑसिलेटर के पास एक मिनिमम एनर्जी होएगी। तो हमको पता लगा भाई कि क्वांटम ऑसिलेटर की एनर्जी को पूरी तरह से खत्म नहीं कर सकते, Classical Oscillator की एनर्जी खत्म कर सकते, इजंट इट। दूसरा बताओ आपने क्या देखा, एनर्जी लेवल क्या है इसके, क्वांटाइज्ड है, इजंट इट। अरे बोलो भाई, ठीक है, ये दो यहां से हमें क्या मिलते हैं, इमीडिएट, बोलो भाई ऑब्जर्वेशंस, ओके। और आपको भाई अगर ये स्टेट तैयार करनी हो कि भाई ये क्या बोलते हैं इस स्टेट के लिए फंक्शन कौन सा आएगा, बोलो भाई, तो यहां पर आपने क्या पुट कर देना है, बोलो भाई, यहां पर आपने क्या पुट कर देना है, एन। तो एन नॉट, एन नॉट मतलब क्या हो जाएगा हमारे पास, एन एन का जो फॉर्मूला आप यहां पर देखो, मान लो मुझे फंक्शन लिखना है तो बताओ क्या होगा, अरे बोलो भाई ये बताओ क्या होता है, बीटा की वैल्यू ये होती है ना, ये बताओ क्या मेरे पास एन एन, एन एन बताओ कैसे आएगा मेरे पास, इससे आएगा भाई, और एच एन वाई यहां से आ जाएगा, वाई में फिर मैं क्या पुट कर दूंगा, रूट बीटा एक्स। तो आप ये बताएं, बताओ भाई ये आ गया हमारा एनर्जी फॉर्मूला। तो एन नॉट और एच नॉट क्या होगा, मतलब अरे भाई एन जीरो एच जीरो क्या होगा, एन जीरो तो क्या आएगा इस फॉर्मूले में एन जीरो पुट करने पर एन जीरो क्या बन जाएगा, बीटा बाई पाई की पावर वन बाई फोर, और हर्मिट पॉलिनोमियल वाई डिपेंडेंट क्या बनेगा, एक, भाई क्योंकि इसमें एक्स नहीं है तो एक्स डिपेंडेंट भी क्या बनेगा, ये एक ही बनेगा ना। तो वो तो क्या आ जाएगा हमारे पास ये function psi zero x dependent क्या आएगा, एन नॉट क्या हो गया हमारे पास, ये हो गया हर्मिट पॉलिनोमियल, बताओ क्या हो गया मेरे पास भाई, नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? हर्मिट पॉलिनोमियल एक्स डिपेंडेंट क्या आ गया मेरे पास? वन आ गया जीरो ऑर्डर का। और ये बताओ क्या है, ई की power minus y square by two था, वाई स्क्वायर की जगह मैंने क्या रख दिया यहाँ पर, बीटा एक्स स्क्वायर, मेरे पास ये आ गया, इजंट it. अब बताओ क्या करो भाई, इस एनर्जी फॉर्मूले में एन की वैल्यू जीरो पुट की, ई जीरो आ गई। बोलो भाई, नहीं बात आपको पहले पड़ी ना? अरे बोलो भाई कितना आसान तो है। आपने इस फॉर्मूले के अंदर एन की वैल्यू जीरो पुट की तो क्या आ जाएगा मेरे पास, तो ये मेरे पास लेवल आ गया ना। इसमें एन की value zero one two three four five put करते जाओ, फंक्शन आ जाएंगे। उसमें एन की value zero one two three four five put करते जाओ, आपके पास क्या जाएंगी, एनर्जीज। लेकिन किसमें आएंगी, जूल में, है ना भाई, किसमें आएंगी ये, जूल में आएंगी ना। लेकिन हमको भाई अगर ये एनर्जी किसमें कन्वर्ट करनी हो बताओ, सेंटीमीटर इनवर्स में, क्योंकि आपको पता है स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए कौन सा डायग्राम बेटर होता है कि Energy Level Diagram किसमें दे रखा हो, सेंटीमीटर इनवर्स में। तो ये मैंने आपको बताया था, क्योंकि ई क्या होता है, एच न्यू, अरे बोलो भाई, और एच न्यू क्या होता है, सी बाई लैम्डा, और वन बाई लैम्डा क्या होता है, न्यू बार, तो H C nu bar, isn't it. अरे बोलो भाई, तो, तो न्यू बार क्या होता है, न्यू बार कैसे बनाते हैं, तो जूल को न्यू बार में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ई को किससे भाग कर देते हैं, एच सी से। तो फिलहाल ये भी ई है और ये भी क्या है, दोनों साइड ई है भाई। तो अगर मैं दोनों साइड किससे भाग कर दूं बताओ, एच सी से, इजंट it. तो ये बताओ अपने आप किस में कन्वर्ट हो जाएगा, बोलो भाई, सेंटीमीटर इनवर्स के अंदर। तो बताओ क्या जाएगा मेरे पास ये, तो अगर मैं ये कहूं इसको आप किससे भाग कर दो, तो E N is equal to N plus half, और ये क्या है एच न्यू, इसको लिखो एच सी बाई लैम्डा। क्या एच न्यू को मैं, अरे भाई एच न्यू को एच सी बाई लैम्डा, फिर सी बाई लैम्डा को, अरे भाई एच न्यू क्या लिखो, सी बाई लैम्डा। अब वन बाई लैम्डा क्या बना दो यहां पर, nu bar, one by lambda क्या बना दो, न्यू बार, और इसको भी किससे भाग कर दो, अब दोनों साइड से भाग कर दो भाई, एच सी से, इजंट it. तो बताओ ये तो अब क्या हो गया हमारे पास, वेव नंबर की एनर्जी, इसको मैंने शो कर दिया ऐसे, ठीक है बात, ताकि भाई यार कैपिटल ही नहीं ऐसे अजीब सही, is equal to क्या आ गया, एन प्लस हाफ, क्या आ गया मेरे पास, न्यू बार आ गया ना। अब न्यू बार को यूजुअली क्या लिख देते हैं, ओमेगा ई, क्या, इक्विलिब्रियम वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी। तो मेरे पास दूसरा फॉर्मूला बताओ, बताओ मेरे पास क्या आ गया, दूसरा फॉर्मूला मेरे पास क्या आ गया बताओ भाई, वेव नंबर वाला, एन प्लस हाफ, बोलो भाई ओमेगा ई बार। तो बताओ भाई इसके अकॉर्डिंग Energy Level Diagram कौन सा होगा, क्वांटम में ये पॉपुलर होता है, स्पेक्ट्रो में ये वाला पॉपुलर होता है, आप आगे पढ़ोगे जब, ठीक है ना। यहां पर एन की वैल्यू क्या पुट करो, जीरो, बताओ क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ओमेगा ई बाई टू, ये क्या हो जाएगा, omega E three by two, ये क्या हो जाएगा फाइव बाई टू ओमेगा, ये क्या हो जाएगा सेवन बाई याद रखिए यहाँ पर ओमेगा ही भाई, कोई ओमेगा से हम शो करते हैं ना एंगुलर वेलोसिटी, यहाँ पर ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी शो नहीं कर रहा, यहाँ पर ओमेगा क्या शो कर रहा है बोलो भाई, इक्विलिब्रियम वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी, वो भी किसमें, वेव नंबर में, इजंट it. ठीक है, आगे भाई आपको ये Energy Level Diagram. अब हम देखते हैं, बताओ क्या, कंपैरिजन ऑफ Classical एंड, अरे भाई अब आपने क्या पढ़ना है, comparison of Classical and Quantum-Mechanical Oscillator. अब आपने इन दोनों को कंपेयर करना है भाई, Classical को और क्वांटम मैकेनिकल को। बताओ क्या करोगे आप, बताओ भाई। देखो सबसे पहले भाई, पहले मैं इनकी एनर्जीज कंपेयर करता हूं। क्या मैं पहले इनकी भाई एक बारी एनर्जीज कंपेयर करता हूं कि Classical Oscillator की एनर्जी क्या होती है और क्वांटम ऑसिलेटर की एनर्जी। पहले काम करते हैं, मैं एक बारी Classical Oscillator की एनर्जी और उन्हें तैयार कैसे करते हैं एक बारी वो डायग्राम तैयार करता हूं, ठीक है ना बात, ओके। आप ये बताओ, बताओ Classical Oscillator की एनर्जी, Classical Oscillator का पोटेंशियल एनर्जी कर्व बताओ क्या होता है हमारे पास, हाफ के एक्स स्क्वायर। अरे बोलो भाई, तो चलो मैं इसका पोटेंशियल एनर्जी कर्व प्लॉट कर लेता हूं, ओके। बताओ क्या होएगा मेरे पास। तो इसके लिए आप एक बात मानो भाई, आप मुझे बताओ जो ऑसिलेटर है उसके अंदर क्या कंप्रेशन और एक्सपेंशन, कंप्रेशन हो तो क्या होता है, minus displacement minus x, expansion क्या होगा भाई, प्लस एक्स, यानी कि भाई प्लस मतलब डिस्प्लेसमेंट प्लस में आएगा, इजंट it. तो अगर मैं ये कहूं, मतलब मुझे एक ही डायग्राम पे अगर मैं ये कहूं कि मेरे पास ये एक क्या बोलते हैं भाई, मैं कहता हूं ये पॉइंट जो है ना ये है जीरो, ये क्या है मतलब जीरो डिस्प्लेसमेंट, क्या है जीरो डिस्प्लेसमेंट। और इस साइड में क्या बोल दूं बताओ भाई, माइनस एक्स, और इस साइड में क्या बोल दूं बताओ भाई, प्लस एक्स, तो minus x and plus x, okay. तो, तो भाई ये जीरो डिस्प्लेसमेंट है, आपको जीरो मैंने यहां पर क्यों नहीं लिखा भाई, इसकी एक वजह है। देखो आप, क्योंकि मैं एक ही चीज, क्योंकि जब इसके अंदर क्या होता है ऑसिलेशन, जब, जब इसके अंदर क्या होता है भाई, जब Classical Oscillator के अंदर क्या होती है ऑसिलेशंस होती हैं, तो दोनों चीजें बदलती हैं, आर भी और एक्स भी। आर का मतलब क्या, बॉन्ड लेंथ, भाई क्या बॉन्ड लेंथ बढ़ती और घटती नहीं क्या, और उसी के अकॉर्डिंग क्या डिस्प्लेसमेंट घटता बढ़ता नहीं क्या, बोलो भाई। तो मैं एक ही डायग्राम से दोनों चीजें शो करने की ट्राई करूंगा कि भाई मैं आर भी शो कर सकूं और डिस्प्लेसमेंट को भी। हालांकि मतलब एक के मुकाबले एक, दोनों में से एक ही डिफाइन करने की जरूरत होती है, क्योंकि एक के मुक-, ए, जब आपने एक डिफाइन कर दिया दूसरा आपको अपने आप मालूम है। अगर मैं ये कहूँ कि आर इक्विलिब्रियम क्या है टेन, मैं कहूँ डिस्प्लेसमेंट टू है, तो सबको पता है भाई बारह और रखी बॉन्ड लेंथ, इजंट it. तो वेरिएबल क्या रहेगा भाई Harmonic Oscillator के अंदर, एक ही रहेगा, ठीक है। लेकिन आप मुझे बताओ, अब मैं ए, अब आप ही बताओ भाई, अब ऑसिलेशन क्रिएट करने के लिए दो के दो, दो तरीके होते हैं, या तो दोनों एटम क्या करो भाई कंप्रेस, या दोनों एटम क्या करो भाई, दोनों जो एंड है, अरे भाई Classical Oscillator है तो दो वेट है ना यहाँ पर, दो वेट है, बीच में हमने क्या क्या बाँध रखा है एक स्प्रिंग, तो या तो क्या करो इसको कंप्रेस या क्या करो इसको भाई एक्सपेंड। ऑसिलेशन के लिए इसको भाई कंप्रेस एक्सपेंड करना पड़ेगा ना, इजंट it. या तो हम दोनों को क्या करें, पुश करें और भाई एक्सपेंड करें, या मैं एक काम भी तो कर सकता हूं, अगर मैं एक एटम फिक्स कर लूँ और दूसरे को पुश करूँ और भाई एक्सपेंड करूँ, पुश करूँ पुल करूँ, तब भी तो वही बात रहेगी मेरे पास। अरे भाई 10 से मुझे 8 बनानी है बॉन्ड लेंथ, 10 क्या है नॉर्मल, तो मैं एक इसको इस साइड एक इसको इस साइड, 8 होगी, या मैं इसको फिक्स करके इसको मैं क्या कर दूँ, दो ही साइड कर दूँ, तब भी तो वही बात होगी भाई। आपको आगे फिर इसका करने का फायदा क्या है, इससे हमारा जो भाई क्या बोलते हैं जो प्रॉब्लम है ये, ये थोड़ी ईजी हो जाती है समझने के लिए, ठीक है नहीं बेटा आपको। तो भाई एक एटम क्या कर दो आप फिक्स। तो सबसे पहले आप बताओ भाई, अगर डिस्प्लेसमेंट हो ही ना, डिस्प्लेसमेंट भाई हो ही ना, मतलब भाई ऑसिलेटर के अंदर कोई ऑसिलेशन है ही नहीं, तो उसकी एनर्जी कहां पर बनेगी? आपने ये देखना है कि वो कहां बनेगा, ठीक है, स्केल पे, क्योंकि वर्टिकली यहां पर क्या है एनर्जी, वर्टिकली यहां पर क्या भाई एनर्जी है, और इस लाइन पे वर्टिकल हम क्या शो कर रहे हैं एनर्जी, हॉरिजॉन्टल हम क्या शो कर रहे हैं डिस्प्लेसमेंट या बॉन्ड लेंथ। अब डिस्प्लेसमेंट जीरो है, इसका मतलब क्या है कि बॉन्ड लेंथ में घट, क्या बोलते हैं भाई, कोई कमी या बढ़ोतरी नहीं है ना। तो एक एटम यहां है, एक एटम मैंने यहां फिक्स कर रखा है, दूसरा एटम मैंने, अरे भाई एक एटम मैंने यहां फिक्स कर रखा है, एक एटम तो यहां पर फिक्स है बिल्कुल। अब दूसरा एटम भाई अगर मैं यहां रखूंगा तो कहां वर्टिकली कहां रखना है, देखो एक एटम यहां फिक्स है, दूसरा एटम यहां रखूं तो इसके पास कितनी एनर्जी होएगी, जीरो भाई, क्योंकि नो डिस्प्लेसमेंट। अरे भाई मतलब एनर्जी क्या थी, वन बाई टू के एक्स स्क्वेयर, तो no displacement no potential energy. और मैं आपको बताऊं भाई इसकी टोटल एनर्जी कर्व भी ऐसा ही आएगा, लेकिन मैं सिंपलिसिटी के लिए सिर्फ क्या ले रहा हूं यहां पर, मैं टोटल एनर्जी कंपेयर कर रहा हूं किससे भाई, पोटेंशियल एनर्जी से, लेकिन इसकी टोटल एनर्जी कर्व भी ऐसा ही आएगा, मैं आपको बताऊं। नहीं बात आपको पहले पड़ रही क्या, ठीक है। तो आप ये बताओ मुझे आप कि एक्स जीरो होएगा तो एनर्जी क्या होगी भाई। आपने, मैं एक मॉलिक्यूल बोलूंगा आपको, आपने वो मॉलिक्यूल ये बताना है कि वर्टिकली कहां रखना है। अगर किसी मॉलिक्यूल की एनर्जी ज्यादा होगी उसे आप कहां रखोगे, ऊपर। किसी मॉलिक्यूल की एनर्जी कम उसे आप कहां रखोगे, नीचे। तो मैं कहूं एक एटम यहां है, एक एटम यहां है, बोलो भाई आप ये मानो कि डायटोमिक मॉलिक्यूल कैसे ऑसिलेट कर रहा है Classical वे में। आप क्या मान लो भाई कि डायटोमिक मॉलिक्यूल कैसे ऑसिलेट कर रहा है Classical वे में। तो एक एटम यहां, एक एटम यहां है, ठीक है बात, इनमें कोई ऑसिलेशन नहीं है।
समझ गए बात? तो इसकी एनर्जी क्या होगी? एक्स जीरो पुट करियो, क्या आएगी एनर्जी भाई? जीरो आएगी ना। तो इसको मैं कहां रखूं भाई वर्टिकली बताइयो? ऐसा एट-, ऐसा मॉलिक्यूल कहां रखा जाएगा? बिल्कुल इस पे भाई, जीरो हाइट पे। यानी ये तो क्या होगा हमारा पहला एटम, और ये क्या हमारा दूसरा एटम। मैंने एक तरह से मॉलिक्यूल मैंने ड्रॉ भी कर दिया, नहीं बात आपको पहले पड़ी। ये मॉलिक्यूल मुझे यहां दिखाना पड़ेगा, क्यों भाई मैंने ये मॉलिक्यूल यहां क्यों नहीं दिखाया? इसका मतलब अगर मैं ये मॉलिक्यूल यहां दिखाता इसका मतलब क्या होता कि मॉलिक्यूल में भाई ऑसिलेशन तो है नहीं, फिर उसकी एनर्जी कैसे बढ़ गई? इजंट it? अगर मॉलिक्यूल में ऑसिलेशन नहीं है तो एनर्जी क्या होगी इसकी? अरे भाई जीरो डिस्प्लेसमेंट है। अगर मॉलिक्यूल ऑसिलेट ही नहीं कर रहा क्लासिकली तो उसकी एनर्जी क्या होगी? जीरो। जीरो होगी तो वर्टिकली कहां रखूं उसको? मैं नीचे रखूं ना। अब एक मॉलिक्यूल और सोचो, एक मॉलिक्यूल आप और सोचो जो बताओ क्या कर रहा है, जिसमें ये तो फिक्स है ना भाई, ये ऐसे है, मतलब समझ गए ना। अरे भाई ये दूरी, तो ये दूरी बताओ क्या है? आर इक्विलिब्रियम। क्या है? आर इक्विलिब्रियम। बात आपको पहले पड़ गई भाई? आर इक्विलिब्रियम पे, आर इक्विलिब्रियम पे डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? आर इक्विलिब्रियम पे डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? जीरो। शो तो कर रखा है, मैं कह रहा हूं यहां से लेके यहां तक बाउंड लेंथ क्या है? आर इक्विलिब्रियम, और उस पर डिस्प्लेसमेंट क्या है? जीरो। जब आर इक्विलिब्रियम घट गई तो डिस्प्लेसमेंट क्या रहा है? नेगेटिव। जब आर इक्विलिब्रियम बढ़ गई तो डिस्प्लेसमेंट क्या रहा है? पॉजिटिव। इजंट it? बात आपको पहले पड़ रही है शिवम? ठीक है। अब एक मॉलिक्यूल आप और सोचो जो थोड़ा ऐसे वाइब्रेट कर रहा है, मतलब एक एटम यहां रखा मैंने, दूसरा यहां पर, तो ये मॉलिक्यूल क्या इसके पास डिस्प्लेसमेंट है? है क्या? तो इसकी एनर्जी जीरो आएगी, नॉन जीरो आएगी? अब बताओ भाई, क्या नाम आपका? अब बताओ भाई, नॉन जीरो आएगी ना। तो ये मॉलिक्यूल इसी हाइट पे बनाया जाए कि थोड़ा ऊपर बनाया जाए? तो इस मॉलिक्यूल का एक एटम मैंने यहां शो कर दिया और दूसरा एटम क्योंकि फिक्स नहीं है, क्या कर रहा है बताओ भाई, ऑसिलेट कर रहा है, तो मैं उसको ऐसे शो कर दूं तो इस टाइप से, नहीं बात आपको पहले पड़ी भाई कि भाई एक एटम ये रहा, compress expand compress expand compress, नहीं बात आपको पहले पड़ी। तो मैंने ये वाला मॉलिक्यूल, मैंने ये मॉलिक्यूल नीचे बनाया है, ये मॉलिक्यूल ऊपर क्यों रखना पड़ा है बताओ? ये मॉलिक्यूल सबसे नीचे रखा मैंने और ये थोड़ा ऊपर बनाया मैंने, क्यों? क्योंकि इसके पास एनर्जी आ गई तो एनर्जेटिकली ऊपर जाएगा ये। बात आपको पहले पड़ गई भाई। अब एक मॉलिक्यूल और सोचो जिसमें ये एटम क्या फिर से फिक्स है, लेकिन ये और ज्यादा क्या कर रहा है, कंप्रेशन और एक्सपेंशन, तो ये और भी ज्यादा ऊपर बनेगा ना भाई ये। अरे बोलो भाई, नहीं समझे बात। सिमिलरली एक और सोचो भाई, एक और सोचो जिसमें ये एटम क्या है फिक्स और ये एटम क्या बताओ भाई, और भी ज्यादा क्या ऑसिलेशन, क्या इसकी एनर्जी क्या होगी, और भी ज्यादा होगी। मान लिया वो यहां आता है, भाई, क्योंकि मैं दूसरे एटम को, दूसरे एटम को मुझे भाई ऐसे ऐसे शो करना ना भाई, क्या बोलते हैं, मूव करते हुए, तो मैं इसको ऐसे शो करता हूँ एक लाइन से। नहीं बात आपको पहले पड़ रही क्या? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है कि जिस मॉलिक्यूल, जो मॉलिक्यूल ऐसे कर रहा है ना, जो मॉलिक्यूल ऐसे कर रहा है, उसकी एनर्जी इतनी है। बात आपको पहले पड़ गई? तो जितना ज्यादा क्या होगा, अगर मैं ये कोई सी मॉलिक्यूल की ऑसिलेशन थोड़ी और ज्यादा क्या हो जाए, वाइडर हो जाए, तो ये और कहां पहुंच जाएगा, ऊपर नहीं पहुंच जाएगा। और इसी की ऑसिलेशन थोड़ी कम, कम हो जाए तो ये कहां जाएगा, नीचे आ जाएगा। बात आपको पहले पड़ी? तो ये नहीं बोल सकता भाई, अरे बोलो भाई, तो क्या मैं ये नहीं बोल सकता अगर मैं इन सबको तो मैं ऐसे ड्रॉ कर दूं इसके अंदर, नहीं आया ना आपको समझ में? तो ये वास्तव में तो आपको ये क्या बना दिया मैंने भाई, ये क्या बकवास है भाई? ये बकवास ये है, ये बकवास ये है कि भाई क्योंकि यहां पर x कोई भी वैल्यू अटेन कर सकता है, x यहां पर कोई भी वैल्यू, तो वो इस डायग्राम के दो फायदे हैं। ये पहली बात तो एक Classical Oscillator के एनर्जी लेवल्स हैं, आपको एनर्जी लेवल्स लाइन से दिखाते हैं भाई, लाइन से शो कर रखे। यहां पर हर, यहां पर देखो ये भी एक क्या है, लाइन, ये भी क्या है एक, लेकिन, लेकिन ये लाइन, इस लाइन की विड्थ तो क्या शो करती है, इस लाइन की भाई पहले बताओ इस लाइन की हाइट क्या शो करती है, इस लाइन की हाइट क्या शो करती है बताओ कि एनर्जी कितनी है, और इस लाइन की विड्थ क्या शो करती है कि इस एनर्जी को क्रिएट करने के लिए कितना डिस्प्लेसमेंट रिक्वायर्ड है। बात आपको पहले पड़ी भाई, लाइन की हाइट तो क्या शो करती है, एनर्जी, और आपको, आपको फिर भी भाई ऐसे ये कौन, ये क्या बोलते हैं ऐसे, ये कौन सा कैसे बन गया? अरे भाई अगर आपने एक छोटी लाइन खींची नीचे, यहाँ पर, यहाँ पर आपने क्या ड्रॉ की, एक छोटी लाइन, फिर थोड़ी उसे सटा के बिल्कुल थोड़ी लंबी लाइन, फिर थोड़ा सटा के भाई और लंबी लाइन, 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 नहीं समझे बात? तो अगर आप बहुत सारी लंबी लाइन, तो आप लगातार, पहली बात तो आप लाइन ड्रॉ कर रहे हो ऐसे ऊपर नीचे, समझ गए बात, और बिल्कुल क्या कर रहे हो भाई, एक दूसरे से सटा के ड्रॉ कर रहे हो, और उसकी विड्थ लगातार बढ़, आप बढ़ा रहे हो भाई, तो आपको ऐसा पैटर्न तो नहीं आया क्या? तो वास्तव में बहुत सारी क्लोज्ड लाइन है जिनकी विड्थ लगातार क्या हो रही है, down the group, sorry down आ रही तो क्या हो रही भाई, घट रही है। नहीं बात आपको पहले पड़ी ना? तो इस पैटर्न, तो ये किसको शो कर रहा है, ये दोनों चीजें शो कर रहा है, ये दोनों चीज-, चीजें शो कर रहा है कि किसी Classical Oscillator की, किसी Classical Oscillator की एनर्जी, कितनी एनर्जी को क्रिएट करने के लिए कितना डिस्प्लेसमेंट चाहिए। मैं ये कहूं इतनी एनर्जी क्रिएट करने के लिए क्या चाहिए, मैं कहूंगा भाई इतना डिस्प्लेसमेंट, इतनी एनर्जी के लिए इतना डिस्प्लेसमेंट। ये समझे बात? अरे बोलो भाई, ठीक है, वेरी गुड। और यहां पर भाई मैं ये बताऊं क्या ड्रॉ कर देता हूं, एक अरे तो ग्रीन पे ग्रीन ही हो जाएगा, ठीक है। आपको भाई नहीं आया ना, ये आ गया। और ये बताओ क्या है, नजर आया आपको भाई? यानी इससे इस साइड कंप्रेशन एक्सपेंशन। पहली बात तो ये हार्मोनिक है, क्योंकि कंप्रेशन और एक्सपेंशन हमेशा बताओ क्या रहे हैं, इक्वल। तो Classical Oscillator, तो अब आप एक बारी, आप एक बारी Classical Oscillator के लिए आप ये देखो कि ये डायग्राम क्या क्या शो कर रहा है। आपने एक बात देखी, पहली बात तो Classical Oscillator की एनर्जी जीरो भी हो सकती है, हो सकती है ना, कब भाई? जब एक्स क्या हो जाएगा, जीरो। आप क्लासिक, क्योंकि आपने Classical और क्वांटम ऑसिलेटर को आपने कंपेयर करना है, ठीक है बात, तो आप एक बार इनको भी कंपेयर कर लें, आप इनकी प्रॉपर्टीज देख लें, ठीक है, Classical Oscillator की, ताकि आप क्वांटम ऑसिलेटर की प्रॉपर्टीज को इससे डायरेक्टली कंपेयर कर पाएँ। पहली बात तो हमने क्या, हमको क्या दिख रही है कि एनर्जी लेवल्स में देखो, हर ये वास्तव में ये बहुत सारी क्लोजली स्पेस्ड क्या है, अरे भाई वर्टिकली स्टैक्ड, ये क्या है, हॉरिजॉन्टल लाइंस है बहुत सारी है, लेकिन क्या है वर्टिकली स्टैक्ड। हॉरिजॉन्टल लाइन क्या है, वर्टिकल स्टैक, लेकिन वो लाइंस की विड्थ लगातार क्या हो रही है, बढ़ रही है, इसीलिए हमको ऐसा पैटर्न नजर आता है, ठीक है। तो बताओ ये लाइंस कंटिन्यूअस हैं कि डिसकंटिन्यूअस है? भाई हर जगह लाइन नहीं है क्या एक, तुम क्या बोलेंगे, energy level of Classical Oscillator are continuous. पहला ऑब्जर्वेशन क्या है भाई कि Classical Oscillator के एनर्जी लेवल क्या होते हैं, कंटिन्यूअस। दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या है बताओ, क्या भाई, vibrational energy of a Classical Oscillator can be seized completely. भाई इसकी मिनिमम एनर्जी क्या हो सकती है, जीरो। अगर डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, जीरो। दूसरा ऑब्जर्वेशन ये है, पहला ऑब्जर्वेशन कि एनर्जी लेवल्स क्या है इसके, कंटिन्यूअस। दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या है, एनर्जी कैन बी जीरो। तीसरा ऑब्जर्वेशन क्या है, molecule spends most of its time at extreme positions. कैसे भाई? तीसरा ऑब्जर्वेशन ये है कि मॉलिक्यूल मैक्सिमम टाइम कहां स्पेंड करेगा, एक्सट्रीम पोजीशन पे। फॉर एग्जांपल मैं ये वाला एनर्जी लेवल देखता हूं, कौन सा भाई, ये वाला, ओके। मान लीजिए कितना हो रखा है बताओ भाई, अरे मान ले भाई ये जो लाइन है, कौन सी लाइन, अरे ये लाइन, थोड़ा इसको बाहर निकाल देता हूं ताकि आप समझ जाओ इसको। अरे भाई नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या, चलो यहां पर मैं लिख देता हूं आठ और दस, यहां पे आठ और बारह। तो भाई यहां पर जो लाइन होएगी कहां पर, यहां पर बताओ, अरे मान लिया बॉन्ड लेंथ क्या है, टेन यूनिट, कितनी भाई, क्या होगी, आठ और बारह। तो इतनी एनर्जी क्रिएट करने के लिए मॉलिक्यूल क्या करता है बताओ भाई, बल्कि तीसरा ऑब्जर्वेशन आप ये देखो कि there is a limit over expansion and compression, there is a limit over expansion and compression for each energy level. बोलो भाई, इजंट इट? हर एक एनर्जी क्रिएट करने के लिए भाई एक्सपेंशन कंप्रेशन के ऊपर क्या है, एक लिमिट है। अगर ये लिमिट बढ़ती है तो एनर्जी बढ़ती है, ये लिमिट घटती तो एनर्जी घटती है। आपको साफ दिख रहा है। मान लिया ये एनर्जी आप कितना मान लो भाई, मान लिया एनर्जी भाई आपने मान लिया five by two H nu. क्या मान लिया आपने भैया? अरे भैया क्या मान लो, ये लाइन, ये लाइन क्या मान ली, इस लाइन की सीध में क्या मान लो आप, कितनी एनर्जी मान लिया ये five by two H nu मान लो भाई। आपको कि मैंने भाई तो क्वांटम की होती है। अरे भाई क्योंकि याद रखो जो, जो वैल्यू क्वांटम डोमेन में होती है वो सारी कहाँ होती है, Classical डोमेन में। लेकिन जो Classical डोमेन में होती है सारी क्वांटम डोमेन में नहीं होती। तो पांच बटे दो हमको पता अभी कहां पर होती है, क्वांटम डोमेन में होती है, लेकिन ये Classical डोमेन में भी होगी। तो मैंने ऐसी वैल्यू चूज की है जो दोनों में कॉमन हो, ताकि हमको समझने में क्या रहे भाई, आसानी रहे। यहां पर पांच बटे दो भी है, यहां पर एनर्जी पांच बटे दो भी है, यानी कि सॉरी इसको चलो भाई तीन बटे दो, क्या भाई, अरे भाई तीन बटे दो, दो भी है ना यहाँ पर एनर्जी, यानी कि one point five H nu भी है और उससे कम भी है, वन पॉइंट फाइव यूनिट भी है, वन पॉइंट फोर भी है, वन पॉइंट थ्री भी है, वन पॉइंट टू भी है, वन पॉइंट टू थ्री भी है, सब कुछ है यहां पर। वहां पर सिर्फ कौन सी होंगी, point five H nu, one point five, two point five, three point five, four point five, five point five. पता होगा ना आपको भाई, यहां पर वो तो है ही है, उनके अलावा भी क्या है सारी। लेकिन ताकि आपको भी कंपैरिजन करना पड़ेगा ना, तो मैंने ऐसी वैल्यू चूज की है classical oscillator, classical energy levels diagram में, कि जो क्या हो क्वांटम में भी होती हो, ताकि आपको भाई डायरेक्ट कंपैरिजन में आपको दिक्कत पेश ना आए। ओके बताओ भाई, तो देखो भाई three by two H nu energy create करने के लिए मान लिया इस लाइन की हाइट कितनी है, three by two H nu, तो three by two H nu energy create करने के लिए बताओ मॉलिक्यूल को क्या करना पड़ रहा है, आठ पे कंप्रेस और बारह पे एक्सपेंड, इजंट it. अगर इसने क्या किया, यानी कि बताओ कितनी आ गई हमारे पास, अरे भाई इसका मतलब क्या है, अगर मॉलिक्यूल में अगर बॉन्ड लेंथ दस है और दस ही रहती है तो उसकी एनर्जी क्या होती है, जीरो। लेकिन हम चाहें कि ये मॉलिक्यूल कितनी एनर्जी क्रिएट करे, five by two H nu, तो इसमें क्या करना पड़ेगा हमको भाई, कंप्रेशन एक्सपेंशन लगाना पड़ेगा ना, और उसके ऊपर लिमिट है कि आपने उसे क्या करना पड़ेगा, दो कंप्रेस और दो एक्सपेंड, मतलब दस से आठ और दस से बारह, यानी प्लस माइनस टू लगाते ही एनर्जी क्या हो जाएगी इसकी, जीरो से कहां पहुंच जाएगी, Three by two H nu. अगर आपने ये एक्सपेंशन कंप्रेशन की लिमिट आपने बढ़ा दी ना तो एनर्जी बढ़ जाएगी। फॉर एग्जांपल मैं ये कहूँ कि ना मैं तो इसको आठ और बारह नहीं, मैं इसमें मतलब प्लस प्लस माइनस टू नहीं, मैं plus minus two point one करना चाहता हूँ, तो क्या हो जाएगा? सात पॉइंट नौ और बारह पॉइंट एक। तो एनर्जी इसकी, इसकी बताओ क्या हो जाएगी? थ्री बाई टू नहीं रहेगी, क्या हो जाएगी इससे थोड़ी सी, अरे भाई वन पॉइंट फाइव एच नहीं रहेगी इसकी एनर्जी, थोड़ी सी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और अगर मैं plus minus one point nine करूं तो मतलब ये क्या हो जाएगा बताओ भाई, आठ पॉइंट एक और भाई ग्यारह पॉइंट नौ, तो एनर्जी क्या हो जाएगी इसकी? मतलब अगर आपने दस में प्लस माइनस टू कर दिया तो एनर्जी कितनी है? थ्री बाई टू एच यानी कि वन पॉइंट फाइव एच नू। तो अगर आपने प्लस माइनस टू के बजाय आपने क्या कर दिया, प्लस माइनस टू पॉइंट वन, तो एनर्जी बढ़ जाएगी थोड़ी सी। और आपने प्लस माइनस वन पॉइंट नाइन कर दिया, एनर्जी थोड़ी सी घट जाएगी। लेकिन आपने बात देखी भाई, तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर एनर्जी क्रिएट करने के लिए हर एक कंप्रेशन एक्सपेंशन पे एक लिमिट नहीं है क्या? बोलो भाई, क्या हर एक एनर्जी क्रिएट करने के लिए यहाँ पर कंप्रेशन और एक्सपेंशन के ऊपर एक लिमिट नहीं है क्या? है ना भाई? जहां पर आपको दिख रहा है कि three by two energy create करने के लिए क्या करना पड़ा इसको, प्लस माइनस टू का कंप्रेशन एक्सपेंशन शो करना पड़ेगा भाई, तभी एनर्जी क्या बनती है इसकी। ठीक है बात। अगर आपने ये लिमिट बढ़ा दी तो एनर्जी बढ़ गई, लिमिट आपने घटा दी कंप्रेशन एक्सपेंशन तो एनर्जी घट गई। नहीं समझे बात आप? मान लिया भाई यहां पर कितनी मान ली, ये एनर्जी कितनी मान लिया। अगर मैं ये कहूं कि हाँ, मुझे चाहिए बताओ कौन सी एनर्जी, अरे बोलो भाई one by two H nu. अब ये मान लिया कितना है नौ, और ये कितना बताओ, सॉरी ये कितना है नाइन, और ये कितना है नाइन, और ये कितना मान लिया इलेवन। तुम क्या बोलेंगे कि जब ये नौ और ग्यारह के बीच में क्या करता है कंप्रेस एक्सपेंड, तो एनर्जी क्या बनती है इसकी one point sorry zero point five H nu. और जब ये आठ और बारह के बीच में क्या करता है कंप्रेशन एक्सपेंड, तब क्या करता है, नहीं समझे बात? तो एक लिमिट नहीं क्या हर एक कंप्रेशन और एक्सपेंशन के ऊपर, है ना? गुड। तो पहला ऑब्जर्वेशन क्या था हमारा, एनर्जी लेवल्स आर कॉन्टिन्यूस। दूसरा क्या है बोलो भाई, energy can be ceased completely, energy can be zero. तीसरा ऑब्जर्वेशन क्या है कि भाई हर एक एनर्जी क्रिएट करने के लिए कुछ कंप्रेशन और एक्सपेंशन की फिक्स वैल्यूज होती हैं कि ये कंप्रेशन एक्सपेंशन ये एनर्जी बनाएगा, ये कंप्रेशन एक्सपेंशन ये एनर्जी बनाएगा। और चौथी बात बोलो भाई, मॉलिक्यूल टाइम स्पेंड करेगा एक्सट्रीम पोजीशन पे। कैसे? फॉर एग्जांपल आप मुझे बताओ, अगर मुझे three by two energy create करनी है क्लासिकली, तो मुझे मॉलिक्यूल को कितना कंप्रेस एक्सपेंड करना पड़ता है, प्लस माइनस टू। तो आप ये बताएं, मान लिया हमारे पास एक मॉलिक्यूल है, उसकी बॉन्ड लेंथ क्या माने टेन यूनिट, उसको मैं आठ और बारह बीच में क्या करूं, कंप्रेस और एक्सपेंड, ठीक है बात। तो ये मैक्सिमम टाइम पता कहां स्पेंड करेगा, आठ पे और बारह पे। जब कोई चीज आठ और बारह पे क्या, क्या कर रहे हो, अरे भाई एक ऑसिलेटर आठ और बारह पे क्या कर रहा है बताओ भाई, कंप्रेस और एक्सपेंड कर रहा है। तो मैं कह रहा हूं ये मैक्सिमम टाइम पता कहां स्पेंड कर रहा है, या तो आठ पे या बारह पे। इसको आप कैसे प्रूव करोगे कि ये एक्सट्रीम पोजीशन पे क्या करता है, मैक्सिमम टाइम स्पेंड करता है। मैं आपसे एक बात पूछूं भाई, अरे जैसे भाई आपको पता ना, जब घर में भाई क्या बोलते हैं निर्माण कार्य होता है, तो आपको पता ना घर वालों के पास फ्री की लेबर होती है, घर के बच्चे भाई पता होगा ना, और उनसे भाई अरे वो क्या बोलते हैं सीमेंट का काम सारा काम वो करवाते हैं, हमने भी किया है भाई, ओके। तो वो ना जो ईंट होती है, ईंट को जब ऊपर ऊपर फेंकते हैं तो ईंट की रफ्तार शुरू में क्या होती है ज़्यादा, लेकिन ऊपर जाके ईंट क्या होती है, रुकती है ना भाई, इजंट it. तो वहां रुकेगी तो वहां पर ज़्यादा टाइम स्पेंड करेगी बजाय कि जब वो फास्ट स्टेट में है। आप इसको ऐसे मान सकते हो भाई, क्योंकि ऑसिलेशन में क्लासिकली जब ऑसिलेशन होती है ना तो मैक्सिमम टाइम चीज़ें कहाँ स्पेंड करती हैं, एक्सट्रीम स्टेट पे, एक्सट्रीम पोजीशन पे। इसको आप ऐसे मानो, मान लिया एक लड़की झूला झूल रही भाई तीज पे, अरे बोलो भाई, इजंट it. मान लिया आपकी फ्रेंड भाई वो झूला झूल रही तीज के ऊपर, ठीक है, और ये मानो वो आपके नोट्स लेके गई थी और उसे नोट्स वापस नहीं किए, तो आप भैया मानो डले लेके जा रहे हो, डले पता होगा ना, पत्थर, अरे छोटे छोटे कंकड़ पत्थर भाई, जिससे उसको आपने हिट करना है कि भैया आपने मेरे नोट्स नहीं दिए, तुमने मेरे नोट्स नहीं दिए, बात आपको पहले पड़ी। तो मान लिया आपकी फ्रेंड भैया से झूला झूल रही है, ओके, आप गए उसके घर पे भाई तो झूला झूल रही थी, ओके, तो भाई वो स्टेटिक तो है नहीं, आ, और आपने उसको भाई क्या मारने हैं, डले मारने हैं, बात आपको पहले पड़ गई भाई। तो आप उसको कैसे डले मारो कि डले उसको लगने की संभावना बढ़ जाए, जहां पर वो मैक्सिमम टाइम स्पेंड करे भाई। तो सिंपल सी बात है, देखो जब ऐसे झूलती है ना तो यहां पर आके वो रुकती कुछ समय के लिए, और यहां पर तो क्या बताओ भाई वो बहुत फास्ट होती है। आप चाहो कि भाई आप सेंटर में डले मारने की ट्राई करोगे ना तो उसको लगे, उसको लगने के चांसेस कम है, क्यों, वहां पर ये बहुत तेजी से निकल जाती है, यहां पर आके वो रुकती है। तो अगर आपने डले मारने तो आप कहां मारो भाई, जो उसका ऑसिलेशन पाथवे है ना उसमें जो एक्सट्रीम पोजीशन है वहां डले मारने की ट्राई करो, या तो यहाँ पर या यहाँ पर। उससे क्या होगा भाई, उससे डले लगने की संभावना बढ़ जाएगी, क्यों, क्योंकि वहां पर आके रुकती है। इसको आप प्रूव भी कर सकते हो, पहले आप चेक कर सकते हो कि क्लासिकली वो मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड करती है, एक्सट्रीम स्टेट के ऊपर। कैसे, आप पहले प्रूव करो भाई कि डले मारना कहाँ पर भाई ज़्यादा बेटर रहेगा।
आपके पास एक मानो कैमरा है, फोन है भाई, उसमें बस्ट कैमरा है। क्या भाई? अरे बस्ट मोड पता होगा ना आपको भाई, बस्ट मोड में कैमरा बहुत सारे फोटोज निकालता। मान लिया भाई आपके पास जो कैमरा है वो एक मिनट में एक हज़ार फोटो निकालता है। कितने भाई? एक मिनट में एक हज़ार फोटो निकालता है। तो आपने ये कंफर्म करने के लिए कि भाई उसको डले मारना कहाँ पर बेटर रहेगा, आपने कैमरा लगा दिया बस्ट मोड में। पहले डले मारने से पहले आपने क्या, आपने क्या किया भाई, कैमरा आपने कैसे लगा दिया, बस्ट मोड में ऑन कर दिया और आपने कैमरा कर दिया ऑन। तो भाई वो झूला झूल रही है वो आपकी फ्रेंड भाई, और कैमरा लगातार फोटो, आप भाई कैमरा लगातार भाई फोटो क्लिक कर रहा है, इजंट it. तो एक मिनट बाद आपने कैमरा स्टॉप कर दिया भाई। अब आपके फोन में बहुत सारे क्या हैं, फोटोज है ना भाई, और लगातार फोटो तो दे रहे हैं। अब उन एक हज़ार फोटोज में काउंट करो कि वो झूला झूलते हुए कहां पर है। आपको सबसे ज्यादा फोटोज में पता हो कहां मिलेगी, बोलो भाई। वो या तो यहां और यहां फोटोज में क्या हो, सबसे ज्यादा फोटोज में या तो यहां और यहां, यहां पर होगी। इन फोटोज जब वो यहां हो या यहां हो, ऐसे फोटोज कम होंगे। वो यहां हो या यहां हो, ऐसे फोटोज और भी कम होंगे। और यहां पर होगी ना जो, ऐसे फोटोज सबसे कम होंगे। सबसे कम फोटोज में वो कहां मिलेगी आपको, बिल्कुल सेंटर में। क्यों भाई? क्योंकि वो बहुत फास्ट होती है भाई यहाँ पर, पता हो ना यहाँ पर क्या होती है, बिल्कुल रुक जाती है, फिर फास्ट होते होते यहाँ पर सबसे फास्ट, फिर स्लो होते होते यहाँ पर बिल्कुल फिर रुक गई। तो उसकी मैक्सिमम स्पीड कहाँ होती है यहाँ पर? तो क्योंकि यहाँ पर बहुत कम, बहुत फास्ट आती है, यानी इक्विलिब्रियम पोजीशन पे वो बहुत फास्ट वे में आती है, तो कैमरा के पास इतना समय नहीं होता कि ज़्यादा फोटो क्लिक कर सके। लेकिन जब वो यहाँ पर होती है तो यहाँ पर वो कुछ टाइम स्पेंड करती है भाई, कुछ देर रुकती है वो बाकायदा, इजंट it. उस वक्त कैमरा के पास काफ़ी टाइम होता है, कैमरा फटाफट बहुत सारे फोटोज क्लिक कर लेगा। बात आपको पहले पड़ रही है? तो बताओ मैक्सिमम फोटोज में वो कहाँ मिलेगी? एक्सट्रीम पोजीशन पे तो यहाँ पर या, और सबसे कम फोटोज में यहाँ पर मिलेगी ना। सिमिलरली अगर एक मान लिया भाई एक चैम्बर है, मान लिया कि हमारे पास क्या है, चलो एक मॉलिक्यूल मान लिया आप, मान लिया एक मॉलिक्यूल आठ से बारह के बीच में क्या कर रहा है, कंप्रेशन और एक्सपेंशन, तो उसकी एनर्जी बताओ क्या है, three by two H nu मान लिया। बोलो भाई इस मॉलिक्यूल के आप एक काम करो, फोटो क्लिक करना शुरू कर दो बस्ट मोड में, तो पता है एक मिनट तक आप इसके फोटो उतारो तो आपको मैक्सिमम फोटोज में वो मॉलिक्यूल किस बॉन्ड लेंथ के साथ मिलेगा पता है, या तो आठ या बारह, दस बॉन्ड लेंथ वाले सबसे कम फोटोज होंगे, क्योंकि यहां भी ऐसा ही होता है, ऐसे वाइब्रेट करते हुए जब ये दस पे आता है तो बहुत फास्ट होता है, आठ पे होता है, आठ पे आके रुकता है, बारह पे आके रुकता है, दस पे बहुत फास्ट होता है। नहीं बात आपको पहले पड़ी? तो मैक्सिमम मॉलिक्यूल, तो मैक्सिमम फोटोज में मॉलिक्यूल कहां मिलेगा आपको भाई? तो बताओ यहां से क्या बात प्रूव होती है कि मॉलिक्यूल मैक्सिमम टाइम कहां स्पेंड करता है, एक्सट्रीम पोजीशंस पे। तो, तो, तो भाई चौथी प्रॉपर्टी होती है Classical Oscillator की। आप इसको ऐसे मान सकते हो, मान लिया आपके पास आप एक मॉलिक्यूल के बहुत सारे फोटो ना उतार के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स का एक फोटो उतार लो तब भी बात वही आएगी। ये मानो आपके पास एक चैम्बर है, आपके पास क्या हुई एक चैम्बर, और इस चैम्बर के अंदर बहुत सारे क्या हैं बताओ भाई मॉलिक्यूल, इसके अंदर बहुत सारे क्या हैं ए ए मॉलिक्यूल भाई, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं। और मान लो ये सारे मॉलिक्यूल्स की एनर्जी मान लो फिलहाल क्या है, हालाँकि कोई भी एनर्जी हो सकती है भाई, लेकिन मान लो सारे मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जिनकी एनर्जी क्या बताओ भाई H nu by three by two H nu. नहीं समझे बात, ये मानो इसके अंदर मानो एक लाख मॉलिक्यूल है, कितने भाई, ये मानो इसके अंदर कितने एक लाख मॉलिक्यूल, और सबकी एनर्जी क्या है मान लो फर्ज करो three by two H nu ही है, तो इनके सारे के सारे किस रेंज पे क्या कर रहे हैं कंप्रेशन एक्सपेंशन, आठ और बारह पे भाई, इजंट it. आप इसका एक फोटो उतार लो जस्ट, तो आपको पता है उस फोटो में मैक्सिमम मॉलिक्यूल आपको कौन से मिलेंगे, आठ और बारह वाले, और दस वाले सबसे कम मॉलिक्यूल्स मिलेंगे आपको। बहुत आपको पहले पड़ी। तो एक मॉलिक्यूल के बहुत सारे फोटो उतारो या बहुत सारे मॉलिक्यूल्स इतनी एनर्जी वाले उनका एक फोटो उतारो, यहाँ से क्या बात प्रूव होती है कि मॉलिक्यूल मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड करता है क्लासिकली। अगर क्लासिकली ऑसिलेट करता होता तो ये मॉलिक्यूल मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड करता, एक्सट्रीम स्टेट्स पे या एक्सट्रीम पोजीशंस पे, इजंट it. अरे बोलो भाई। अब हम देखते हैं, तो ये आपको आप पता लगा भाई Classical Oscillator की प्रॉपर्टीज। अब हम देखते हैं क्वांटम ऑसिलेटर का Energy Level Diagram क्या होगा। अब हम क्या देखें भाई, क्वांटम ऑसिलेटर का Energy Level Diagram. अब देखो मैं इस डायग्राम को इससे अलग बना देता हूं भाई, फिर मैं इनको आपस में सुपरइम्पोज कर दूंगा, ठीक है बात। अरे बोलो भाई, तो यहां पर बताओ मैं क्या बना देता हूं भाई, बिल्कुल वैसे ही, बिल्कुल वैसे ही आप क्या बना लो, अरे भाई बिल्कुल वैसे ही आप क्या बना लो Energy Level Diagram. यहां आपने क्या लेनी है, एनर्जी। यहां पर क्या है बताओ, जीरो। यहां पर आपने क्या लेना है, माइनस एक्स। यहां आपने क्या लेना है बताओ भाई, प्लस एक्स। ओके ठीक है ना बात। अब पहले आप यहां बनाओ एनर्जी लेवल्स, बताओ कैसे बनेंगे भाई। पहले तो यहां पर आप देखो, अब आपने देख लिया भाई क्लासिकली कोई एनर्जी लेवल कैसे क्रिएट होता है, आपको पता लग गया कि क्लासिकली एनर्जी लेवल्स क्या होते हैं, कॉन्टिन्यूअस। और आपको ये पता है कि उस एनर्जी क्रिएट करने के लिए मॉलिक्यूल को क्या तिकड़म करनी पड़ती है, है ना, एक खास रेंज पे कंप्रेस और एक्सपेंड होना पड़ता है। अब आप देखो क्वांटम मैकेनिकली पहला एनर्जी लेवल कौन सा आएगा, यहां से, यहां से ड्रॉ करो, बताओ क्या आएगा, एन की वैल्यू जीरो पुट की, क्या है पहला एनर्जी लेवल। पहली बात तो यहां पर एनर्जी लेवल ही क्या है पहला, बोलो भाई, half H nu, isn't it. नहीं आना आपको ये? अरे बोलो भाई, नहीं बात आपको पहले पड़ी, एक सेकंड रुको भाई, ठीक है। ये बताओ मुझे आप, ये बताओ क्या है, ये क्या वर्टिकल एनर्जी, और ये क्या है जीरो, और ये क्या है माइनस एक्स, ये क्या है भाई प्लस एक्स। और याद रखिए ये क्या है हमारे पास आर, ये एग्जैक्टली मैंने, मैंने ये बिल्कुल सेम लिए हैं यहां पर, ठीक है बात। तो बताओ भाई पहला एनर्जी लेवल कौन सा आ गया मेरे पास, बताओ, बताओ कौन सा है भाई, बताओ कौन सा हमारे पास, अरे बोलो भाई एच न्यू बाई, देखो इसकी, इसकी सीधी वही है बिल्कुल, H nu by two, very good, H nu by two. लेकिन आप ये तो देख लो कि ये, ये भाई, और ये मैंने यहां भी मैंने क्या बना रखा है, यहां भी मैंने भाई क्या बना रखा है ये, और ये बताओ क्या है, अरे भाई दिखाने के लिए कि भाई डिस्प्लेसमेंट ये क्या है, आर इक्विलिब्रियम, यहां पर भी, यहां पर ये है ना, क्या नहीं है, तो यहां पर पहले एनर्जी गई एच न्यू बाई टू आई। अब यहां पर H nu by two energy create करने के लिए मान लिया मॉलिक्यूल क्या करना पड़ता है, नौ और ग्यारह के बीच में कंप्रेस और एक्सपेंड करना पड़ता है सिर्फ। लेकिन यहां पर H nu by two energy create करने के लिए मॉलिक्यूल को क्या करना पड़ेगा, ये हमें कहां से मालूम होएगा बताओ भाई, इस फॉर्मूले से, इजंट it. तो यहां पर आप वैल्यू पुट करो पहले, तो आपने एन की वैल्यू जीरो पुट की, बताओ मेरे पास फंक्शन क्या आएगा। अरे भैया आप एक बार ग्राफ प्लॉट कर लो, यहाँ पर, यहाँ पर ग्राफ प्लॉट करो, यहाँ पर आप क्या लिखो, साई जीरो प्लस का, और यहाँ पर क्या साई जीरो माइनस का, यहाँ पर माइनस एक्स, यहाँ पर प्लस एक्स, ओ सॉरी, अरे भाई मुझे ये पता करना, आपको ये तो, ये, ये तो मालूम पड़ गया, आपने यहाँ पर एन की वैल्यू जीरो पुट करके तो मालूम कर लिया कि यहाँ पर मिनिमम एनर्जी क्या हो गया एच न्यू बाई टू, और वहां भी आपको पता है एच न्यू बाई टू होती थी, लेकिन वहां पर H nu by two energy create करने के लिए मॉलिक्यूल को नौ और ग्यारह में क्या करना पड़ता था, कंप्रेस और एक्सपेंड। लेकिन यहां पर ये H nu by two energy create करने के लिए मॉलिक्यूल को क्या तिकड़म करनी पड़ेगी, आप ये देखो, इसके लिए क्या होगा बताओ भाई, बताओ। तो आप ये बताओ, ये पहली स्टेट की एनर्जी है ना, तो पहली स्टेट को बताने वाला मैथमेटिकल एक्सप्रेशन क्या आएगा, एन के लिए आप यहां पर जीरो पुट करो, बताओ क्या है मेरे पास, साई जीरो क्या आएगा मेरे पास भाई, बताओ, एन जीरो, एन जीरो क्या आया था मेरे पास, बीटा बाई पाई की power one by four into one into, अरे बोलो भाई, इंटू वन इंटू ए की power minus beta x square by two. तो ये बताओ क्या है, ये है भाई quantum mechanically H nu by two energy create करने की स्टेट।
Classically h nu by two energy create कैसे होती थी? नौ और ग्यारह के कंप्रेशन और एक्सपेंशन से। Quantum mechanically h nu by two energy create कैसे होगी? इस फंक्शन की वजह से ना। यानी जब डायटोमिक मॉलिक्यूल इस एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग रहेगा तो वो कितनी एनर्जी बनाएगा? एच न्यू बाई टू। इसका आप ग्राफ देखो भाई, इसमें आप एक्स की वैल्यू क्या पुट करो? अच्छा ये ए की पावर क्या है? Minus beta x square by two. तो क्या मैं इसको ये लिख सकता हूं कि वन बाई ई की power beta x square by two, क्या इसको मैं भाई ये लिख सकता हूं क्या? अरे बोलो भाई। ठीक, तो आप इसकी टेबल बनाओ पहले, आप इसकी क्या बनाओ, इसकी टेबल बताओ, इसकी टेबल कैसे बनेगी, फिर आपने इसका ग्राफ प्लॉट करना है। बताओ आप इसकी टेबल बनाओ भाई, क्या है इसकी टेबल? टेबल आप इसे कैसे, कैसे बनाते हो बताओ। यहां पर क्या लिखो, और जब टेन सिलेबस बनाया करते हैं, यहां पर क्या लिखो एक्स, यहां क्या लिखो साई जीरो, यहां पर एक्स बराबर जीरो। देखो यहां पर दो वेरिएबल है, एक डिपेंडेंट एक इंडिपेंडेंट। आप डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू पुट करते जाओ, सॉरी इंडिपेंडेंट, हाँ, इंडिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू आप पुट करते जाओ, एक्स की वैल्यू, साई नोट की वैल्यू अपने आप आती जाएगी। जैसे y is equal to two x plus three होता था, वहां पर x की वैल्यू पुट करते गए, y की वैल्यू अपने आप आती जाया करती ना। तो बताओ यहां पर x जीरो पुट करूं मैं तो फंक्शन क्या है बताओ भाई, x जीरो पुट करियो, x जीरो पुट करूं, x बराबर जीरो, क्या आएगा फंक्शन, ए की पावर जीरो, वन आ गया ना, क्या वैल्यू आई, बीटा बाई पाई की पावर, अरे भाई बीटा बाई पाई की पावर वन बाई फोर, ये एक नंबर है, क्या है ये, बीटा भी एक नंबर होता है और पाई भी एक नंबर होता है, तो इनका रेशियो और उसका वन फोर्थ पावर वो भी क्या नंबर आएगा ना। तो मैंने एक्स एक नंबर पुट किया, ग्राउंड स्टेट को बताने वाला फंक्शन भी क्या है, एक नंबर बन गया ना भाई। अब जब आप एक्स बढ़ाओगे, चाहे प्लस में चाहे माइनस में, तब बताओ क्या होगा। अब आप एक्स बढ़ाओगे तो क्या होगा बताओ भाई, क्योंकि यहां पर एक्स स्क्वायर है, यहां पर ध्यान रखो, यहां पर क्या एक्स स्क्वायर है, तो एक्स में चाहे प्लस में बढ़ाऊं चाहे मैं एक्स की वैल्यू माइनस में बढ़ाऊं, इससे कोई फर्क। चलो मैं बल्कि इसको यहां लिखता हूं भाई, अरे इसको आप यहां लिख दो एक्स बराबर जीरो, और ये क्या लिख दो आप, अरे बोलो भाई बीटा बाई पाई की power one by four, isn't it. अब आप एक्स की वैल्यू बढ़ाओ यहां पर, तो एक्स बढ़ेगा तो ई की पावर क्या होगी भाई, बढ़ेगी ना, ई की पावर बढ़ेगी तो फंक्शन क्या होगा, अरे भाई एक्स बढ़ेगा तो बीटा एक्स स्क्वायर बढ़ेगा ना, बीटा एक्स स्क्वायर बढ़ेगा तो ई की पावर बढ़ेगी, ये पूरा फैक्टर बढ़ेगा, ये पूरे फैक्टर के ये क्या है इनवर्सली फंक्शन क्या होगा, घटेगा। और एक्स की प्लस वैल्यू और माइनस वैल्यू के लिए, क्योंकि ये, ये तो पॉजिटिव रहेगा तो फंक्शन एक्स का घटेगा, तो एक्स की वैल्यू बढ़ाते गए साई नोट की वैल्यू घटती जाएगी। तो ग्राफ कैसा, तो मैं क्या बोलूंगा, एक्स बराबर जीरो पे क्या आएगा, तो ये बीटा बाई पाई की पावर वन बाई फोर, ये क्या है फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू। ये कहां पे आएगी बताओ, तुम क्या बोलेंगे कि एक्स बराबर जीरो पे फंक्शन क्या है मैक्सिमम, उसके बाद एक्स की वैल्यू पॉजिटिव में बढ़े, यानी मैं पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट या नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट के लिए फंक्शन चेक करूंगा तो फंक्शन क्या आएगा, कम आएगा ना, तो पॉइंट कहाँ आएंगे, एक्स बढ़ाओ पॉइंट कहाँ आएंगे भाई, नीचे आएंगे। अरे बोलो। और ये जब तक एक्स क्या नहीं हो जाएगा इनफाइनाइट, जब तक एक्स क्या नहीं हो जाएगा भाई, चाहे प्लस में चाहे माइनस में, तब तक ई की पावर क्या नहीं होगी इनफाइनाइट, ई की power infinite, one by infinite क्या हो जाएगा जीरो, यानी ये फंक्शन पूरी तरह कहां जाके जीरो होएगा, जब एक्स क्या हो जाएगा प्लस इनफाइनाइट या, यानी कि भाई ये ऐसा ग्राफ नहीं आएगा क्या, अरे भाई बीच में इसके बात आपको पहले पड़ गई, ऐसा ग्राफ नहीं आएगा ये, यानी कि एक्स बराबर जीरो फंक्शन क्या है मैक्सिमम पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट के लिए, और नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट के लिए फंक्शन क्या होगा लगातार घटता चला गया ना भाई। अच्छा पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट के लिए फंक्शन घट रहा है, इसका मतलब क्या है कि एक्सपेंडेड बॉन्ड लेंथ के लिए फंक्शन क्या हो रहा है, कम हो रहा है भाई। एक्सपेंडेड बॉन्ड लेंथ के लिए फंक्शन कम होने का मतलब क्या होता है, फंक्शन कम है तो उसका स्क्वायर भी क्या होगा, कम होएगा, स्क्वायर कम होएगा भाई, तो हमको पता है उसकी प्रोबेबिलिटी, हालांकि साई स्क्वायर क्या बताता भाई, साई स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाई भाई यहां पर लेंथ आएगा ना, वो क्या है, लेकिन आपको पता भाई वो उसे कंट्रोल तो करता है, तो साई स्क्वायर भाई क्योंकि किस में होता है, प्रोबेबिलिटी में होता है। तो आप ये देखें क्या यहां पर हर एक बॉन्ड लेंथ के लिए फंक्शन नहीं है क्या, यानी दो एटम यहां है तो उनके बीच में अगर दूरी कितनी हो पांच किलोमीटर, दो एटम है उनके बीच में दूरी क्या भाई पांच किलोमीटर, उसके लिए भी फंक्शन क्या होगा भाई नॉन जीरो आएगा, isn't it. Function non zero इसका स्क्वायर भी क्या आएगा non zero, square non zero आएगा तो प्रोबेबिलिटी क्या आएगी उसकी नॉन जीरो। नहीं बात आपको पहले पड़ रही क्या, इसका मतलब क्या है कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी किस डिस्प्लेसमेंट के लिए आई है, सॉरी मैक्सिमम फंक्शन किसके लिए आया बताओ पहले, मैक्सिमम फंक्शन किस डिस्प्लेसमेंट के लिए आया है, जीरो के लिए। अगर मैक्सिमम फंक्शन जीरो डिस्प्लेसमेंट के लिए आया है तो फंक्शन का स्क्वायर भी क्या आएगा मैक्सिमम जीरो डिस्प्लेसमेंट के लिए। तो फंक्शन की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? जीरो डिस्प्लेसमेंट, यानी कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी किस, किस, किस डिस्प्लेसमेंट के लिए है? मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी किस डिस्प्लेसमेंट के लिए? जीरो के लिए। और जीरो डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है? कौन सी बॉन्ड लेंथ? आर इक्विलिब्रियम। मतलब यहां पर मॉलिक्यूल की मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी किसकी होगी? आर इक्विलिब्रियम की। Expanded bond length plus displacement या फिर एक्सटेंडेड बॉन्ड लेंथ के लिए प्रोबेबिलिटी लगातार घटती जाएगी, जिससे फंक्शन घटता है। और कंप्रेस्ड बॉन्ड और नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट, यानी कि बोलो भाई नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट मतलब कंप्रेस्ड बॉन्ड लेंथ के लिए भी फंक्शन क्या हो रहा है? घट रहा है, तो उनकी प्रोबेबिलिटी भी क्या होगी? घटेगी। नहीं मैं तो आपको पहले पढ़ रही। इसका मतलब यहां पर ये एनर्जी क्रिएट करने के लिए, ये एनर्जी क्रिएट करने के लिए मॉलिक्यूल को क्या अतिक्रमण कर, अगर ये ग्राफ किसका है? साई नोट का, बोलो भाई, तो साई नोट स्क्वायर ग्राफ ऐसा ही नहीं आएगा क्या? बिल्कुल आएगा ना सही। फंक्शन मैक्सिमम एक्स बराबर जीरो के लिए है, तो साई स्क्वायर भी मैक्सिमम किसके लिए होगा? एक्स बराबर है जीरो के लिए। कमाल देखो यहां पर, यानी कि वहां पर H nu by two energy create करने के लिए मॉलिक्यूल को क्या करना पड़ता था? हम्म? नौ और ग्यारह के बीच में कंप्रेस और एक्सपेंड। यहां पर H nu by two energy create करने के लिए मॉलिक्यूल क्या करना पड़ता है कि मैक्सिमम टाइम कहां स्पेंड करेगा? पहली बात तो कंप्रेशन पे कोई लिमिट नहीं है कि भाई प्लस माइनस एक का हो। बताओ भाई कितना कंप्रेशन पॉसिबल है? हर एक बॉन्ड लेंथ के लिए क्या है? फंक्शन नॉन जीरो, तो हर एक बॉन्ड लेंथ की प्रोबेबिलिटी क्या है? नॉन जीरो। तो कंप्रेस जो क्या हुई? एक्सपेंडेड। यानी यहाँ पर भाई पहली बात तो यहाँ पर नौ और दस का यहाँ पर कोई क्या नहीं है, सॉरी नौ और ग्यारह की यहाँ पर कोई कंप्रेशन एक्सपेंशन की लिमिट नहीं है, पहली बात। दूसरी बात बताइए क्या मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड करेगा ये? आर इक्विलिब्रियम पे। नहीं बात आपको पहले पड़ी भाई इसका, अब इसको तो तब ये ऐसे एनर्जी क्रिएट करेगा, ठीक है बात। अब आप इसको ऐसे मानो भाई, इसको आप विजुअली कैसे समझ सकते हो कि अब मैं दो बॉक्स आपको बता रहा हूँ, एक Classical और एक Quantum-Mechanical, आपको ताकि इसमें कोरिलेशन आपको मालूम पड़ जाए, ठीक है बात। आपको बेटा पहले पड़ रहा है, एक बॉक्स आप यहां मान लो, एक बॉक्स आप यहां मान लो। इस बॉक्स में मान लो भाई मॉलिक्यूल है ए बी टाइप, और इसमें क्या है मान लो भाई इसमें भी क्या है ए ए टाइप मॉलिक्यूल है, इसमें भी क्या है ए टाइप मॉलिक्यूल है, और ये मानो इसमें जितने मॉलिक्यूल हैं सबकी एनर्जी क्या है एच न्यू बाई टू। इसमें जो मॉलिक्यूल सबकी एनर्जी क्या है एच न्यू बाई टू।
बात आपको पहले पड़ी, इसमें एक अरब मॉलिक्यूल सबकी एनर्जी एच न्यू बाई टू, इसमें एक अरब मॉलिक्यूल सबकी एनर्जी क्या है, अंतर क्या है? इस बॉक्स में मानो सारे मॉलिक्यूल क्लासिकली एनर्जी बनाते हैं एच न्यू बाई टू, इस बॉक्स में सारे मॉलिक्यूल एनर्जी कैसे बनाते हैं? Quantum-Mechanically. अंतर आपको मालूम पड़ गया? नहीं समझे बात? अब दोनों, अब हमारे पास एक ऐसा कैमरा है जो भाई सभी एक अरब के एक अरब मॉलिक्यूल्स का एक साथ फोटो ले लेगा और उसमें हम जूम कर करके उनको चेक कर सकते हैं। बात आपको पहले पड़ गई भाई? तो हमने क्या किया बताओ भाई, हमने इस बॉक्स का स्नैप लिया और हमने इसका स्नैप लिया। इसमें क्या है? Classical स्टेट। इसमें क्या मान लिया भाई? एक क्वांटम स्टेट है। हमने दोनों के स्नैप ले दिए, तो हमने पता क्या पाया, इस बॉक्स का जो स्नैप आया उसमें आपको सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल पता है Classical बॉक्स में, क्योंकि सारे मॉलिक्यूल्स की एनर्जी क्या एच न्यू बाई टू, तो सभी मॉलिक्यूल्स, कोई मॉलिक्यूल आपको ग्यारह से कम वाला, सॉरी नौ से कम वाला और ग्यारह से ज्यादा वाला नहीं मिलेगा। एक सिंगल मॉलिक्यूल इस फोटो में, Classical बॉक्स के फोटो में एक सिंगल मॉलिक्यूल आपको नौ से कम बॉन्ड लेंथ के साथ और ग्यारह से बॉन्ड लेंथ के साथ क्लिक नहीं होएगा, पक्की बात है। समझ गए बात? मैक्सिमम का मिलेंगे आपको, कौन से मिलेंगे? नौ और ग्यारह वाले, दस वाले क्या मिलेंगे सबसे कम, और बाकी मिलेंगे आपको इन बिटवीन। नहीं बात आपको पहले पड़ी। लेकिन जब आप क्वांटम बॉक्स का फोटो उतारोगे ना, तो आपको दस वाले क्या मिलेंगे सबसे ज्यादा भाई, क्योंकि यहां पर फंक्शन ज्यादा किसके लिए होता है? आर इक्विलिब्रियम के लिए। बात आपको पहले पड़ी। तो मैक्सिमम मॉलिक्यूल आपको कैसे मिलेंगे यहां पर? दस वाले। दूसरी बात वही, आपको बहुत सारे मॉलिक्यूल नौ और ग्यारह वाले मिलेंगे, साढ़े नौ और साढ़े दस वाले भी, लेकिन आपको आठ और बारह वाले भी नहीं। बात आपको पहले पड़ी। सात और तेरह, छह और चौदह, पांच और पंद्रह, चार और सोलह वाले मिलेंगे, लेकिन उनका नंबर क्या होगा? कम। बात आपको पहले पड़ रही भाई, इनमें अंतर क्या है? नहीं समझे बात? दोनों ही क्या बना रहे हैं, अंतर आपको मालूम पड़ गया भाई? तो यहां पर हमने आपने बात देखी भाई, यहां पर कंप्रेशन एक्सपेंशन के ऊपर पहली बात तो कोई लिमिट नहीं है। तो आपने मेरे कंपैरिजन देखो, पहला डिफरेंस क्या मिला आपको बताओ? पहला डिफरेंस आपको क्या देखने को मिला? Classical Oscillator के एनर्जी लेवल क्या होते हैं? कॉन्टिन्यूअस। क्वांटम Oscillator के एनर्जी लेवल्स क्या होते हैं? बोलो भाई, डिसकॉन्टिन्यूअस नहीं होते क्या? होते ना। Classical Oscillator के एनर्जी लेवल्स क्या हैं? कॉन्टिन्यूअस, इसके डिसकॉन्टिन्यूअस। पहला अंतर। दूसरा अंतर, Classical Oscillator में एनर्जी जीरो भी हो सकती है, यहां पर एक जीरो पॉइंट एनर्जी होती है, मिनिमम एनर्जी होगी नॉन जीरो। तीसरा अंतर, यहां पर कंप्रेशन एक्सपेंशन के ऊपर क्या होती है? एक लिमिट। यहां पर कंप्रेशन एक्सपेंशन के ऊपर कोई लिमिट नहीं है। हर एक एनर्जी यहां पर कैसे क्रिएट होती है? इनफाइनाइट कंप्रेशन, इनफाइनाइट एक्सपेंशन से। फिर आपको कहोगे एनर्जी यहाँ पर क्रिएट कैसे होती है? भाई यहाँ पर वो रहने का तरीका बदलेगा, आपको भी बताएँगे। और बताओ यहाँ पर, यहाँ पर H nu by two energy, यहाँ पर मॉलिक्यूल मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड कर, कहाँ स्पेंड करता है? बोलो भाई, एक्सट्रीम पोजीशन पे, सभी स्टेट्स में, सभी स्टेट्स में यहाँ पर मॉलिक्यूल मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड करता है? एक्सट्रीम स्टेट्स पे, पोजीशंस पे। लेकिन यहाँ पर देखिए भैया, आपने यहाँ पर न्यू जीरो देखा, सॉरी साई जीरो देखा, तो मॉलिक्यूल ने मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड किया है, है ना? बोलो भाई। सिमिलरली, अच्छा भाई बताओ, आपको हो भाई कि क्यों ना, अच्छा तो अगर मैं अब मैं इसको और इसको मैं सुपरइम्पोज करूँगा, लेकिन आपको इन दोनों ग्राफ में एक अंतर दिखाई दे रहा होगा। इस ग्राफ में बताओ क्या है, इस ग्राफ में लाइंस की हाइट तो क्या शो करती है? एनर्जी। अरे भाई इसमें लाइंस की हाइट तो क्या शो करती है और लाइंस की विड्थ क्या शो करती है कि वो एनर्जी कैसे क्रिएट होती है, कितने कंप्रेशन एक्सपेंशन से एनर्जी क्रिएट होती है। यहाँ पर लाइंस की हाइट क्या शो करती है? एनर्जी। लेकिन यहाँ पर लाइंस की विड्थ क्या शो नहीं करती, वो एनर्जी कैसे क्रिएट होती है, वो कैसे पता लगता है हमको इस अलग ग्राफ से, इजंट it? तो क्या हो, मतलब यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो अकेला ग्राफ क्या शो कर पा रहा है, Classical Oscillator में अकेला ग्राफ क्या शो कर पा रहा है कि एनर्जी कैसे, कितनी एनर्जी क्रिएट होती है और कैसे क्रिएट होती है। यहाँ पर ये ग्राफ सिर्फ क्या शो कर पा रहा है, कितनी एनर्जी क्रिएट होती है, ये शो नहीं कर पा रहा कि कैसे क्रिएट होती है। उसके लिए मुझे अलग से ग्राफ चाहिए होगा। बात आपको पहले पड़ी। लेकिन मगर इस ग्राफ को उठा के अब बताओ, आपको पता ना ग्राफ में भाई, अरे भाई इस ग्राफ में दो साइड है वर्टिकल, ये वाली और ये वाली। अगर मैंने इस साइड पे मैंने क्या लेबल लगा रखे हैं एनर्जी वाले, तो मैं उस साइड पे अगर कौन से लेबल लगा लूँ, फंक्शन का बेरी सेंटर। जैसे यहाँ पर एनर्जी का बेरी सेंटर कौन सा है, अगर मैं ये स्केल देखूँगा तो मैं किसकी बात कर रहा हूँ, एनर्जी की। और अगर मैं यहाँ पर देखूँ भाई और मैं इसको फंक्शन का बेरी सेंटर मान लूँ तो क्या हो जाएगा बताओ, नहीं बात आपको पहले पड़ी। मतलब ये जो क्रॉस है ना, क्या है ये, अरे यहाँ पर एक्स बराबर क्या है भाई, आप चेक करो यहाँ पर एक्स बराबर क्या है, जीरो। इसमें एक्स बराबर जीरो कहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, इन सब पे एक्स बराबर जीरो होगा भाई। नहीं बात आपको पहले पड़ी। और भाई क्या है, माइनस एक्स प्लस एक्स, यहाँ भी तो क्या है माइनस एक्स प्लस, यानी अगर मैं इसको उठा के यहाँ ले आऊँ, मतलब इस पॉइंट को मैं इससे मर्ज कर दूँ, अगर मैं इस ग्राफ के इस पॉइंट को इससे क्या कर दूँ भाई, मर्ज कर दूँ, नहीं बात आपको पहले पड़ रही क्या, तो क्या मुझे ऐसा पैटर्न देखने को नहीं मिलेगा क्या, बोलो भाई। और यहाँ कह दूँ कि साई बराबर क्या है ये जीरो, ऊपर तो क्या है यहाँ पर, ऊपर तो क्या है साई जीरो प्लस का, नीचे क्या साई जीरो माइनस का। तो वही तो बात आ गई हमारे पास भाई। तो ये ग्राफ ऐसा नहीं है क्या हमारे पास? मतलब इसका फायदा क्या हो, इसका फायदा क्या होगा भाई, इसका फायदा क्या होगा भाई? मैंने वो ग्राफ उठा के यहाँ रख दिया, यानी अगर मैं फंक्शन देखूँगा तो मैं इस लाइन के अकॉर्डिंग देखूँगा, मैं एनर्जी तो भाई यहाँ के अकॉर्डिंग। दो, दो फायदे, दो फायदे हो गए भाई, मुझे ये पता लग गया। अरे भाई ये लाइन, ये लाइन इस साइड से देखो तो क्या दिखाती है? एनर्जी, और ये लाइन इस साइड से देखो तो क्या दिखाती है? साई जीरो का बेरी सेंटर, साई जीरो का बेरी सेंटर। नहीं बात आपको पहले पड़ रही है क्या? ये लाइन दो काम कर रही है, ये लाइन इस साइड से क्या शो कर रही है? एनर्जी, और इस साइड से लाइन किसको रिप्रेजेंट करती है? ग्राउंड वाइब्रेशन स्टेट की फंक्शन की बेरी सेंटर को, इजंट it? नहीं बात आपको पहले पड़ी भाई? अरे बोलो भाई। ओके, तो भाई इस तरीके से हमारे पास बताओ क्या जाएगा हमारे पास भाई? अरे बोलो भाई, हमारे पास वैल्यू आ गई, ठीक है। सिमिलरली तो इसके दोनों फायदे हो गए। यहाँ पर मुझे पता है three by H nu by two energy create करने के लिए मॉलिक्यूल मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड करेगा? आर इक्विलिब्रियम पे। कंप्रेस्ड बॉन्ड लेंथ के लिए फंक्शन कम हो रहा है तो प्रोबेबिलिटी कम होगी, एक्सपेंडेड के लिए वही फंक्शन कम तो प्रोबेबिलिटी भी कम। नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? अरे मैंने इसके मैंने क्योंकि यहाँ पर तो अकेला ग्राफ डिफरेंट Classical स्टेट्स की एनर्जी और वो कैसी दिखती हैं वो दिखा पा रहा था। यहाँ पर ये पहले सिर्फ क्या दिखा पा रहा था? क्वांटम स्टेट्स की सिर्फ एनर्जी, वो कैसे नजर आएँगे ये भाई नहीं दिखा पा रहा था ना। तो मैंने इसी में दूसरी साइड क्या लगा दिया भाई, तो मैंने एनर्जी लेवल था ना जो, जो एनर्जी लेवल था उसको राइट साइड से मैंने क्या मानना शुरू कर दिया, उस स्टेट के फंक्शन का बेरी सेंटर। सिंपल, नहीं बात आपको पहले पड़ी? तो बताओ, बताओ three by three by two H nu क्या है? और ये कौन सी है? थ्री बाई टू, ये कौन सी है? Sorry one by two H nu, ये कौन सी है? Three by two H nu. तो बताओ three by two H nu यहाँ बताओ कैसे बनेगी अब? तो ये लाइन किसको शो कर रही है? Three by two H nu को, इजंट it? तो सिमिलरली अब आप क्या करोगे यहाँ पर, क्या करोगे यहाँ पर वन पुट कर दे, और यहाँ पर तो क्या जाएगा आपके पास? आपको वैसे ही पता है, बताओ ये फंक्शन कैसा आएगा। अरे भाई आपको पता ना साई वन का, साई वन कैसा आएगा बताओ आपको, क्या आएगा हमारे पास ये अल्फा वन एक्स की power one into minus alpha two x square, ये आएगा ना मेरे पास भाई। अरे बोलो भाई, नहीं आया ना आपको समझ में? ये वन बाई ई की power alpha two x square, isn't it? ये आएगा ना, आपको टपले पड़ रहा है। इसमें एक्स बराबर जीरो पुट करियो, ये वाला फंक्शन बताओ कहाँ हो जाएगा, क्या हो जाएगा?
अब इसका ग्राफ प्लॉट करो आप भाई। अच्छा, इसे, इसे मैं क्या मानूँगा, ये किसका मेरी सेंटर है, साई वन का। ऊपर क्या लिखो, साई वन पॉजिटिव, नीचे क्या होगा, साई वन नेगेटिव। या अरे भाई psi zero positive, psi zero negative, psi one positive, psi one negative, isn't it. तो बताओ भाई इसमें अब आप जैसे ये वाले फ-, ये, जैसे साई जीरो मैक्सिमम कहाँ था, एक्स बराबर जीरो पे था ना, लेकिन यहाँ पर आप एक्स बराबर जीरो पुट करियो, साई वन में पुट करियो। अरे भाई एक्स बराबर जीरो पे साई वन कितना आएगा, जीरो आएगा ना। नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? अरे भाई अब फंक्शन प्लॉट करो और एक्स बराबर, अब ये अब एक्स नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, ये तो क्या होना है हमेशा, अरे भाई तो हमेशा क्या होना है, पॉजिटिव। लेकिन नेगेटिव एक्स के साथ ये क्या आएगा, नेगेटिव, और पॉजिटिव एक्स के साथ प्री एक्सपोनेंशियल पार्ट क्या आएगा, पॉजिटिव। तो ओवरऑल फंक्शन क्या रहेगा, नेगेटिव एक्स पे, यानी नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट फंक्शन कैसा आना चाहिए, नेगेटिव। और पो-, नहीं आपको भाई पूजा नहीं आया, थोड़ा पहले पढ़ रहा है, ओके। अरे भाई यहाँ पर आप देखो ये तो क्या एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पर एक्स नेगेटिव रखो चाहे क्या रखो, पॉजिटिव। ये वाला पोर्शन तो क्या होना है, पॉजिटिव होना है। लेकिन आप यहाँ पर जब एक्स क्या रखोगे बताओ, नेगेटिव, तो ये वाला पोर्शन क्या हो जाएगा, और पॉजिटिव पे पॉजिटिव। नेगेटिव एक्स बराबर जीरो पे फंक्शन क्या हो जाएगा, जीरो। नेगेटिव पे क्या आएगा, नेगेटिव, और पॉजिटिव पे पॉजिटिव, है ना। लेकिन आप एक बात और भी है, ये तो क्या बोलेगा, फंक्शन बढ़े एक्स बढ़ने से, लेकिन ये क्या बोलेगा, फंक्शन घटे। तो पहले चलती इसकी फिर चलती इसकी, बोलो भाई। तो एक्स बराबर जीरो फंक्शन क्या पॉजिटिव, जीरो पे क्या जीरो आ गया भाई। फिर पहले फंक्शन साइड क्या होगा, पॉजिटिव बढ़े, फिर क्या होगा, घटेगा। नहीं बात आपको पहले पड़ भाई। और यहाँ तो क्या फंक्शन नहीं आया क्या आपको समझ में, ये फंक्शन नेगेटिव मैंने फंक्शन क्या रखा है, अरे नेगेटिव एक्स फंक्शन क्या है, कंप्रेस्ड बॉन्ड लेंथ के लिए नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट, यानी कंप्रेस्ड बॉन्ड लेंथ के लिए फंक्शन क्या है, नेगेटिव है। एक्सपेंडेड बॉन्ड लेंथ यानी प्लस एक्स के लिए फंक्शन क्या है, पॉजिटिव। और पहले बढ़े फिर घटेगा, नहीं तो फंक्शन है स्क्वायर में तो ये भी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा भाई। नहीं बात आपको पहले पड़ रही है क्या? तो यहाँ पर आप ये बताओ भाई, तो साई जीरो से तो यहाँ, आप यहाँ पर इमेजिन करो, अगर मान लिया Classical Oscillator की एनर्जी, और यहाँ पर आप बताओ भाई, यहाँ पर फंक्शन की मैक्सिमा कहाँ है, फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू पॉजिटिव यहाँ है और नेगेटिव यहाँ है, तो स्क्वायर करने पर एक तो मैक्सिमा यहाँ आएगा और एक मैक्सिमा यहाँ आएगा, इजंट it? तो अरे बोलो भाई, नहीं बात आपको पहले पड़ी नहीं है ना आपको समझ? अरे भाई मान लीजिए अब ये कितना मान लिया, ये मान लो आप भाई कितना मान लिया, सात पॉइंट पाँच। आप क्या मान लो भाई, सात पॉइंट पाँच मान लो। ये आप क्या मान लो बताओ भाई, और बोलो भाई सात पॉइंट पाँच, इसको बारह पॉइंट पाँच मान मतलब बारह पॉइंट पाँच। तो फंक्शन मैक्सिमम कहाँ पर है? बारह पॉइंट पाँच और सात पॉइंट, यहाँ मैक्सिमम कहाँ था? दस पे। अरे बॉन्ड लेंथ अरे भाई यहाँ पर प्लस माइनस ढाई पे, यहाँ जीरो पे, जीरो या दस पे क्या है मैक्सिमम? यहाँ पर प्लस माइनस ढाई प्लस ढाई, बात आपको पहले फंक्शन मैक्सिमम है ना भाई। तो क्लासिकली ट्रांजिशन कैसे विजुअलाइज होती है क्लासिकली बताओ भाई। तो क्लासिकली पहले बताओ H nu by two energy कैसे बनती है जब मॉलिक्यूल नौ से ग्यारह के बीच में क्या कर रहा हूं, कंप्रेस और एक्सपेंड, इजंट it? Molecule जब नौ से ग्यारह के बीच में क्या कर रहा हूं भाई, कंप्रेस और एक्सपेंड, तो क्या होगी भाई, क्या आएगी energy? H nu by two. अगर मैं चाहूं कि Classical मॉलिक्यूल की energy five three by two H nu हो जाए तो मुझे क्या करना पड़ेगा बताओ? नौ से ग्यारह की बजाय क्या करो उसको भाई, दस से बारह कर दो भाई। यानी यहां पर यानी Classical मॉलिक्यूल अपनी energy H nu by two से three by two H nu कैसे बनाता है? वो भाई नौ से ग्यारह की बजाय आठ से बारह में क्या कर देगा, ऑसिलेशन शुरू कर देगा। यानी उसकी ऑसिलेशन की रेंज क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। लेकिन क्वांटम मैकेनिकली जो हम बोलते हैं ना we zero से कहां चला गया, याद करो स्पेक्ट्रम में आप आगे पढ़ोगे, आप जब स्पेक्ट्रोस्कोप पढ़ोगे वहां पढ़ते नहीं क्या, कहां से कहां चले गए, we zero से we one, ये आपकी we zero, ये आपकी क्या है we one. तो यहाँ पर we zero से we one में जाने का मतलब ये नहीं होता कि मॉलिक्यूल की वाइब्रेशन क्या होगी, वाइडर ना। यहाँ पर मीनिंग क्या होता है बताओ, कि मॉलिक्यूल पहले रह रहा था इस फंक्शन के अकॉर्डिंग, फिर रहने लग गया भाई इस फंक्शन के अकॉर्डिंग। मतलब अरे बोलो भाई, आप विजुअलाइज करो इसको, एक Classical बॉक्स क्वांटम बॉक्स, वही मॉलिक्यूल इसके अंदर। तो यहां पर सारे मॉलिक्यूल किसमें मान लिया, एच न्यू बाई टू, यहां पर सारे कितने हैं, एच न्यू बाई टू, नहीं बात आपको पहले पढ़ी। तो यहां पर सारे मॉलिक्यूल कितनी क्या बोलते हैं भाई कंप्रेशन एक्सपेंशन शो कर रहे हैं, नौ और ग्यारह का ना, हमने ऐसे किया, इन पे फोटोन टकराया और एक मान कहां पहुंच गए, बोलो भाई three by two H H H nu energy इनकी होगी, तो इनकी सारे मॉलिक्यूल क्या हो जाएंगे अब आठ से बारह होगी ट्रांजिशन यहां पर। लेकिन यहां पर ट्रांजिशन बताओ कैसे होगी, यहां पर जो मॉलिक्यूल है उनमें हर एक बॉन्ड लेंथ के साथ फोटो आएगा ना भाई हमारे पास मॉलिक्यूल का, भाई क्वांटम बॉक्स में H nu by two energy के साथ मॉलिक्यूल्स हैं, इसका मतलब क्या है, वो H nu by two energy, यानी आपको यहाँ पर भाई हर एक डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर क्या अलाउड है ना, मतलब आप इसका फोटो उतारो तो आपको हर एक बॉन्ड लेंथ से क्या मिलेंगे मॉलिक्यूल्स, आपको भी क्या मिलेंगे हर एक बॉन्ड लेंथ के मॉलिक्यूल्स। सबसे ज्यादा लेकिन आपको कौन से मिलेंगे, आर इक्विलिब्रियम टेन वाले, यानी कि जीरो डिस्प्लेसमेंट, जीरो डिस्प्लेसमेंट या आर इक्विलिब्रियम वाले आपको मिलेंगे सबसे ज्यादा, दस वाले। अब मान लिया फोटोन आया और ये सारे मॉलिक्यूल मान लिया कहां पहुंच गए, मान लो We one में कहां पहुंच गया भाई? We one में। तो पता क्या हो जाएगा, अब आप फोटो उतारोगे ना इसका, एक सिंगल मॉलिक्यूल आपको टेन के साथ नहीं मिलेगा। आप समझे बात? एक सिंगल, क्योंकि भाई क्योंकि टेन बॉन्ड लेंथ के लिए एक्स बराबर जीरो, आर इक्विलिब्रियम, या भाई टेन बॉन्ड लेंथ के लिए फंक्शन क्या हो गया? जीरो, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी हमारे पास? जीरो। और भाई मैक्सिमम मॉलिक्यूल आपको पता कौन से मिलेंगे, मतलब अगर अब इस, अब इस बॉक्स के अंदर आपको हर एक बॉन्ड लेंथ का मॉलिक्यूल मिलेगा, लेकिन कौन सा नहीं मिलेगा, यानी मॉलिक्यूल टेन बॉन्ड लेंथ पे आना बंद कर दे, उसके ऐसे रहने के तरीके को हम क्या बोलते हैं कि कहां पहुंच गया है? We one में। और मैक्सिमम फोटो में कौन मिलेंगे बताओ भाई? साढ़े सात और साढ़े बारह वाले मॉलिक्यूल सबसे ज्यादा मिलेंगे, उससे ज-, ज-, ज्यादा वाले भी और कम वाले भी, लेकिन टेन वाला नहीं मिलेगा। यानी कि भाई उस डायटॉमिक मॉलिक्यूल ने अपने रहने का तरीका बदल लिया। नहीं बात आपको पल्ले पड़ी? पहले हर एक बॉन्ड लेंथ के साथ मॉलिक्यूल एग्जिस्ट कर सकता था, अब मॉलिक्यूल टेन के साथ एग्जिस्ट नहीं कर सकता और हर एक के साथ एग्जिस्ट कर सकता है। और मैक्सिमम टाइम कहां स्पेंड करेगा? साढ़े सात और साढ़े बारह। ऐसे रहने के तरीके को हम क्या बोलते हैं कि वो we one में पहुंच गया। अब समझे बात? मॉलिक्यूल कहीं ऊपर नहीं गया, वो मॉलिक्यूल वही है, सिर्फ उन्होंने अपने रहने का तरीका बदल लिया। बात आपको पहले पड़ रही भाई? नहीं आया ना आपको समझ ये? ओके, तो मेरे ख्याल से आपको पहले पड़ गया कि यहाँ पर भाई तो बताओ डिफरेंस क्या है यहाँ पर। लेकिन यहाँ भी कंप्रेशन एक्सपेंशन क्या है? इनफाइनाइट। कंप्रेशन एक्सपेंशन यहाँ भी क्या है भाई? इनफाइनाइट ही है, यहाँ पर उसके ऊपर कोई लिमिट नहीं है, इजंट it? अच्छा और बताओ भाई, और आपको बताओ यहाँ पर भाई क्या डिफरेंस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है? नहीं, आपके भाई आपने इनको कंपेयर कर लिया। सिमिलरली अगर मैं बताऊँ तो क्या बताऊं, तो भाई मेरे ख्याल से इसको मैं अब मैं मिटा दूं क्या? अच्छा बताओ, ये सिमेट्रिक है एंटी सिमेट्रिक है? अब यहां से आप कुछ, कुछ भाई क्या बोलते हैं और भी कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हो। बताओ कौन कौन से? अरे बोलो भाई, बताओ ये जो फंक्शन है कौन सा है, सिमेट्रिक एंटी सिमेट्रिक है? ये फंक्शन साइड पॉजिटिव, साइड भी क्या है? पॉजिटिव, पॉजिटिव भाई, दोनों साइड क्या है ये? पॉजिटिव पॉजिटिव। तुम क्या बोलेंगे इसको? सिमेट्रिक। तो साई वन क्या है? सिमेट्रिक। लेकिन साई टू क्या है बताओ? इस साइड नेगेटिव, साइड क्या है? पॉजिटिव। तो क्या बोलेंगे इसको? Anti symmetric, isn't it? बोलो भाई, odd function and even function बोलते हैं इनको। Odd parity, sorry even parity and odd parity, पता होगा ना आपको, सिमेट्रिक और एंटी सिमेट्रिक को बोलते हैं जीरो डे जीरो डे। तो ये पैटर्न आपको हर जगह देखने को मिलेगा। मतलब साई जीरो क्या है? अरे सॉरी, अरे साई जीरो था ये, साई जीरो, और साई वन क्या है? Anti symmetric. तुम क्या बोलेंगे? तो मैं आपको बताऊं साई जीरो सिमेट्रिक होगा, psi two symmetric, psi four, psi six, ये सब क्या होंगे? सिमेट्रिक। नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? And psi one, psi three, psi five, psi seven, ये सारे क्या होंगे? Anti symmetric. बात आपको पहले पड़ गई भाई? अरे जीरा डे जीरा डे तो भाई ये जो वाइब्रेशनल स्टेट्स होती हैं उनको बताने वाले मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस क्या होते हैं? सिमेट्रिक और एंटीसिमेट्रिक। आप उड़े नहीं है आपको समझ पहले पढ़ रहे हैं, ठीक है, ओके, आ गया ना आपको समझ ये? तो तुम, तो मैं ये नहीं बोल सकता कि साई ओड क्या होते हैं, साई ओड, अरे भाई साई ओड सारे क्या होंगे? एंटीसिमेट्रिक, और साई इवन क्या होंगे सारे? बताओ भाई, सिमेट्रिक। और नंबर ऑफ नोड्स, और भाई नंबर ऑफ नोड्स मुझे और बताओ आप, मुझे भी नंबर ऑफ नोड्स और बताओ भाई। साई जीरो में कितने नोड है? ये मत कहियो, मुझे पता है, ये, ये सुनते ही नोड बताओ, आप कहते हो N minus L minus one, अरे भाई क्वांटम सिस्टम तो पूछ लो कौन सा है, क्या समझे बात भाई? और एन मत कहियो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है भाई, यहाँ पर एन कोई, यहाँ पर कोई सबसाइडरी क्वांटम नंबर नहीं है, यहाँ पर कोई बात आपको पहले पड़ रही है, को नंबर ऑफ नोड बताओ, एन माइनस एल माइनस वन, यहाँ पर एल तो है ही नहीं। साई जीरो में कितने नोड है? साई जीरो फंक्शन ने कितनी बार जीरो से पास किया है? साई जीरो फंक्शन ने कितनी बार जीरो से पास किया है? तो कितने नोड आई इसमें? जीरो। साई वन में कितने नोड आई है? यानी कि साई एन में नोड्स क्या भाई, नोड्स कितनी होंगी बताओ भाई? एन के बराबर क्या होंगी? एन के बराबर। मतलब कहो रेडियल नोड एंगुलर नोड यहां पर नहीं होती है, बात आपको पहले पड़ गई भाई। तो आपसे पूछ ले कि बताओ साई सेवन में कि साई सेवन सिमेट्रिक होगा कि एंटी सिमेट्रिक होगा, इसमें नोड बताओ। पूजा बताओ भाई, साई सेवन क्या होगा, सिमेट्रिक एंटी सिमेट्रिक? साई ओड है, साई ओड है ना, एंटी सिमेट्रिक नोड कितनी होगी इसके अंदर? सात ही इसके अंदर क्या होंगी नोड्स, इजंट it? नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? और भाई फंक्शन में आपसे कोई क्या पूछ ले, मिनिमा, क्या मिनिमा पूछ ले, तो मैं आपको बताऊं ये आपने याद करना पड़ेगा। नोड तो आपको पता लगी। अब बताओ साई, अब बताओ साई वन में कितनी मैक्सिमा है? साई वन में एक होते हैं फंक्शन के मैक्सिमा, एक होते हैं प्रोबेबिलिटी के मैक्सिमा, सॉरी वेव डेंसिटी के मैक्सिमा। बताओ साई वन में कितनी मैक्सिमा है? एक मैक्सिमा है। साई टू में कितनी मैक्सिमा, सॉरी साई, साई जीरो में कितनी मैक्सिमा है? एक। साई वन में कितनी मैक्सिमा है? एक मैक्सिमा नहीं, अरे फंक्शन का ये मैक्सिमा नेगेटिव है, एक तो मैक्सिमा है और एक क्या है? मिनिमा। एक मैक्सिमा और एक मिनिमा है। हाँ इसका स्क्वायर कर दो आप, स्क्वायर कर दो इसका, तो दो क्या आगे मैक्सिमा। तो नंबर ऑफ नोड्स तो दोनों में क्या होती हैं? नंबर ऑफ नोड्स तो दोनों में क्या होती हैं? सेम, फंक्शन में और अरे भाई साई में और साई स्क्वायर में नंबर ऑफ नोड्स क्या होंगी? एन ही आएंगी। लेकिन मैक्स में ध्यान, मैक्स में क्या होंगे? क्या अलग अलग होंगे? नहीं बात आपको पहले पड़ी साई स्क्वायर में, नहीं बात आपको पहले पड़ी ना। अरे भाई साई में नोड कितनी आएंगी? पहले आप देखो साई स्क्वायर में आप नोड मत बोलो, साई स्क्वायर में आप तो क्या बोलो भाई? हाँ नोड बोल लो या उसको क्या बोल लो, मिनिमा। नहीं बात आपको पहले पड़ रही क्या? तो मैं इसको मिटाता हूँ और आपको भाई समझाता हूँ इसको बारी इनको सुपर इम्पोज करके। अब मैं काम करता हूँ भाई, जो ये वाला ग्राफ था ना, अच्छा यहाँ बताओ मैंने कौन सा ग्राफ बनाया था भाई? यहाँ कौन सा ग्राफ था और यहाँ कौन सा था? अब मैं इन दोनों को मर्ज कर दूं तो एक तीर से कई शिकार। तो ये लो भाई, नजर आया आपको? ध्यान से देखो भैया, आप, आपको अपने आप पता लग जाएगा कि क्या फंडा है इनका। ध्यान से देखो, अब आपको हो गई है तो भाई आप ये कहोगे कि यहाँ पर तो ये देखो क्या है, ये तो बिल्कुल, अरे ये तो प्लेन सारे भाई, ये वास्तव में बहुत सारे देखो ऐसे ही है ग्रे लाइंस, क्या भाई? अरे भाई बहुत सारी क्या है ये ग्रे लाइंस, ये बहुत सारी ग्रे लाइंस क्या वर्टिकली स्टैक्ड है और उनकी विड्थ लगातार क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो क्या नजर आ गया हमको ये एक पूरा ये भाई क्या बोलते हैं, अरे भाई पूरा फिलिंग, फिलिंग हमको नजर नहीं आई क्या? और ये बताओ ये ब्लैक लाइंस क्या है? अरे भाई ग्रे लाइंस की विड्थ तो क्या शो कर रही है, ग्रे लाइंस की हाइट क्या शो कर रही है, Classical Oscillator के एनर्जी लेवल्स। और ग्रे लाइंस की विड्थ क्या शो कर रही है, उनकी एनर्जी। ब्लैक लाइंस की विड्थ क्या शो करती है, energy of quantum oscillator. और ब्लैक लाइंस के साथ में मैंने एक फंक्शन ड्रॉ कर रखा है, ध्यान से देखो, नजर आया आपको भाई? ये फंक्शन किसको शो करता है कि वो एनर्जी कैसे क्रिएट होती है। यहाँ पर देखो, ये बताओ ग्राफ किसका है, ये ग्राफ किसका है, साई जीरो का। अरे भाई ये लाइन बैरी सेंटर किसका है, ये लाइन एनर्जी कितनी दिखाती है, एच न्यू बाई टू। लेकिन इस साइड से देखें तो ये लाइन क्या बन गई, साई जीरो का बैरी सेंटर। ये लाइन इस साइड से क्या नजर आती है, सेकंड स्टेट की एनर्जी। ये लाइन इस साइड से क्या बन जाती है, साई वन स्टेट का बैरी सेंटर। बात आपको पहले पड़ रही है भाई? तो साई जीरो स्टेट देखो, बताओ भाई फंक्शन का मैक्सिमा, अरे बोलो भाई, तो बताओ फंक्शन में यहां पर क्या है, यहां बताओ सिर्फ यहां सिर्फ क्या शो कर रखे मैंने। चलो मैं आपको पहले बारी फंक्शन का पूरा बिहेवियर शो बताता हूं कि फंक्शन कैसे बिहेव करेगा। फंक्शन मतलब क्या होगा, मैक्सिमा और मिनिमा। तो भाई फंक्शन में साई ओड क्या होगा, अरे बोलो भाई, एंटी सिमेट्रिक। और साई इवन क्या होगा? सिमेट्रिक। और नोड क्या होंगी साई एन में? एन। नोड क्या होंगी? एन। बात आपको पहले पड़ गई। अब मैक्सिमा और मिनिमा आपको पता करने हो, मैक्सिमा और, तो भैया फंक्शन ड्रॉ कर लियो। फंक्शन कोई आपसे पूछे कि बताओ भाई साई थ्री, आपसे क्या पूछे साई थ्री, तो, तो क्या हो जाए साई, साई थ्री? अरे बोलो भाई ये बताओ क्या है, हो गया ना साई थ्री। दो तो क्या हो गया मैक्सिमा, एक क्या हो गया मिनिमा। और साई फोर में देखियो मिनिमा मिनिमा दो, सॉरी हाँ साई थ्री, साई टू भाई, साई टू में क्या हो गया दो मैक्सिमा और एक मिनिमा। साई थ्री में क्या आ गया दो maxima, sorry minima minima maxima and maxima, isn't it. बात आपको पहले पड़ गई भाई। अरे भाई आपको पता है कितने नोड आने हैं, इसको भाई आप ऐसे ऐसे ड्रॉ कर ली इसको ऐसे, और याद रखियो आउटर जो नोड होंगे ना, आउटर लोब होंगी। आपको एक बात और देखने को मिलेगी कि आउटर लोब लगातार क्या हो रही है बताओ भाई, ये तो बड़ी रहती है लेकिन इनवर्ड लोब लगातार क्या हो रही है बताओ भाई, छोटी हो रही है, इजंट it. नहीं बात आपको पहले पड़ी। अरे बोलो भाई आ गया ना आपको समझ में। अब कोई आपसे पूछ ले साई स्क्वायर में, आपसे क्या पूछ ले साई स्क्वायर में आपसे पूछ ले, तब बताओ क्या होगा भाई। तो साई स्क्वायर में बताओ क्या होगा, <coughs> तो साई स्क्वायर में बताओ क्या होगा। ये तो अरे भाई कंपैरिजन के लिए है क्या ये, तो ऐसे बताओ क्या आएगा फंक्शन, और ऐसे ही क्या आएगा साई स्क्वायर, ऐसे क्या आएगा, अरे भाई ऐसे क्या आएगा फंक्शन, ऐसे क्या आएगा साई स्क्वायर, और ये बताओ क्या आ जाएगा साई स्क्वायर, ये बताओ क्या आ जाएगा psi square, psi zero square, psi one square, psi two square, psi three square, isn't it. तो यहां पर मिनिमा बोलो या नोड बोलो बात एक ही है। मिनिमा क्योंकि भाई जहां पर नोड आती थी वहां पर, यहां पर क्या आते हैं ये मिनिमा, है ना। तो बताओ यहां पर मिनिमा या नोड, तो साई स्क्वायर में बताओ मिनिमा और नोड्स बताओ कहां आ रही है, एन पे, सॉरी कितनी होंगी भाई, एन होंगी ना, कितनी होंगी मिनिमा या नोड्स कितनी होंगी? अरे भाई साई एन स्क्वायर में मिनिमा या नोड कितनी होंगी, एन के बराबर।
एन प्लस वन नहीं
अरे मिनिमा या नोड कही मैंने भाई, फंक्शन में नोड कितनी थी, फंक्शन में नोड कितनी थी,
एन के बराबर।
एन के बराबर थी। तो फंक्शन में जो नोड थी वो यहां पर क्या बन रही है, ध्यान से देखियो। फंक्शन में जो नोड होती थी, अरे भाई फंक्शन में जो क्या होती थी, नोड होती थी फंक्शन में जो, नहीं मैं तो आपको पहले पढ़ रही क्या, नहीं आया ना आपको समझ में वो,
सर साई टू में तो दो मिनिमम होंगे लेकिन एक ही है।
क्या
साइड टू में
साई टू में
कितने मिनिमम होंगे?
दो मिनिमम होंगे, साई टू स्क्वायर में बोलो आप, स्क्वायर में दो नहीं आएंगे वहां पर। ये देखो साई जीरो, साई वन, साई टू, दो क्या आ गया यहां पर, नोड आ गई यहां पर, तीन क्या हो गया यहां पर मैक्सिमम नहीं पता आपको पहले पड़ रही भाई। तो यहां पर मैक्सिमम तो कितने रहे, यहां पर कितने साई जीरो कितने हैं, तो यहां पर नोड कितनी आएंगी, इतनी मिनिमम नोड आएंगी एन, और मैक्सिमम कितनी आएंगी एन प्लस वन। ध्यान से देखो भाई, एक दो तीन, साई थ्री में क्या आ गए चार। बात आपको पहले पड़ी भाई, ऐसे क्वेश्चन आप कर लोगे कि नहीं कर सकते भाई? ओके तो भाई अच्छा एक बात और देखो आप, आप एक बात और देखो, ये आज भी खत्म हो जाएगा आपका, बहुत ईजी है। एक बात और देखो आप, अपने बात और एक बात आपने और गौर की, बताओ क्या ये जो देखो क्लासिकली, अच्छा एक होता है ना बोहर कॉरेस्पॉन्डेंस प्रिंसिपल, क्या होता है बोहर कॉरेस्पॉन्डेंस प्रिंसिपल होता है ना, वो तो क्या बोलता है, वो क्या बोलता है, वो कहता है जब क्वांटम नंबर बहुत बढ़ जाएगा तो क्वांटम सिस्टम किसको अप्रोच करता है, Classical सिस्टम को। अरे क्या बोलता है ये कि जब क्या, क्या बढ़ जाए भाई, जब धरती पर पाप बहुत बढ़ जाएगा तो शक्तिमान आएगा। अरे बोलो भाई, अब तो पता हो ना आपको भाई, शक्तिमान की मूवी आएगी। हाँ मुकेश सिन्हा जी ने भाई ये बाकायदा ये, अरे ये बोला है शक्तिमान क्या बनेगी अब एक मूवी आएगी भाई, ठीक है। तो आप मुझे बताएं कि अरे भाई बोहर कॉरेस्पॉन्डेंस प्रिंसिपल क्या बोलता है कि अगर क्वांटम नंबर बहुत बढ़ जाएगा तो क्वांटम सिस्टम किसको अप्रोच करता है, Classical सिस्टम को। तो आपको एक बात नजर आ रही है, देखो ये इनवर्ड जो लोब है लगातार क्या हो रही है, छोटी हो रही है ना, इजंट इट। तो मैं साई जीरो से कहा जाऊँ, साई वन में, साई टू में, साई थ्री में, तो क्या मोस्ट प्रोबेबल पोजीशन क्या भाई, मैक्सिमम टाइम स्पेंड करने वाली जो क्या है पोजीशन, क्या वो लगातार एंड की तरफ शिफ्ट नहीं हो रही क्या? अरे बोलो भाई, लगातार कहां शिफ्ट हो रही है? एंड्स की तरफ, एक्सट्रीम स्टेट्स की तरफ जा रही है ना। जितना क्वांटम नंबर बढ़ाओगे उतना ही ये कहां पर जाएगा, इस बाउंड्री को अप्रोच करने की ट्राई करेगा। बात आपको पहले पड़ रही है, इजंट इट? तो बोर कॉरेस्पॉन्डेंस प्रिंसिपल भी यहां से प्रूव होता है। ओके, अरे बोलो, शाबाश। अब हम देखते हैं भाई viral theorem for harmonic oscillator, viral theorem भाई। ओके, अच्छा भाई, आपको Viral Theorem प्रूव करनी है Harmonic Oscillator के लिए। Viral Theorem पता क्या, बताओ क्या बोलती है? Viral Theorem ये कहती है कि पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी दोनों क्या होंगी? बराबर। पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी क्या होंगी? दोनों बराबर, इक्वल होंगी। ये प्रूव करो, ठीक है। Statement of Viral Theorem, average potential energy will be equal to average kinetic energy, ठीक है, मतलब टोटल नहीं है, काइनेटिक है, ठीक है। इसका प्रूफ क्या होगा भाई? प्रूफ इसका बहुत सिंपल है। पहले आप बताओ क्या निकाल लो, ग्राउंड स्टेट के लिए भी इसको प्रूव करो। अरे भाई ये क्या है, ग्राउंड स्टेट का फंक्शन, ये क्या है बताइए मुझे आप, नहीं नजर आया ना? ए ये लो, अब ठीक है, ये किसका फंक्शन है भाई? अद्भुत तकनीक लगानी पड़ेगी, बताओ किसका फंक्शन है ये। वैसे बहुत अच्छा नहीं है तरीका भाई, है ना? क्या बेटा बताओ भाई, बात आपको पहले पड़ गई तो अभी बताओ भाई, तो अगर मुझे क्या निकालनी हो, पोटेंशियल एनर्जी, अरे बोलो भाई, तो मैं क्या करूंगा बताओ, पहले बताओ एवरेज क्या निकालो, पहले एवरेज काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालोगे? यहां पर क्या लिखो, अरे minus infinite to plus infinite, क्या करो इसको इंटीग्रेट। यहां क्या लिखा, अरे भाई यहां पर क्या लिख दिया बताओ, ग्राउंड स्टेट का वेव फंक्शन, ग्राउंड स्टेट का वेव फंक्शन, बीच में क्या रखा, काइनेटिक एनर्जी का ऑपरेटर, सॉल्व किया। बताओ लास्ट में क्या है मेरे पास, ध्यान से देखो इसको, मेरे पास एवरेज काइनेटिक एनर्जी क्या ही है, H nu naught by four, आ गई ना, ठीक है। सिमिलरली अब क्या निकालो आप, एवरेज पोटेंशियल एनर्जी, ये भी क्या है लास्ट में, H nu H nu naught by four, दोनों बराबर नहीं है क्या? तो क्या Viral Theorem प्रूव हुई कि नहीं हुई? वेरी गुड, बहुत अच्छा भाई। अब देखो नेक्स्ट क्या फिर, One-Dimensional Harmonic Oscillator and Uncertainty Principle. आपको हो गया भाई Uncertainty Principle पीछा नहीं छोड़े भाई, है ना। इसको हमने भाई अरे कई तरीके से हमने इसको प्रूव कर लिया है, अभी फिर से आ गया। तो बताओ भाई Uncertainty Principle आप कैसे प्रूव कर सकते हो? आप एक काम करो, पहले आप Harmonic Oscillator के लिए ग्राउंड स्टेट के लिए क्या भाई, अरे साई जीरो के लिए पहले आप क्या निकाल लियो, एवरेज पोजीशन, फिर क्या निकालो एवरेज, अरे भाई पोजीशन स्क्वायर्ड का एवरेज, पहले क्या निकालो भाई एक्स एवरेज, फिर एक्स स्क्वायर एवरेज, फिर क्या निकालो पी एक्स एवरेज, फिर क्या निकालो पी एक्स स्क्वायर का एवरेज निकालेंगे ना भाई।
फिर ये जो आए इसका स्क्वायर करके इसमें से क्या कर दो, माइनस। फिर ये जो आए इसका स्क्वायर करके इसमें से क्या कर दो, माइनस। दोनों का डिफरेंस आ गया। वे किसकी अनसर्टेनिटीज आ गई, पोजीशन की और मोमेंटम स्क्वायर्ड की अनसर्टेनिटीज। उनके रूट करके निकालो, पोजीशन की अनसर्टेनिटी और मोमेंटम की अनसर्टेनिटी, मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ जाएगा मेरे पास, Uncertainty Principle. प्रूव करो भाई, पहले क्या निकालो बताओ भाई, एवरेज पोजीशन। अरे भाई फंक्शन, फंक्शन पेपर में ये इंटीग्रल नहीं करना है, आपने याद करके बैठना है ये बात आपको पहले पड़ गई भाई। बताओ, एग्जामिनर भी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछता है तो वो ये एक्सपेक्ट करता है कि आपको याद होएंगे ये। तो, तो एवरेज पोजीशन कैसे निकालोगे आप? अरे भाई जब एक बार आपको फंक्शन मालूम हो गया ये सॉल्व करने के बाद, तो आप उसके ऊपर बाकी सारे फंक्शन लगा लगा के उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज आप इवेल्युएट नहीं कर सकते क्या? तो एवरेज पोजीशन कैसे आएगी बताओ? ग्राउंड स्टेट का वेव फंक्शन, वेव फंक्शन बीच में क्या ऑपरेटर फॉर पोजीशन, सॉल्व करिए क्या है मेरे पास, एवरेज पोजीशन क्या है भाई, जीरो। और ये भाई मैं आपको बताऊं, ये मुझे वैसे भी आइडिया था, क्यों बताइए भाई, क्योंकि जो ये फंक्शन था, याद करो भाई, सभी स्टेट्स में, सभी स्टेट्स में फंक्शन ध्यान से देखो भाई, दोनों साइड क्या था इक्वली। अरे अरे ये उल्टा बना दिया तो भाई, नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? अरे भाई दोनों साइड क्या था फंक्शन इक्वली, क्या होता है डिस्ट्रीब्यूट, पता होगा ना आपको भाई। तो फंक्शन का इस, उतना एरिया इस साइड है, अगर मैं नेगेटिव कंसिडर ना करूँ तो उतना इस साइड है, तो एवरेज कहाँ पड़ता है फंक्शन का बताओ, हमेशा सेंटर नहीं पड़ता क्या? तो मुझे वैसे भी आइडिया था कि एवरेज पोजीशन क्या आनी चाहिए यहाँ पर, जीरो, और आती भी क्या है जीरो भाई, आ गई ना हमारे पास। अरे बोलो आप बताओ, एक्स स्क्वायर क्या है मेरे पास, और एक्स स्क्वायर एवरेज बताओ क्या है मेरे पास, वन बाई टू बीटा। अब अगर पोजीशन एवरेज जीरो आ गई तो पोजीशन स्क्वायर्ड एवरेज क्या आनी चाहिए थी, क्या आनी चाहिए थी, जीरो। अरे भाई अगर एक्स एवरेज जीरो आ गया तो इसका स्क्वायर भी क्या आना चाहिए था, जीरो, लेकिन आया कितना ये, इसका मतलब भाई पोजीशन स्क्वायर्ड एवरेज आया वन बाई टू बीटा, आना कितना चाहिए था, जीरो का स्क्वायर। तो इसमें से माइनस कर दो, बताओ मेरे पास क्या जाएगी। पहले आप एक काम करो, पोजीशन और, अरे भाई पोजीशन और पोजीशन स्क्वायर्ड आ गई, याद कर लोगे, पोजीशन स्क्वायर्ड क्या आती है वन बाई टू बीटा, पोजीशन क्या आएगी जीरो। अब मोमेंटम क्या आएगा, देखो, देखो भाई, फंक्शन फंक्शन मोमेंटम का ऑपरेटर सॉल्व किया क्या है, मोमेंटम जीरो है, मोमेंटम स्क्वायर्ड क्या है बताइए भाई, H square beta by eight pi square. तो ये तो आया मोमेंटम स्क्वायर्ड और ये आया भाई मोमेंटम। तो अगर मोमेंटम जीरो आया है तो मोमेंटम स्क्वायर्ड क्या आना चाहिए था, जीरो का स्क्वायर, यानी जीरो आया कितना, इतना, यानी कि आया ये आना चाहिए था जीरो का स्क्वायर, तो दिस माइनस दिस क्या जाएगी, मोमेंटम स्क्वायर्ड की अनसर्टेनिटी। बोलो भाई, मोमेंटम स्क्वायर्ड की, और रूट कर दो तो क्या, तो अरे भाई, अरे भाई position squared minus position average का स्क्वायर का रूट कर दो भाई, इनके डिफरेंस का क्या जाएगी, uncertainty in position. Similarly actual position squared minus expected position squared का रूट कर दो, क्या आएगी, पोजीशन अनसर्टेनिटी। अरे भाई ये क्या है, one by two beta minus zero का स्क्वायर, रूट कर दिया one by two root one by root two beta. Similarly ये क्या था, अरे भाई सॉरी यार, यार यहाँ पर पी एक्स आएगा, अरे पी एक्स स्क्वायर और क्या आएगा यहाँ पर, पी एक्स स्क्वायर और पी एक्स का स्क्वायर क्या आएगा, मोमेंटम स्क्वायर्ड माइनस जीरो का स्क्वायर। ये क्या आ गया मेरे पास, मोमेंटम की अनसर्टेनिटी। तो ये तो क्या आएगी, पोजीशन की अनसर्टेनिटी, ये क्या आएगी मोमेंटम की अनसर्टेनिटी। दोनों को मल्टीप्लाई करूं मेरे पास क्या जाना चाहिए, क्या है मेरे पास लास्ट, लास्ट में एच अपॉन फोर पाई, जो फिर से क्या होता है बताओ भाई, Uncertainty Principle, इजंट इट। कुछ बात आपको पहले पड़ रही भाई? अब हम करते हैं इसके ऊपर क्वेश्चंस करते हैं भाई। ओके, कितना टाइम हुआ है, 9:36। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छे और बहुत ही बढ़िया भाई, हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया इसको, ठीक है। अब बताओ भाई, क्वेश्चन करो इसके ऊपर आप बताओ। पहला क्वेश्चन क्या है, suppose the ground stationary state of a harmonic oscillator with force constant K is given by. ये कहता है कि भाई बताओ, ये कहता है कि किसी का फंक्शन क्या है बताओ भाई, साई नोट क्या है, क्या था, नहीं ए भी तो था, नहीं exponent minus a x square. ये कहता है भाई ये क्या है किसी का, ये किसी Harmonic Oscillator क्या है भाई, ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन, ठीक है ना बात, अरे बोलो। तो कहता है ये बताओ ए के के ऊपर कैसे डिपेंड करता है। अब क्या बोलता है ये, ये बताओ ए की के के ऊपर डिपेंडेंस कैसी है, ए की के के ऊपर भी कैसी डिपेंडेंस है, नहीं बात आपको पहले पड़ी भाई, ए के का किस तरह से फंक्शन है ये बताना आपने भाई, बताओ कौन कौन से ऑप्शन है, क्या ए के के, बोलो भाई, minus one by two power के प्रोपोर्शनल है, के की वन पावर के, रूट के के प्रोपोर्शनल है, या के की वन बाई थ्री के प्रोपोर्शनल है, बताओ कैसे मालूम पड़े। तो पहले आप एक काम कर लें भाई, तो पहले आप एक काम कर लें, ठीक है, ये बताएं हमारे पास एक्चुअल फंक्शन क्या था इसका? अरे भाई एक्चुअल फंक्शन क्या होता हमारे इसके पास? हमारे पास इसका एक्चुअल फंक्शन क्या होता है बताओ? Psi naught root beta by pi की पावर वन बाई फोर होता होगा, इन टू ई की power minus beta x square by two. हम समझ गए भाई, कंपेयर करियो, इसने फंक्शन दिया है, हमको पता जनरल, हमको पता अभी फंक्शन क्या होता है साई जीरो का, इजंट it? Compare करियो, ए किसके बराबर आया है, ए किसके बराबर आया है? Very good, beta by two. अब बीटा की वैल्यू क्या होती है बताओ? बीटा की वैल्यू क्या होती थी भाई बताओ? बीटा क्या होता था? Four pi square m nu by h. Beta यहां पे पुट कर दो, क्या होता है? Four pi square m nu by two h होगा ना हमारे पास। अब बताओ न्यू क्या होता है? अब न्यू क्या होता था याद करो, न्यू क्या होता है? वन बाई टू पाई। अरे भाई क्या होता है न्यू, क्या होता है? One by two pi root k by m होता होगा, रूट के बाई न्यू पुट करिए यहां पर, क्या आ गया? Four pi square m, nu put करियो, अरे भाई क्या आ गया हमारे पास? One by two pi root k by m, नीचे क्या रहेगा यहाँ पर? Two H. और देखियो भाई ए का फॉर्मूला क्या बन गया हमारे पास? ए का फॉर्मूला क्या बन रहा है? रूट के। ए किसके प्रोपोर्शनल आया है? अरे कितना सिंपल था भाई। हाँ बेटा क्या बात है, इधर ये इसमें दे, दे रखा है, सोल्व नहीं कर रखा उसके अंदर, कोई बात नहीं। ये बात आपको पहले पड़ेगी भाई। अरे आपने ए का फॉर्मूला लिख लिया, ए को आपने कोरिलेट कर लिया, बीटा बाई टू है, बे-, पहले बीटा पुट कर दो, फिर बीटा में क्या पुट कर दो, न्यू पुट कर दो, आपको अपने आप दिख रहा है कि, कि क्या, क्या भाई प्रोपोर्शनल है ये, नहीं आना आपको समझ में ये? ओके बताओ नेक्स्ट, ये क्वेश्चन पार्ट सी में है, चार नंबर में, दिसंबर दो हज़ार बारह में। और बताओ दी एनर्जी, ये भी पार्ट सी में रखा भाई, दिसंबर दो हज़ार बारह में रखा है ये। बताओ, अरे Harmonic Oscillator पर दो क्वेश्चन, आठ नंबर का बताओ, कमाल देखो एक पेपर में, ठीक है बात, ओके बताओ भाई, the energy of Harmonic Oscillator in its ground state, ये कहता है किसी Harmonic Oscillator की एनर्जी बताओ क्या है, one by two h cut omega. Omega यहां पर क्या है भाई, Equilibrium vibrational frequency. According to viral theorem बताओ टी और वी क्या होंगे? हमको पता है, क्या करो इसका हाफ हाफ कर दो भाई सागरिका। अब बताओ बेटा क्या हो जाएगा ये, एच कट बाई न्यू है, sorry H cut by omega by two है, one by two H cut omega है, तो टी और वी क्या आएंगे बताइए? One by four, one by four, अरे हाफ हाफ कर दो भाई, तो कौन सा ऑप्शन ठीक है? ए आ गया ना आपको समझ में ये। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन भी भाई नेट में रखा है जून 2015 में पार्ट सी में, चार नंबर में, चार नंबर से कम नहीं, क्वेश्चन गलत हो जाए तो गम नहीं। बताओ भाई, the correct statement about the average value of position and momentum of a one D harmonic oscillator, बताओ क्या क्या होती है? पहला कहता है एक्स जीरो नहीं होगा, मोमेंटम भी जीरो नहीं होगा। भाई याद करो मैंने अभी आपको प्रूव किया था कि पोजीशन भी जीरो आई थी और मोमेंटम भी जीरो आए थे, उनके स्क्वायर क्या आए थे? नॉन जीरो। तो भाई बताइए में से कौन सा ऑप्शन ठीक होना चाहिए? सी। आसान है मुश्किल भाई, चार नंबर में रखा क्वेश्चन नेट में पार्ट सी में। ओके, और बताओ फिर क्या है? The correct statement about the symmetry of the eigen function, क्या कहता है ये? बोलो भाई, the correct statement about the symmetry of the eigen function of a quantum state one dimensional harmonic oscillator, मतलब कौन सी ठीक है? All eigen functions are only even function ना भाई, अरे इवन पैरिटी ऑड पैरिटी, हमको पता इवन पैरिटी भी होती है और क्या होती है, ऑड फंक्शन भी होते हैं, और इसकी वजह होती है क्योंकि पोटेंशियल क्या है, इवन फंक्शन। बताओ भाई, फिर आप इसको याद ही कर लो भाई, ये थ्योरम लंबी थ्योरम है, बात आपको पहले पड़ गई, याद रखियो सारे आइगन फंक्शन या, या तो ऑड होंगे या क्या होंगे, इवन होंगे। ये इसलिए होता है क्योंकि पोटेंशियल, क्योंकि सिमेट्रिक पोटेंशियल इसको क्रिएट करता है। सिमेट्रिक पोटेंशियल मतलब भाई potential is an even function. ये स्टेटमेंट भाई थ्योरम हमने वहां पर लिखे नहीं, लेकिन ये आपको यहां से याद हो गया, बात आपको पहले पड़ गई। बताओ कौन सा आंसर है इसका? डी आ गया। ओके, अरे बात आपको, बात आपको पल्ले पड़ी कि नहीं पल्ले पड़ी भाई? ये क्वेश्चन आप कर लोगे तो जब भी कोई ऐसे क्वेश्चन आ रखे हो जहां पर आपने कंपेयर करना पड़ जाए, क्या अरे बोलो भाई, तो आप इनको इजीली कंपेयर, कई बार क्या होगा एग्जामिनर आपको एक फंक्शन प्रोवाइड करेगा किसी स्टेट का, समझ गए बात, और उससे फिर आपसे पूछेगा भाई कि बताओ कि भाई इस फलां स्टेट का फंक्शन ये है। आपसे क्या पूछेगा कि फलां स्टेट का फंक्शन ये है। ओके, तो आप ये बताओ भाई कि इसमें ये किसके कोरिलेशन में है। तो आपने क्या करना है कि जो फंक्शन गिवन है आप उसका काउंट, जो भाई काउंटर पार्ट होता है, आपको तो सारे फंक्शन याद होते हैं, और भी क्या आपको सारे फंक्शंस क्रिएट करने नहीं आते क्या? उसे, उसे भाई आप एक्चुअल फंक्शन लिख के उसे कंपेयर नहीं कर सकते क्या?
अरे बोलो, आ जाएगा ना आराम से, ठीक है, इसको आप कर लोगे भाई। अच्छा अच्छा और बताओ भाई, देखो आपको भाई, आप सभी पूछ ले, बताओ एन वन स्टेट का नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट क्या होगा, निकालोगे आप आराम से? अरे बोलो भाई, तो क्या आप नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो क्या? ओके ठीक है भाई। तो भाई इस लेक्चर में इतना ही। अगर इस लेक्चर के बारे में आपके कुछ प्रश्न हैं या सुझाव हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उनके उत्तर देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो भाई ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्ते।